और आशा करता हूं कि आप तोड़ कर रहे होंगे मालिक। तो भारत माता की। तो तोड़ मालिक, अपन मिल रहे हैं with respect to your 100 marks paper which is basically an audit. Audit, audit, audit. बाकी सब चीजें डिस्कस करने के पहले एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, the course which we are doing, जो कोर्स जो अपन कर रहे हैं, जो कोर्स अपन ने सिलेक्ट किया है, चार्टर्ड अकाउंटेंट। ओके, एक फील अलग देगा, दैट मतलब फाउंडेशन क्लियर होने के बाद का फील तो अलग ही था, इंटर क्लियर होने के बाद एक नेक्स्ट लेवल फीलिंग देगा, और फाइनल क्लियर होने के बाद तो मेरे ख्याल से सेवेंथ हेवन, चीजें बहुत अलग रहेगी। पर मेरा मेन डिस्कशन आएगा एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट अपन एक्सपर्टाइज किसके? AUDIT के। सीधा AUDIT, चार्टर्ड अकाउंटेंट, अकाउंटेंट को भूल ही गए, यानी अकाउंटेंसी गया। ओके, याद रखना, as a chartered accountant we are expertise in two areas only. यानी to be very precise, before starting this discussion और सब्जेक्ट डिस्कशन, एक चीज समझ लो, आप हर चीज के लिए किसी की मदद ले सकते हो। वैसे आपके कौन से कौन से सब्जेक्ट हो गए ग्रुप वन में? अपने कौन से कौन से ग्रुप वन में सब्जेक्ट कर लिए? ग्रुप वन किए वैसे, पर ग्रुप वन के साथ में और एक ग्रुप टू का भी सब्जेक्ट हो गया होगा। ओके, कौन सा कौन सा भाई, यार भाई साहब कौन सा सब्जेक्ट हुआ? लॉ हो गया, कौन सा हुआ? डायरेक्ट टैक्स हो गया, कॉस्टिंग हो गया, अकाउंट्स हो गया। ओके, अकाउंटिंग एक्सपर्ट आप हो, मैं हूं। लॉ के एक्सपर्ट आप और मैं नहीं है। अगर हमने काम किया लॉ का, हमें मना नहीं है काम करने के लिए, we can do the work of law, but we are not expert, we are not expertise of law. Okay, expert के लिए, लॉ के लिए आपको ऑलरेडी पता है और एक कोर्स अवेलेबल है, कौन सा? सीएस, कंपनी सेक्रेटरी। और दूसरा और एक कोर्स कौन से? लॉयर, एलएलबी। तो लॉ का अगर किसी को कंसल्टिंग करना रहा, वो एज ए सीए के पास सेकेंडरी थॉट के लिए आएगा। प्राइमरी थॉट के लिए किसके पास जाएगा? सीएस के पास, नहीं तो लॉयर के पास। दूसरा एरिया और एक सब्जेक्ट है आपका कॉस्टिंग। मेरा क्वेश्चन, कॉस्टिंग के लिए किसके पास जाएगा? सीएमए। मेरे ख्याल से आपको सबको पता ही होगा, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट। उसमें भी एक थोड़ा सा डिस्कशन ऐसा आता है कि फिर अपने आ, आपका ये डिस्कशन आ सकता है, सर हमारे लिए सिलेबस में ये सब्जेक्ट क्यों है, वो डिस्कशन अपन अभी नहीं कर रहे हैं। मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं जिसका नॉलेज लेवल क्या होना चाहिए आपके पास, वो आपको जानना जरूरी है। तो कॉस्टिंग एक सब्जेक्ट है अपने सिलेबस में, okay, but we are not expertise of that. Law एक सब्जेक्ट है, but we are not expertise of that. We have a knowledge of that, but we don't have a तोड़ नॉलेज ऑफ दैट. अब क्वेश्चन आता है, what is meaning of तोड़ सर? तोड़ को अपन बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन तोड़ मतलब बहुत बेहतरीन, मतलब मैं एक, एक अपना स्लैंग लैंग्वेज है मुंबई का, ओके, जिसको अपन तोड़ बोलते हैं, तोड़ मतलब एकदम बेहतरीन वाला कॉन्सेप्ट। तो डेफिनेटली एक लॉ हो गया, एक कॉस्टिंग हो गया, ओके, उसके साथ में आपने और एक किया है डायरेक्ट टैक्स। उसके बाद दो मिनट में डिस्कशन बाद में करते हैं, पहले उसके पहले आ जाते हैं अकाउंटिंग।
क्या आपको लगता है chartered accountant is an accountant expert और अकाउंटिंग एक्सपर्ट? चार्टर्ड अकाउंटेंट नाम में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? अकाउंटेंट, चार्टर्ड। तो क्या अपन अकाउंटिंग एक्सपर्ट रहेंगे? यस, अपन बाप एक्सपर्ट है इसमें। ओके, यानी अकाउंटिंग के लिए किसी को भी इश्यू आया, ट्रायल बैलेंस लेजर की बात नहीं कर रहा मैं, बीकॉम लेवल की बात नहीं कर रहा, ट्रायल बैलेंस लेजर नहीं भाई, PNL, balance sheet, Ind AS, applicability of accounting standards, बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन उसके अंदर है, उसके लिए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास अप्रोच किया जाता है। ओके, अब क्वेश्चन आता है, और एक आपने सब्जेक्ट कवर किया था डायरेक्ट टैक्स, टैक्सेस। क्या टैक्सेस के लिए सीए के पास अप्रोच किया जाता है? आंसर इज यस। बहुत बार आपको बोला जाता है, आपके पास मालूम है ना, एक आप, आप क्या कर रहे हो सीए, अरे भाई मेरा बता यार टैक्स पैन कार्ड क्या सीन होगा, टैक्स का क्या कंसल्टिंग होगा, ऐसा सिनारी होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, as a chartered accountant we are, we have a good knowledge of tax, but we are not a tax expert. Sir तो टैक्स एक्सपर्ट होते कौन है? टैक्स एक्सपर्ट के लिए और अदर कोर्सेज होते हैं जहां पर टैक्स एक्सपर्ट के बारे में इनकम टैक्स कंसल्टेंट करके कोर्स होता है। Okay, that has been taken care by income tax authorities, उनके अपने अपने कोर्सेज होते हैं। तो सर सीए के पास, मैं वापस बोल रहा हूं, क्या सीए के पास टैक्स के लिए नहीं आते? आते हैं। क्या लॉ के लिए नहीं आते? आते हैं, लेकिन we are not an expert. उसके एंगल मैं कुछ समझाता हूं आपको। और एक अब क्वेश्चन आता है जो ग्रुप टू का सब्जेक्ट आया, जिसके अंदर अपन आप चर्चा करने वाले हैं, that is called audit. Are we auditing expert? Answer is yes. As a chartered accountant, you are expert of two areas. One is accounting and one is auditing. अब क्वेश्चन आता है ये ऑडिटिंग और अकाउंटिंग के एक्सपर्ट का आपका डिस्कशन क्या आया। उसके अलावा और दो तीन सब्जेक्ट है आपके इसमें, फाइनेंशियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट सब्जेक्ट है, जीएसटी सब्जेक्ट है। ओके, ये डिस्कशन भी वैसे ही आपके कोर एरियाज नहीं है। आपके कोर एरियाज दो है, वो है अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग। सर इसका एक अप्रोच क्या है? अप्रोच ऐसा है, suppose I am a chartered accountant, आप मेरे क्लाइंट हो, आप मेरे पास आते हो, आप मुझे बोलते हो कि सर अकाउंटिंग में ये इशू आ रहा है, अकाउंटिंग में इशू आ रहा है, आप सजेस्ट करिए मैंने क्या करना चाहिए। अकाउंटिंग में ये इशू आ रहा है, आप सजेस्ट करिए मैंने क्या करना चाहिए। ओके मालिक, अब यहां पर सॉल्व मुझे ही करना होगा। इन शॉर्ट, ओके, यानी इंडेस का एप्लीकेबिलिटी कैसे आएगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल कैसे होगा, ये स्टैंडर्ड का लॉजिक कैसे बैठेगा, ये मैं खुद सॉल्व करूंगा। मैं खुद मतलब एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट। ओके, मुझे नहीं समझ में आ रहा, मां कसम क्या करूं, अरे मुझे समझ में नहीं आ रहा, मैं किसी और की मदद लेना चाहता हूं। ऐसा ऑप्शन अकाउंट्स में अवेलेबल नहीं है। अकाउंटिंग का सॉल्व आपको और मुझे ही करना है। गाइडेंस ले सकते हैं अपनी इंस्टीट्यूट से ही।
लेकिन अपन किसी एक्सपर्ट को बुला के उसको सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि अकाउंटिंग एक्सपर्ट है कौन भाई? अपन खुद है। इसीलिए अपन एक्सपर्ट ही खुद है, किसी और एक्सपर्ट से कैसे ओपिनियन लेगा? समझ में आया? यानी जजमेंट जो लगाना होगा, जजमेंट इसमें क्या होगा? एस्टिमेट, डेप्रिसिएशन क्या लगने वाला है अभी? डेप्रिसिएशन एसएलएम, डेप्रिसिएशन मालूम है ना भाई, एसएलएम या डब्ल्यूडीवी क्या लगावे? आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दिया गया है, आपको दिया गया है। ओके, लॉजिक कौन लगाएगा, एप्लीकेशन कौन लगाएगा? It will be a chartered accountant. आप नहीं बोल सकते अरे मेरे को डेप्रिसिएशन कौन सा लगाना है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा, मैं किसी की मदद लेता हूं। किसी की मदद मतलब कोई और एक्सपर्ट, ऐसा कोई एक्सपर्ट नहीं होता है, अपन ही एक्सपर्ट है। उसी तरह और एक एरिया के एक्सपर्ट कौन है अपन? ऑडिटिंग। ओके, ऑडिटिंग के एक्सपर्ट्स भी अपन है, और इसीलिए आपका दूसरा कोर सब्जेक्ट वो आता है, वो आता है auditing. Okay, and this is again an 100 marks paper. यानी इन शॉर्ट अगर ऑडिटिंग में कुछ इशू आया, आप नहीं बोल सकते मैं किसी के पास जाता हूं मदद के लिए, किसी के पास भी जाना रहा तो किसके पास जा सकते हैं अपन मदद के लिए? किसके पास? चार्टर्ड छोड़ दो, चार्टर्ड अपने एक दूसरा चार्टर्ड भी छोड़ दो, फंस गया। इंस्टीट्यूट, किसकी इंस्टीट्यूट? अपनी। इंस्टीट्यूट का नाम आईसीएआई, मदर बॉडी भाई अपनी। यानी कहीं पर भी अपने को दिक्कत आई अपन किसके पास अप्रोच करेंगे? Institute of chartered accountants of India. बात खत्म। ये दो एरिया में। लॉ में कुछ दिक्कत आई, कोई आया, ये क्लाइंट है, क्लाइंट आया बोले लॉ में ऐसा ऐसा इशू आ रहा है, तो थोड़ा सा लॉजिक बैठ नहीं रहा है, मेरे को लग रहा है ऐसा भी हो सकता है वैसा भी हो सकता है। अब मैं आईसीएआई के पास जाऊंगा, आईसीएआई बोलेगा इसमें मेरा कोर एरिया नहीं है भाई, हाँ इसमें मेरे स्टैंडर्ड्स नहीं है। आईसीएआई बोलेगा मैं स्टैंडर्ड इसके लिए नहीं बनाता भाई, तेरे को किसके पास जाना रहेगा स्टैंडर्ड देखने के लिए? आईसीएसआई। ओके, उनके स्टैंडर्ड्स क्या होंगे उसके हिसाब से सॉल्व होंगे, जिसको हम नाम कुछ अलग देते हैं। तो इंस्टीट्यूट, अपनी इंस्टीट्यूट, ओके, तोड़ काम करती है या तोड़ रोल प्ले करती है वो सिर्फ दो एरिया में, इसीलिए दो एरिया के स्टैंडर्ड्स अपन बनाते हैं। कौन से दो एरिया के स्टैंडर्ड्स अपन देखते हैं? Accounting standards and auditing standards. बाकी आपको ऐसे दूसरे स्टैंडर्ड्स नहीं मिलेंगे, दूसरे स्टैंडर्ड असिस्टेंस के लिए होंगे, लेकिन दूसरे स्टैंडर्ड्स का रोल अपना नहीं होता है। लॉ ले लो, कॉस्टिंग का ले लो, कॉस्टिंग का स्टैंडर्ड्स कौन बनाएगा? आईसीएमआई, ओके, वो इंस्टीट्यूट बनाएगी कॉस्टिंग के स्टैंडर्ड, वही लॉजिक बैठता है। तो सबसे पहला डिस्कशन अपना, बाकी सब छोड़ो, मैं आपको ये बताने आ रहा हूं कि भाई साहब आप इनकम टैक्स का नॉलेज ले लो, आप किसी का भी नॉलेज ले लो, लेकिन ऑडिट और अकाउंट्स इन दो के रिप्लेसमेंट आप किसी और से मदद ले ही नहीं सकते। यानी ये दो की मदद कौन करेगा अपने को खाली करना रहा तो, वो भी दिक्कत आई तो कौन करेगा? आईसीएसआई। यानी ये दो एरिया में जजमेंट कौन लगाएगा? आईसीएआई मत बोलिए अभी, जजमेंट कौन लगाएगा? सीए। एग्जांपल जजमेंट का, ओके, ये क्लाइंट है, इसकी एक फैक्ट्री है, इसकी एक मशीनरी है, मशीनरी में ये बोल रहा है भाई मेरे को डब्ल्यूडीवी लगाओ या एसएलएम लगाओ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये किसके पास जाएगा? सीए के पास। और सीए फिर सजेशन देगा, सीए अपना जजमेंट लगाएगा। क्या लगाएगा? लॉजिक बैठ रहा है क्या मालिक? ओके, लॉजिक बैठ रहा है क्या? सपोज ये सीए के पास आता है, ये क्लाइंट आता है और इसके फैक्ट्री का कुछ लीगल डिस्प्यूट चल रहा है, फैक्ट्री का लीगल डिस्प्यूट चल रहा है, उसकी प्रॉपर्टी में डिस्प्यूट चल रहा है, सीए के पास आ रहा है वो अपना अपना रोज का दोस्त यार है, वो बोल रहा है ओ सीए बताना भाई क्या करने का। अब लीगल डिस्प्यूट में मैं कितना मदद कर पाऊंगा, तो इसमें किसके लिए किसके पास अप्रोच करूंगा मालिक? लॉयर या सीएस, व्हाटएवर। आप समझ रहे हो लॉजिक। तो यानी अगर आपके पास दो एरिया के लिए कोई भी बंदे आए या कोई भी क्लाइंट आए, okay, when I am discussing a client you need to be think from professional point of view. Client आए, ओके, उसका जजमेंट लगाने का काम किसका रहेगा? सीए। ओके, आपने अकाउंट्स का पेपर खत्म कर लिया तो आपने अकाउंट्स में आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़े। आपको पता है दो तरह के स्टैंडर्ड्स हैं इंडिया में, accounting standard and Ind AS. Ind AS आपको कब आएगा सिलेबस में? फाइनल में। और आपने जो अभी पढ़े वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। कुछ कुछ क्लास ऑफ कंपनी के लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, कुछ कुछ क्लास के लिए इंडेस है। एक्चुअली देखा जाए तो सबके लिए इंडेस हो चुका है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पुराना कॉन्सेप्ट है, लेकिन ठीक है, फिर भी अभी तक वो ट्रांजिशन फेज में है। अब वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ना आपका काम है, उसको अप्लाई करना आपका काम है, उसका नॉलेज लेना आपका काम है, और उसको एप्लीकेशन कैसे होगा वो बताना आपका काम है। उसमें आपको डाउट आ गया, सपोज कोई आया, आप ऐसा नहीं बोल सकते अरे नहीं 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 मैं कोई और अकाउंटिंग एक्सपर्ट से पूछूंगा और कोई अकाउंटिंग एक्सपर्ट के पास जाऊंगा, नहीं जा सकते भाई अपन। उसी तरह और एक कॉन्सेप्ट आता है जैसे जिसको अपन बोलते हैं ऑडिटिंग, और ऑडिटिंग में भी अपने को क्या मिलेंगे? स्टैंडर्ड्स। स्टैंडर्ड्स का नाम क्या है क्या नहीं है उसके डिस्कशन अपन बाद में करेंगे, लेकिन ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स, तो ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स को अपन अप्लाई करेंगे और अपन अपना जजमेंट लगाएंगे। अब बिफोर गोइंग ऑन एनीथिंग एक छोटा सा पॉइंट, पहला पॉइंट हंड्रेड मार्क्स पेपर है भाई, दूसरा पॉइंट थियरी पेपर है भाई, तीसरा पॉइंट एप्लीकेशन सबको तोड़ समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है भाई। चौथा पॉइंट लिखना आना चाहिए भाई, पांचवा पॉइंट एग्जाम में याद आना चाहिए भाई, और अल्टीमेटली एग्जाम में वो तीन घंटे में याद आना चाहिए। मालूम पड़ा पेपर रहा तब समझ में नहीं आया, दो बजे मतलब दो से पांच अपना तो निकल गया, पांच बजे अरे मां कसम इसका आंसर ये था। ओके, तो अपने को उसी अटेम्प्ट के लिए तोड़ पड़ना है जिस अटेम्प्ट के लिए अपन प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो अपने अगर आप ये ऑब्जेक्टिव रखते हो तो आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए, and that is where I will play a role. मतलब अपना रोल उसमें आएगा, अपना रोल पांच चीजों में आएगा। सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपको तोड़ करके दूंगा, ये मेरी गारंटी। ओके, कॉन्सेप्ट में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और जब मैं बोल रहा हूं कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट आया इसका मतलब उसका क्या आ जाएगा? एप्लीकेशन। क्योंकि कॉन्सेप्ट नहीं आएगा तो एप्लीकेशन नहीं आएगा। तो अभी आप बोलोगे सर एप्लीकेशन हो गया, अब एप्लीकेशन कैसे लगाओगे? एप्लीकेशन मेरे को बताओ कैसे लगाओगे? आप जो चाहिए अपन गूगल पे से रिपोर्ट निकालेंगे, आप देखना एप्लीकेशन कैसे हो रहा है।
ओके, आपकी AUDIT रिपोर्ट अपन जो जो देखेंगे कि ऑडिटर कैसे काम कर रहा है, उसका एप्लीकेशन कैसे हो रहा है, ये आपको डायरेक्टली, आप रिलायंस बोलो रिलायंस ले लेंगे, आप बोलो आईटीसी बोलो आईटीसी ले लेंगे, सर और कोई कंपनी आप बताओ, आप जो वो कंपनी का नाम अपन ले लेंगे, उसमें आप देखोगे तो आपको एप्लीकेशन समझ में आ जाएगा। तो कॉन्सेप्ट और एप्लीकेशन, ये दो एरिया आप समझ गए तो आपको रियल एप्लीकेशन मतलब कैसे होता है, रियल रिपोर्ट कैसे बनती है, रियल AUDIT कैसे काम करता है, वो देखने मिल जाएगा। ये तो हो गया अपने नॉलेज के लिए, अपने संतुष्टि के लिए, अपने एप्लीकेशन के लिए। चौथा पॉइंट आना चाहिए मेरे को लिखना। To be very precise, concept समझ में आ गया, एप्लीकेशन करना आ गया। अच्छा, एप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट क्यों आया? आपको थोड़ी देर पहले मैंने क्या बताया था, जजमेंट। मेरे को बताओ, कोई भी अकाउंटिंग के लिए, ऑडिटिंग के लिए आया तो जजमेंट कौन लगाएगा? सीए लगाएगा। एनी एवरीबॉडी सीए ही लगाएगा, क्योंकि इसके लिए एक्सपर्ट कौन है? सीए। तो अब जब आप जजमेंट लगाओगे तो आपसे पूछेगा कि भाई जजमेंट क्या करना है, कैसे करना है, क्या नहीं करना है। तो जब जजमेंट लगाओगे तो एप्लीकेशन हुआ, आपका जजमेंट हुआ। अब थोड़ा सा इसमें आप लॉजिक लगाओगे, एक छोटा सा एग्जांपल अपन इसमें देखते हैं। एक सीए है जो रिसेंटली पास आउट है और एक सीए है जो 20 साल हो गए सीए बन के, किसका जजमेंट बहुत बेहतरीन होगा? आप थोड़ा टेक्निकली सोचोगे किसका जजमेंट बहुत बेहतरीन होगा? 20 साल, दोनों सीए, दोनों सीए। अपन रैंक होल्डर वैंक होल्डर मिक्स नहीं करते। अपन एक बेसिक सीए पास हुआ है, बेसिक सीए पास समझ रहा, बेसिक सीए पास, जो अपना सीए पास हो गया भाई, ओके, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ टारगेट, छह सौ में से कितना आना चाहिए? 300, बात खत्म। पर पेपर कितना आना चाहिए? 40, जिसका ये टारगेट रहता। पर चार, हर पेपर 40 लेके आया तो अगला आइटम वापस आता। तो अपने को 40 कुछ पेपर में आ भी गए, लेकिन अपने को कुछ पेपर ऐसे करने होंगे जो बेहतरीन होंगे। अब सवाल उठता है, ओके, मैं ऐसा एज्यूम करता हूं, मैं, मैं 20 साल पहले वाला सीए हूं जो जस्ट पास हुआ हूं, पास हुआ हूं, जस्ट डॉट पे पास हुआ हूं, और एक सीए है जो पास हुई है अभी रिसेंटली। क्वेश्चन ये आता है किसका जजमेंट बेहतरीन होगा? जो 20 साल वाला। क्यों ऐसा? एक्सपीरियंस है, जितनी बार वो काम करेगा उतना बेहतरीन जजमेंट होगा, फिर तो गड़बड़ हुआ ना। मेरे को बताओ, ये क्लाइंट है, इसकी फैक्ट्री है, ये किसको काम देगा फिर? 20 साल वाले को। फिर नया सीए तो गोटे खेलेगा क्या? नहीं रे, अरे काम तो ये जजमेंट पॉलिश कैसे होगा? Because you are applying a judgement, तेरा तो रिसेंट जजमेंट होगा, तू तो अपना लॉजिक लगाएगा, मैं 20 साल का जो लॉजिक लगाऊंगा तो फिर बेहतरीन लॉजिक आपने बोला भाई यार 20 साल वाले का रहेगा, तो मेरे को बताओ दुनिया भर के क्लाइंट किसके पास जाएंगे? तो फिर जो नया सीए हुआ प्रैक्टिस में आने का नहीं उसने, प्रैक्टिस मतलब प्रैक्टिस मालूम है ना, मतलब उसने AUDIT का काम करने का ही नहीं फिर, और उसने AUDIT का काम नहीं किया तो उसका जजमेंट कैसे बेहतर होगा फिर? क्वेश्चन तो ये भी है। तो इस केस में कौन रोल प्ले करेगा या कैसे काम करेंगे? इसमें काम करती है अपनी आईसीएआई।
आईसीएआई इस जजमेंट को, आपका जजमेंट या मेरा जजमेंट, मैं आपको बता रहा हूँ, हाँ, अपन डिस्कस कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि भाई AMIT TATED ने 20 साल का एक्सपीरियंस लिया है, अरे भाई इसका तो एक साल अभी जस्ट पास हुई है, ये जजमेंट बहुत अलग होगा। आईसीएआई बोलती है ऐसा होना नहीं चाहिए अपने इसमें, अपन प्रोफेशनल बॉडी है। जजमेंट लगाना रहा तो भी जजमेंट कैसा होना चाहिए, दोनों का इर्द गिर्द जजमेंट लगाना रहा। अब क्वेश्चन आता है जजमेंट मतलब क्या, अरे एप्लीकेशन। क्वेश्चन आएगा भाई यार इधर कौन सा काम करने का जजमेंट है, इधर दो काम कर सकते हैं, ये भी एक स्टेप दो स्टेप, एक स्टेप दो स्टेप तीन स्टेप, ये दोनों कर सकते हैं, दोनों में से कौन सा करूँ मैं? This is applying the judgement. तो क्वेश्चन आता है अप्लाइंग द जजमेंट होगा, तो इसीलिए इसमें अपनी आईसीएआई रोल प्ले करती है and that is playing about standards. तो आपको यह भी समझना है कि भाई सीए होने के बाद नहीं तो फिर कभी जिंदगी में तुम सीए बन गए फिर तो तुमको जॉब ही करना चाहिए, फिर तो जॉब के अलावा तो तुम्हारे पास काम ही नहीं होगा। ऐसा नहीं है, जिस दिन सीए बने तुमको अपनी ऑफिस खोलनी है, खोल के बैठो, कोई दिक्कत नहीं है भाई। ओके, आप टेंशन मत लो। ओके, आपका जजमेंट और AMIT TATED का जजमेंट सेम ही रहेगा, बस वो जजमेंट के लिए दूसरा पॉइंट क्या था, एप्लीकेशन आना चाहिए, तो जजमेंट बेहतर हो गया। ओके, बट व्हाट अबाउट लिखना, क्योंकि जो, अच्छा वापस आता हूं, पहले अपन ने क्या बोला, कॉन्सेप्ट, दूसरा पॉइंट एप्लीकेशन, तीसरा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है वो पेपर लिखने का आंसर। सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसमें क्या आएगा मालूम है क्या, ये थियरी है ना थोड़ी सी अलग है, मतलब technically speaking, you can't compare this theory with law or other theory, strategic management, something like that, which will have direct answers. क्योंकि you are an expert, you need to apply a judgment. तो इसकी थियरी लिखने के लिए जो आंसर रिक्वायर्ड वो लिखने के लिए हमें क्या करना होगा, वो लिखने के लिए तीसरा काम है जहाँ पर अपन रोल प्ले करेंगे, किस तरह से काम होगा, किस तरह से क्या रोल प्ले किया जाएगा, अपने को क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखना है, ये तीसरा बाकायदा लिखना आना चाहिए। That is your third objective of this batch. तो first objective of the batch is concept, second is application, third is लिखना, जो कि एक एडिशनल पॉइंट है लिखने के लिए, लिखने के लिए काम करना पड़ेगा अपने को। ओके, चौथा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बैच, बाकी मैं बहुत अच्छे से डिटेल में समझा रहा हूं, एक पांच दस मिनट में समझाऊँगा मैं कि बैच स्टार्ट क्या है, टाइम क्या है, पूरा एकदम एक, अ, पूरा स्ट्रक्चर्ड डिटेल अपन डिस्कस करेंगे कि कैसे अवेलेबल रहेगा, क्या बैच का फॉर्मेट क्या है, बैच का स्टार्टिंग डेट क्या है, टाइमिंग वगैरह सब कुछ डिटेल देता। लेकिन उसके पहले एकदम बैच का ऑलमोस्ट एंड डेट मेरे ख्याल से सबको मालूम होगा जनवरी एंड है। जब जनवरी एंड में अपनी बैच खत्म हो जाएगी, जनवरी एंड के बाद आप अपने घर पे, मैं अपने घर पे, मैं ऐसे टेक्निकली अपने घर पे बोल रहा हूं, मतलब आप अपनी पढ़ाई में लगोगे, ठीक है। अपन एज्यूम करेंगे अपनी एग्जामिनेशन मई में है, मई में ही है, लेकिन कुछ इलेक्शन का पॉइंट रहा, कुछ परमिशन का रहा, we don't know, we, we should not assume anything, we should plan accordingly. May तीन महीना जब वापस अपन पढ़ाई करेंगे तो अपना मेन एजेंडा और एक होना चाहिए कि उसको रिवाइज कर सके।
और अगर आप उसको रिवीजन के लिए टाइम डालोगे तो रिवीजन के लिए बेहतरीन टाइम डालना नहीं चाहिए। मालूम पड़ा वापस 25 दिन गए रिवीजन के लिए, 25 दिन कंटेंट पढ़ने के लिए जाने चाहिए, रिवीजन के लिए 25 दिन नहीं जाने चाहिए। रिवीजन का format that is taken care, चौथा ऑब्जेक्टिव। तो फोर्थ पॉइंट अपने लिए आता है किसका, किसका ध्यान रखने का? रिवीजन। एंड पांचवा पॉइंट, ये सारी चीजें कितने घंटे में याद आनी चाहिए? 3 घंटे में। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है, बाकी तो छोड़ दो। यानी आपने अभी मेहनत कितनी की, ओके, जाके कितनी मेहनत की, लेकिन लास्ट में अगर आपने 6 मार दिया, it is a matter of world cup if you remember. अब 10 मैच बहुत अच्छे खेले आपने, सारे, सारा बैच अच्छे से किया, आपने टेस्ट सीरीज बहुत अच्छे से करी, आपने टेस्ट सीरीज में बहुत तोड़ मार्क्स निकाले, आपने टेस्ट सीरीज में पेशेंटली काम किया, लेकिन उस एक दिन के 3 घंटे में अगर आपने वो बैंड बजा दी तो आप समझ सकते हो कि आपका क्या गेम हो सकता है। और देखो at the end of the day अपन बोलने के लिए बोलेंगे कि भाई अपन ने एफर्ट्स बहुत किए, अपन ने सारी चीजें बहुत की। अगर आप मैच वर्ल्ड कप अगर देखते हो, फॉलो करते हो, तो आप ऐसे ही बोलोगे आपने बहुत अच्छे से मेहनत की, अपनी Indian team, we are proud. Okay, मैं डिबेट नहीं कर रहा हूं कि I am not proud, I am also proud, but at the end of the day it is a matter of that day game. Okay, at the end of the day we lost the world cup. Same logic है, at the end of the day अगर वो 3 घंटे आपने बेहतरीन नहीं किए, you lost the world cup, that's it. You did everything well for that particular day, but that day blunder. तो वो ब्लंडर नहीं होना चाहिए, उसके लिए भी अपने को काम करना है। अगर आप ये 5 चीजें ध्यान रखते हो, ओके, ये 5 चीजें जो ध्यान रखते हो मैं बोल रहा हूं, मतलब 5 चीजें अपने को बैच से इनपुट मिलने वाला है, ये ध्यान रखते हो, मां कसम बोल रहा हूं, ओके, आपका जो ऑब्जेक्टिव है with respect to one subject taken care of blindly. तो बिफोर गोइंग एनीथिंग और डिस्कसिंग अबाउट AUDIT, थोड़ा सा मैं बैच के बारे में आपको समझा देता हूं। Batch starting point, structure wise, थोड़ा सा एक स्ट्रक्चर्ड जिससे अपने को आइडिया आ जाएगा, ओके, कोई, अ, मिस ना हो जाए पॉइंट, ओके, स्ट्रक्चर वाइज कैसे क्या काम हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो एक स्ट्रक्चर मैं आपको देख देता हूं, ओके, जिसके बारे में अपन थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। <clears throat> आपको कैसे नोटबुक कौन सी रखनी है, कौन सी टेक्स्ट बुक है, कितनी क्या मिलेगी, सारा चीज बेसिक डिटेल एक थोड़ा सा शांति से समझ लीजिए। ये डिटेल्ड की वजह से क्या हो जाएगा, कहीं पर भी आपको कभी 19-20 कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो ये डिटेल देखोगे आपको आइडिया आ जाएगा क्या स्ट्रक्चर आएगा। तो अपन मिल रहे हैं CA INTER AUDIT के लिए। आपके टोटल ग्रुप 1 ग्रुप 2 दो, अ, ग्रुप्स है आपके सिलेबस में। अ, we are discussing about CA intermediate. याद रखना ये बेंचमार्क होगा आपको सीए फाइनल के लिए भी। अगर आप CA INTER में यहां पर ये सिलेबस, अ, जो आप AUDIT करने वाले हो, ये आपको सीए फाइनल में वापस मुलाकात होने वाली है। और वापस कितने मार्क्स के लिए होने वाली है? 100 मार्क्स। यानी ये पेपर कितने मार्क्स का एक्चुअली? 200। It is not of 100 marks. Sir आप ऐसे क्यों बोल रहे हो, मतलब यार 200 मार्क का पेपर, मतलब ये, क्योंकि इधर का जो सिलेबस है, अगर आपने INTER में ध्यान नहीं दिया, फाइनल में इंक्रीमेंटल सिलेबस है, पर वो इंक्रीमेंटल किस पे निर्भर है मालूम है क्या? पूरा INTER पे।
मतलब आपको जो इधर पढ़ाया गया है उधर वापस जिस दिया गया और बोला गया INTER में पढ़ा दिया गया है और आपके क्वेश्चन बैंक में वो सब कुछ इंक्लूडेड है। तो INTER का सिलेबस होने के बाद ये भूल स्वाहा। बहुत जन ऐसा होता है ना, वो पोस्ट डालते हैं Instagram में, चलो एग्जाम हो गई, बुक्स रिजल्ट आ गया, पास हो गया, बुक्स गई, अभी खत्म, INTER खत्म, अभी फाइनल की तैयारी। अरे मेरे भाई उसमें से वापस बुक लगेगी फाइनल को, ये ध्यान रखना। तो INTER का AUDIT आपको दो बार रोल प्ले करेगा, कितने मार्क्स के लिए क्या नहीं मालूम नहीं, लेकिन बहुत बेंचमार्क वाला सब्जेक्ट है आपके लिए। एंड रीजन इज सिंपल यार, ओके, आप अकाउंट्स और AUDIT के एक्सपर्ट हो तो आपको डोंट यू थिंक आप जो INTER में पढ़ चुके हो वो सारा का सारा सिलेबस आपको फाइनल में एक्सपेक्टेड रहेगा सिमिलर सिलेबस होने का? आंसर इज यस। पर सिमिलर सिलेबस मतलब पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट नहीं होता, लेकिन ये बेस होता है। ओके, बस कुछ चीजें, कुछ डिटेल आप थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए। Okay, it is more subject से ज्यादा बैच के बारे में डिटेल है। सबसे पहले ओके, ये बैच की एप्लीकेबिलिटी मैं बता देता हूं, ये बैच एप्लीकेबल किसको है। ये बैच एप्लीकेबल है मई 24 ऑनवर्ड्स एग्जामिनेशन, यानी टू बी वेरी प्रिसाइज अगर मैं बात करूं मई 24 और नवंबर 24, जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन दे रहे होंगे ये बैच आराम से देख सकता है। Okay, May 24 is the first attempt of new syllabus. I do think you are everybody is aware about the new syllabus concept. And there is no transition. यानी, uh, मई 24 में आपको ऐसा नहीं मिलने वाला कि मई ओल्ड सिलेबस और न्यू सिलेबस ऐसे दो अलग-अलग चलने वाले हैं। यानी सारे के सारे, सारे के सारे स्टूडेंट्स, सारे के सारे स्टूडेंट्स कौन सा सिलेबस देंगे? एक ही, and that is called new syllabus. अपन न्यू बोल रहे हैं पर अभी वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है, there is only one syllabus. तो आपका मई 24 फर्स्ट अटेम्प्ट रहेगा न्यू सिलेबस का। तो ये जो बैच अपन ले रहे हैं, ये बैच जो अपन डिस्कस कर रहे हैं, ये मई 24 नवंबर 24 एग्जामिनेशन के लिए मोर प्रिसाइजली यूसेज हो सकता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, बैच का ड्यूरेशन क्या होगा सर? बैच का ड्यूरेशन अप्रोक्सीमेटली अपने लिए 50 डेज और लगेगा। 50 days is a technical duration of our batch. Technical duration में मैं आपको बताऊंगा 50 दिन में अपन क्या-क्या कवर करेंगे, एक लास्ट वाले आंसर में अपन वही कवर करेंगे, लेकिन बैच का ड्यूरेशन इज अप्रोक्सीमेटली 50 डेज। जब मैं 50 डेज बोल रहा हूं उसमें अपन संडे एक्सक्लूड कर रहे हैं, ओके, अपने संडेज नहीं है, संडेज, uh, इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। एक्सेप्शनली एक आध संडे अगर अपने को काम करना पड़ा तो काम करना पड़ सकता है, बाकी संडेज अपने बैच नहीं रहेगी। ओके, और, uh, ये बैच ड्यूरेशन का अप्रोक्सीमेटली जब मैं बोल रहा हूं 50 डेज अप्रोक्सीमेटली, इधर उधर हुआ भी तो हार्डली एक या दो लेक्चर इधर उधर होंगे, ज्यादा इसमें लेक्चर का, अ, डिबेटल पॉइंट नहीं है। तो आपका 50 डेज का बैच का ड्यूरेशन है, यानी टोटल लेक्चर्स कितने रहेंगे अपने? 50, 50 लेक्चर्स अपन देखेंगे। ओके, 50 लेक्चर्स का कॉन्सेप्ट रहेगा। अब सर ये बैच का टाइमिंग क्या होगा? बैच के टाइमिंग, क्योंकि ड्यूरेशन अपने को समझ में आ गया 50 लेक्चर है तो अपने को टाइमिंग भी ध्यान रखना है, तो अपने को समझेगा कितने घंटे अपने को पढ़ाई करनी है। तो बैच का टाइमिंग मेरे ख्याल से आप सभी को आइडिया होगा फेस टू फेस वाले को, लेकिन अदर देन दैट ओके जो ऑनलाइन देख रहे हैं वगैरह सबको मैं बता दूं, बैच का टाइमिंग अपना चालू होगा कितने बजे? मॉर्निंग 11:15 टू अपन लेंगे 1:30 अप्रोक्सीमेट, 1:15 1:30 आइदर ऑफ इट, मतलब वो 15 डिपेंड ऑन कॉन्सेप्ट। तो ये 11:15 से 1:15 और 1:30, उसके बाद अपना रहेगा एक घंटे का ब्रेक। तो अगर अपने सवा एक बजे ब्रेक लिया तो सवा दो बजे तक ब्रेक, डेढ़ बजे ब्रेक लिया तो ढाई बजे तक, मैक्स टू मैक्स, आगे पीछे 15 मिनट इधर उधर क्यों बोल रहा हूं सब समझे क्या? कोई कॉन्सेप्ट चल रहा था भाई यार सवा एक बजे कोई कॉन्सेप्ट चल रहा है, आओ ब्रेक है ब्रेक है ब्रेक है, नहीं भाई, तो सवा ग्यारह बजे से लेकर सवा एक, ये पहला स्लॉट, ये बैच एंड नहीं हुआ है, ये फर्स्ट स्लॉट है बैच का। और ये जैसे ही एंड होगा उसके बाद 2:30 टू 3:15, 2:30 टू 3:15, ये कॉम्बिनेशन से पूरा बैच होगा। यानी अप्रोक्सीमेटली अगर मैं बैच का आवर्स बताऊं, आवर्स अगर मैं बैच के नंबर ऑफ आवर्स बात करूं तो नंबर ऑफ आवर्स आप देखोगे तो 3 घंटे अप्रोक्सीमेटली एक बैच को मिलेंगे। तो 3 आवर्स इज आवर पर्टिकुलर बैच, 3 घंटे का बैच होगा। टाइमिंग थोड़ा सा 15 मिनट इधर उधर मैंने आपको समझा दिया, यानी सवा ग्यारह बजे चालू करेंगे, इट कैन बी अप टू 1:15 और 1:30, और 1:30 चालू किया तो 2:30, या 1:15 चालू किया तो 2:15 चालू करेंगे, और 2:15 से लेकर 3:15, यानी टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितने हुए? 3 घंटे। और अपन बैच का ड्यूरेशन क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? 50 डेज, यानी टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितना स्पेंड करने वाले अपन AUDIT के लिए? 150। 150 आवर्स का अप्रोक्सीमेट ड्यूरेशन रहेगा बैच का, जिसमें सारी चीजें कवर हो जाएगी। Okay, this is what a structure we are getting here. वापस मैं बोल रहा हूं 19-20 रहेगा, 19-20 मतलब समझा, मतलब अभी ऐसा हो सकता है 50 का 48 लेक्चर्स में खत्म हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा 50 का 40 में हो जाए, इतना बड़ा मतलब ऐसा ये नहीं होगा, लेकिन 50 का 51 हो सकता है या 50, 50 का 49, ये स्ट्रक्चर आपको डिफाइन हो सकता है। आत्मा क्लियर? तो भाई साहब ओके, अपने को 150 आवर्स साथ में निकालना है, 150 आवर्स ओके ऐसे सब्जेक्ट पे निकालना है जिसपे आप कोर एक्सपर्टाइज होने वाले हो। ओके, यानी आप उसमें तोड़ काम करने वाले हो। तोड़ काम मतलब आप समझने की कोशिश करो, तोड़ काम का कॉन्सेप्ट जजमेंट तोड़ लगाने वाले हो। ओके, ये होने के बाद चौथा सिनारियो, चौथा क्वेश्चन, तो अप्रोक्सीमेटली अगर अपन फर्स्ट दिसंबर को बैच चालू कर रहे हैं, फर्स्ट दिसंबर को बैच चालू हुई तो थर्टी फर्स्ट जनवरी तक अपन एंड करेंगे। दिन के 3 घंटे अप्रोक्सीमेट बैच रहेगी, 3 घंटे आप मुझे दोगे हर रोज के। ओके, कौन सा दिन ऑफ रहेगा अपना? संडे। तो अपना बैच का starting Monday to Saturday consistently वैसे के वैसे रहेगा। एक्सेप्शनली कुछ आगे पीछे कुछ रहा जिस दिन टेस्ट वेस्ट करेगा मैं आपको बता दूंगा कैसे क्या है आगे। तो आपका तीसरा पॉइंट ये हो जाता है। चौथा सिनारियो आपका और एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, दैट इज कॉल्ड सर नोट्स क्या मिलने वाले हैं, नोट्स टू बी प्रोवाइडेड।
अब जो नोट्स टू बी प्रोवाइडेड है, okay, notes to be provided में सबसे पहले आप ये ध्यान में रखना है, इसमें आपको मिल जाएगी सबसे पहले थियरी बुक। सर जो थियरी बुक है ये होगी आपकी तीन वॉल्यूम में। Okay, volume one A, one B, one C. एक स्ट्रैटेजिकली मैंने इसको डिवाइड किया हुआ है। Okay, one A, one B, one C. Okay, आपकी तीन वॉल्यूम रहेगी, one A, one B, one C. ये कौन सी बुक है अपनी? थियरी बुक, जिसमें आपकी थियरी लिखी हुई। सर ये बेस्ड किसके ऊपर है? मॉड्यूल के ऊपर है। ओके, जहां पर रिडंडेंसी है, रिडंडेंसी मतलब डुप्लीकेशन, रिडंडेंसी मतलब क्या? डुप्लीकेशन। उधर अपन ने उसको अवॉइड कर लिया है। ओके, उसको एक जगह अपन ने कॉर्नर कर दिया कि भाई इधर एक बार पढ़ लो और वो उधर रेफर कर सकते हो। तो वो कॉन्सेप्ट जहां पर रहा तो अपनी ये बुक थियरी बुक रहेगी जो अपनी बेस रहेगी, बेंचमार्क रहेगी। ओके, कॉन्साइज, प्रिसाइज, बहुत अच्छे से स्ट्रक्चर्ड वाइज इसको नोट्स में ड्राफ्ट किया हुआ है। ओके, पहला पॉइंट ये थियरी। सर ये तीन में क्यों डिवाइड हुआ है? ये तीन में डिवाइड करने का अपना एक लॉजिकल रीजन है, जिसको मैं एक बार ये मैं जब समझा दूं उसके बाद मैं आपको बता दूंगा ये तीन में क्या लॉजिक्स है, क्योंकि अपने टोटल चैप्टर्स है ग्यारह और ग्यारह चैप्टर्स को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, तो अपने पढ़ने का सीक्वेंस भी वैसे रहेगा, पढ़ने का स्ट्रक्चर भी वैसे रहेगा। तो तीन थियरी बुक आएगी, एक आपकी आएगी question bank book. Question bank book एक आपको अलग से आएगी जिसको मैं वॉल्यूम टू बोलता हूं। क्वेश्चन बैंक बुक जो रहेगी वो वॉल्यूम टू में अपन स्ट्रक्चर वाइज रखेंगे। वॉल्यूम टू में जो क्वेश्चन बैंक रहेगा उसमें अगेन वापस एक कंप्लीटली क्वेश्चन बैंक सेपरेटली रखा हुआ है। ओके, और उसका uh, पुराने आरटीपी का कंपाइलेशन, पुराने एमसीक्यू कंपाइलेशन, जो जो रिलेवेंट कंपाइलेशन है, क्योंकि आपका सिलेबस थोड़ा सा चेंज हुआ है। जो अपना नवंबर 23 के एग्जामिनेशन के लिए ओल्ड सिलेबस के लिए सिलेबस था और जो आगे वाले सिलेबस है थोड़ा सा अलग है, तो जो जो रिलेवेंट चीजें थी पुरानी वाली वो अपन ने रख ली गई है, जो जो रिलेवेंट नहीं है उसको निकाल दिया गया है, तो उसको एक वॉल्यूम टू में रखा हुआ है। इसको अपन यूज कैसे करेंगे, कैसे वर्क करेंगे, मैं लास्ट वाला क्वेश्चन आंसर जब दूंगा कि अप्रोच क्या रहेगा बैच का, उसमें मैं कवर कर लूंगा। लेकिन टेक्निकली क्वेश्चन बैंक ओके आपके लिए रहेगा। तीसरा होने के बाद आपके लिए और एक रहेगा टीआरबी, दैट इज कॉल्ड तोड़ रिवीजन बुक। एक तोड़ रिवीजन बुक करके नाम देता हूं, पर ये टीआरबी जो आपको मिलेगी ये आ, मेरी एक ही बुक बनती है जिसमें तीन सब्जेक्ट को कंपाइल करके बनेगी। एक होगा लॉ, एक होगा AUDIT और एक होगा एसएम। वो कंपाइल करके मैं कर देता हूं, जिसके अंदर 250 पेजेस में 250 मार्क, तो 250 पेजेस में आपको तोड़ रिवीजन बुक मिल जाएगी, जिसके अंदर AUDIT अप्रोक्सीमेटली 90 पेजेस ऑड में कवर्ड है, पूरा AUDIT, जिसमें से स्ट्रक्चर वाइज पूरा कैसे क्या करना है। लेकिन उसको कब यूज करना है ना, मैं ये आपको बताऊंगा। इसको रेगुलर मेथड में यूज नहीं करना है, इसको कैसे यूज करना है। तो आपका तीसरा बुकलेट जो मिलेगा वो कौन सा होगा? टीआरबी। यानी टोटल अभी आपके हाथ में कितने सेट आएंगे? पांच। तीन थियरी बुक, एक आपकी मिलेगी क्वेश्चन बैंक और एक मिलेगी आपको TRB. Okay, theory book, question bank, ये आपको विद इन ए वीक ये सारा प्रोसेस खत्म हो जाएगा। और टीआरबी एक ये मंथ एंड के अंदर आपको मिल जाएगी, पर उसको अपन क्लास में यूज नहीं करना है, क्लास के एंड में अपन यूज करेंगे। वो कैसे यूज करेंगे मैं आपको बता दूंगा। इसके अलावा क्या सर अपनी अपनी बैच नो नोटबुक कॉन्सेप्ट है क्या? नहीं।
अपनी बैच नोटबुक कॉन्सेप्ट है भाई। ओके, अपनी बैच में बिना नोटबुक के काम नहीं होगा, तो अपनी बैच नो नोटबुक कॉन्सेप्ट नहीं है, मतलब नोटबुक लानी पड़ेगी। और नोटबुक मेरे जो यूसेज होगा नोटबुक का वो दो तरह से होगा, यानी आपके पास और एक डेटाबेस बनेगा, और एक डेटाबेस जब मैं बोल रहा हूं मतलब और एक बुक बन जाएगी, दैट इज नोटबुक, जिसके अंदर अपन दो सेट रखेंगे। एक सेट होगा जहां पर मैं जो लिखते जा रहा हूं वो मैं आपको बोलूंगा ये अपडेट करते जाइए, okay, that is structure wise. और एक सेट आपको जिसके अंदर मिलेगा दैट इज कॉल्ड चार्ट। क्लास में जब मैं बनाऊंगा मैं चार्ट फॉर्मेट एकदम मैं आपको स्ट्रक्चर वाइज बना के दूंगा, क्लास में स्ट्रक्चर बनाएंगे अपन, चार्ट बनाएंगे, कैसे टाइमिंग पे बनाएंगे मैं आपको बताऊंगा। ओके, वो आपको नोटबुक में एंटर करना है और घर पे जाके ओके उसको एक अच्छे स्ट्रक्चर्ड पेज में, बड़े पेज में एक बार समझने के बाद उसको चार्ट में डाल देने का। अपना पूरा सिलेबस मुझे ग्यारह पेज में खत्म होना चाहिए। ओके, जो एक चार्ट फॉर्मेट में है तो ग्यारह पेज में अपना पूरा सिलेबस काम खत्म हो जाना चाहिए, यानी वापस कभी पढ़ना पड़े तो सिर्फ चार्ट फॉर्मेट पढ़ना पड़े। यानी यहां पर सिर्फ एक ये चीज है कि जो चार्ट है ओके ये बनाने की जगह मैं बनाता हूं, आपको ये एस एम और इसमें डिफरेंस मिलता है, अपना अपना लॉजिक इसमें है, क्योंकि AUDIT में मैं लिखाना चाहता हूं रेदर देन वो ऑलरेडी डिटेल्ड आपको दे दिया गया है, तो AUDIT में वो लिखना जरूर, लिख के अपन उसको चार्ट फॉर्मेट में बनाएंगे और उस पर आपको और एक काम मिलेगा और एक रोज घर के इसमें कि भाई यार इस चार्ट बन गया इतने पॉइंट का, आप वो चार्ट फॉर्मेट में बना लीजिए, कन्वर्ट कर लीजिए। तो आपके पास टोटल कितने बेंचमार्क हो जाएगा AUDIT का, जो सौ मार्क का पेपर है उसमें आपकी बुक कितनी हो जाएगी, पांच बुक मेरी तरफ से मिलेगी, एक नोटबुक आपकी तरफ से बनेगी और एक चार्ट बुक आपकी तरफ से बनेगी। चार्ट बुक बोलो मतलब चार्ट फॉर्मेट आपकी तरफ से बनेंगे। ये सब कंपाइलेशन आपके पास आ जाएगा when we are discussing about the notebooks कौन से प्रोवाइड किए जाएंगे। तो फोर्थ और फिफ्थ मेरे ख्याल से आपका फोर्थ और फिफ्थ के कॉन्सेप्ट में कवरेज आपको समझ में आ चुका है। सिक्स्थ वाला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो सारे जन बात करते हैं, बैकअप। अब बैकअप का कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ओके, जो फेस टू फेस वाला पंटर है उसके लिए थोड़ी सी चैलेंजिंग टास्क ये है कि भाई उसको फेस टू फेस बैठना पड़ता, लेकिन बैकअप का ऑप्शन है तो फेस टू फेस के लिए ओके जो बैकअप ऑप्शन है वो ऑल टुगेदर कितना परसेंटेज है इधर, थर्टी परसेंट। ओके, और कुछ अगर कोई लेक्चर प्लस माइनस लगा तो आप बता देना, वो उतना वो, वो हो जाता। लेकिन अपना एक ही लॉजिक है कि आप वो स्ट्रक्चर वाइज अपन डिसिप्लिन वाइज अपन लेक्चर बैठे और लेक्चर कंडक्ट करें, ये लॉजिक रहेगा। ओके, अब बैकअप फेस टू फेस के लिए थर्टी परसेंट है, लेकिन ऐसा हो सकता है जो ऑनलाइन लाइव स्ट्रीमिंग अटेंड कर रहा होगा तो लाइव स्ट्रीमिंग वाला कोई बंदा है या बच्चा है तो उसका बैकअप ऑप्शंस अलग है, because that is an Google Drive concept. तो अभी बैच फॉर्मेट कौन से कौन से मोड में अवेलेबल है, यानी बैच फॉर्मेट बैकअप के साथ में बैच फॉर्मेट बता रहा हूं मालिक। तो पहला पॉइंट बैच फॉर्मेट अवेलेबल है फेस टू फेस। ओके, ये फेस टू फेस कहां पर हो रहा है, पूना में हो रहा है मालिक। ओके, अपने पूना में एक्सपर्ट एकेडमी में अपन फेस टू फेस कर रहे हैं। इसके अलावा और एक ऑप्शन अवेलेबल है that is called Google Drive.
गूगल ड्राइव ऑनलाइन वाले जो ऑप्ट कर रहे होंगे, गूगल ड्राइव ऑप्शन अवेलेबल है, जिसमें लेक्चर जैसे जैसे होते जाएंगे लेक्चर अपलोड कर दिए जाते हैं गूगल ड्राइव पे और उसके बाद बैकअप में देख सकते हैं। वैसे फेस टू फेस का जो बैकअप रहेगा वो भी इसी फॉर्मेट में आपको अवेलेबल रहेगा। ओके सर, ये ड्राइव की लिंक वगैरह जो भी है वो लिंक आपको एक कंपाइल्ड लिंक आपको मिल जाएगी, कंपाइल्ड लिंक आपको शेयर कर दी जाएगी। ओके, वो गूगल ड्राइव लिंक में रहेगा। उसके अलावा गूगल ड्राइव बोलो या क्लाउड बोलो, ओके, ऑलमोस्ट सिमिलर आंसर होता है। गूगल ड्राइव बोलो, क्लाउड बोलो। इसके अलावा और एक कॉन्सेप्ट मिलता है, that is called PD. PD मतलब पेन ड्राइव। पेन ड्राइव उन लोगों के लिए जिनके पास इंटरनेट के इश्यूज आते हैं, इंटरनेट का प्रॉब्लम्स आता है, तो पेन ड्राइव का एक ही कंस्टेंट है, जब तक वो बीस पच्चीस लेक्चर नहीं हो जाते तब तक पेन ड्राइव इशू नहीं होती है। तो एक बार बीस पच्चीस लेक्चर रिकॉर्ड हो जाते हैं उसके बाद पेन ड्राइव का ऑप्शन अवेलेबल रहता है, तब तक पेन ड्राइव का ऑप्शन अवेलेबल नहीं रहता। ओके, इसके अलावा और एक ऑप्शन अवेलेबल है, that is called live streaming. अब लाइव स्ट्रीमिंग ऑप्शन क्या है? लाइव स्ट्रीमिंग ऑप्शन मेरे ख्याल से अभी जो आप इधर फेस टू फेस में बैठे हो, घर पे जो बैठे हुए हैं वो देख रहे हैं लाइव स्ट्रीमिंग में, दैट इज कॉल्ड, अभी तो यूट्यूब पे डेमो लेक्चर है तब तक चलने वाले हैं, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग वाले कॉन्सेप्ट वहां पर रहता है। ओके, अब क्वेश्चन आता है सर ये फेस टू फेस का तो कॉन्सेप्ट ठीक है, उसमें फिर बैकअप मुझे देखना है, कभी कुछ देखिए मिस करना या नहीं करना, anyway at the end of the day आप इतने अभी ग्रुप वन अटेंड कर चुके हो ऑलरेडी, ग्रुप वन के बाद आप बैठ रहे हो तो ऑलरेडी आप एक्सपीरियंस हो चीज़ों के, ल-, आ, मतलब अटेंड करना नहीं करना ये आपकी चॉइस है। मतलब अटेंड करना नहीं करना किस कंटेक्स्ट में बोल रहा हूँ, कभी छुट्टी मारना है, कभी कुछ पॉइंट हुआ, किधर जाना है, बाहर घूमने चले गए, नहीं नहीं भाई आज ब्रेक लेना है, ये सारी चॉइस आपकी है। लेकिन एक एजेंडा मैं बताता हूं, जब आप क्लास में मेरे साथ में रहते हो ना, ओके, बैच एंड होने तक ऑलमोस्ट आपका मोटा मोटी कंटेंट खत्म हो जाता है। अगर कोई दिन मिस हो गया आपका, सपोज आप किधर कोई शादी में चले गए या किधर चले गए, ओके, प्रॉब्लम क्या होगा मालूम है क्या? प्रॉब्लम एक ही होगा कि उसको बैकअप में देखोगे आप, ऐसे एज्यूम करोगे, और वो बैकअप कौन से दिन तक आएगा मेरे को मालूम नहीं। और ये एक थोड़ा सा एक बेसिक प्रॉब्लम होता है। तो जो लाइव स्ट्रीमिंग वाले या फेस टू फेस है, मैं सजेस्ट यही करता हूं, ओके, कि भाई कंसिस्टेंटली अटेंड करो। कंसिस्टेंटली अटेंड करो मतलब यार कितने दिन की बात है मालिक, पचास दिन, जिसमें से संडे ऑफ है आपका ऑलमोस्ट, ठीक है भाई, संडे ब्रेक है जितना है, नहीं है जिसका कुछ पॉइंट उन्नीस बीस बैलेंस बैकअप बचा होगा ग्रुप वन का जो भी कर रहा होगा, व्हाटएवर जो भी है उसको वापस पढ़ाई करनी है, करना तो पड़ेगा वैसे क्योंकि अपन इंटरमीडिएट दे रहे हैं, but to be very precise यार पचास दिन की बात है। पचास दिन मैं आपको बता रहा हूं, आप देखो यार तीन महीने पहले आए थे ग्रुप वन के लिए, देखते देखते खत्म हो गए। पचास दिन देखते देखते खत्म हो जाएंगे मालिक, ओके, कब खत्म होगा मालूम नहीं पड़ेगा। और यही लॉजिक है। और मैं आपको बता रहा हूं, मां कसम बोल रहा हूं, मतलब मां कसम स्क्वायर या मां कसम रेस टू क्यूब, मैं आपको गारंटी बोलता हूं, अगर आपको मैंने मतलब it's, it's a, it's a way, एक स्ट्रक्चर्ड तरीका है इसका। अब पहले एक आपको समझना पड़ेगा ये AUDIT का कैसे जा रहा है। एक, एक पांच सात लेक्चर तक आपको समझेगा कि अपन AUDIT में कैसे जा रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं दसवें बारहवें लेक्चर के बाद आपको नेक्स्ट लेवल माहौल समझेगा, क्योंकि जजमेंट अपने को लगाना है।
जजमेंट अपने को लगाना है भाई, इंस्टीट्यूट गाइड करती है जजमेंट के लिए, इसमें ऐसा नहीं होगा। मैं आपको बता रहा हूं, this is big difference which you will find in. अभी पूरे दिन में थियरी पेपर कौन सा, एक तो जीएसटी भी थियरी है, ऑलमोस्ट AUDIT थियरी हो जाएगा, जीएसटी प्रैक्टिकल भी है, क्वेश्चंस भी है, पर AUDIT थियरी और एक, एक एंड वाला थियरी है आपका कौन सा वाला, एसएम। आपको डिफरेंस मिलेगा। एसएम में स्ट्रक्चर आंसर्स रहेंगे, लॉ में भाई ये सेक्शन ऐसा बोल रहा है ना, तेरे को एसआर पास करना पड़ेगा, ये पास करना पड़ेगा, ऐसा करना पड़ेगा, इसको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। इसमें ऐसा नहीं है, इसमें सिचुएशन है, सिचुएशन में तेरे को क्या लॉजिक लगाया जाएगा। और मैं आपको बता रहा हूं, इसमें अगर मैं दो जन से पूछूँगा ना, दो जन को स्टेज पे, स्टेज पे बुलाने का कार्यक्रम इसमें रहेगा, क्योंकि तुम ही बताओगे उसमें स्टैंडर्ड कैसे रह गया। दो जन का आंसर अलग अलग मिलेगा, मेरी गारंटी, क्योंकि इसमें जजमेंट लगाना है और वो कुछ एक एंगल से सोचेगा, ये कुछ एक एंगल से सोचेगी। अब पॉइंट अपने को किसके एंगल से सोचना है, ना इसके एंगल से, ना इसके एंगल से, एग्जामिनर के एंगल से। नहीं नहीं, रियल लाइफ गया बाद में देखेंगे, रियल लाइफ में किसके एंगल से हो रहा है वो बाद में देखना है भाई। अपने को किसके एंगल से सोचना है, एग्जामिनर। एग्जामिनर का जजमेंट मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, आ, आप इस क्वेश्चन को समझो, because this is why I am telling you for consistency, discipline. मेरा बाकी कोई एजेंडा नहीं, कसम से बोल रहा हूँ। और मतलब अगर आप मेरे से लॉ में पूछोगे या ऐसे में पूछोगे, मतलब मैं ऐसे बार बार ये स्टूडेंट को बताता हूँ, ठीक है छुट्टी मारा मार ले, आप देखना, मतलब जो जो पॉइंट पे है, मैं ऐसे में भी ऐसे बोलूँगा ठीक है ना यार, एक हाथ मिस हो गया, रटने का है, आगे कॉन्सेप्ट देख लेना, समझ में आ जाए। AUDIT में अगर मिस हो गया ना भाई, अगले दिन का प्रॉब्लम है, दो तीन दिन के बाद तो मतलब वो कहानी नया लगेगा। इसमें ऐसा नहीं है कि वो अपन नया चैप्टर चालू करेंगे, नया मुहूर्त चालू होगा, चलो टेंशन नहीं, पुराना चैप्टर गया स्वाहा। अरे इसमें पुराना चैप्टर स्वाहा मतलब अपना अगला चैप्टर भी स्वाहा। अरे कसम से बोल रहा हूँ, this is one of the biggest blunder, मतलब it can be a teaching methodology but this is what a problem with us. तो आपको एक चीज कंसिस्टेंटली करनी है, that is please be present और एटलीस्ट लाइव वर्चुअल। अगर आपका एक लेक्चर मिस होता है, और लेक्चर का प्रॉब्लम क्या मालूम है, और दूसरा अभी ये दो घंटे का लेक्चर नहीं है, कितने घंटे का लेक्चर है, तीन घंटे का। तो तीन घंटा मतलब बड़ा कंटेंट है भाई, दो घंटा मतलब ठीक है, एक बार एक बार परवड़ता भी है, एक डेढ़ घंटा, क्योंकि पंद्रह बीस मिनट अपन रिवीजन करने में जाता है, पंद्रह मिनट, अ, अपन एक लास्ट क्लोजिंग स्टेटमेंट में जाएगा, डेढ़ घंटा। पर यहाँ पर तीन घंटा है, तो तीन घंटा makes a worth, it's, it's worth. इधर ये, ये दिक्कत आ सकती है। तो जो फेस टू फेस अटेंड कर रहे हैं, ओके, या लाइव स्ट्रीमिंग अटेंड कर रहे हैं, अगर आप कंसिस्टेंट रह रहे हो तो आप सही है। और अगर कोई गूगल ड्राइव देखना चाहता है, गूगल ड्राइव नहीं नहीं सर मैं बाद में लेके बाद में देखता हूँ, मैं अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से अपने टाइम के हिसाब से देखना चाहता हूँ, तो पर गूगल ड्राइव में भी क्या चाहिए, एक चीज मालूम है क्या, कंसिस्टेंसी। अब मतलब आज लेक्चर देखोगे, उसके बाद दसवें दिन के बाद वापस लेक्चर चालू करोगे, खत्म खत्म। समझ में आ रहा है मतलब खत्म क्या होएगा, ओके टाटा बाय बाय, वापस वही पढ़ना पड़ेगा रे, कितनी बार रिपीट चीजें पढ़ेगा।
और मैं बकायदा मतलब I am into all theory subjects, मैं आपको बकायदा बोल रहा हूं, यहां पर जो एप्लीकेबिलिटी है वो नेक्स्ट नेक्स्ट स्केल पे है, नेक्स्ट स्केल पे मतलब बहुत नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखना। यानी अगर फेस टू फेस अगर बाई चांस कुछ कारणवश भाई यार आप ऑप्शन ही नहीं है, एग्जाम्पल कुछ बीकॉम की एग्जाम है, बीकॉम की एग्जाम को क्या करोगे आप? नहीं छोड़ सकते हैं, पर छोड़ा तो फिर फील अच्छा नहीं आता ना, ऐसा एक एग्जाम छोड़ना किसी और एग्जाम के लिए डजंट मेक ऐसा फील नहीं देता वर्थ। वैसे बीकॉम बीकॉम है, बीकॉम बीकॉम है भाई, बीकॉम बीकॉम है, okay, but to be very precise अगर एग्जाम रहा पर आपको ये इंश्योर करना कि भाई उसका इमीडिएटली लेक्चर देख लेना चाहिए, वो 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 चीज हो जानी चाहिए। आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन वे में काम करना पड़ेगा एटलीस्ट AUDIT की तरफ। ओके सर, मैं आपको वापस बता रहा हूँ, एटलीस्ट AUDIT की तरफ। AUDIT में अगर आपने वो नहीं किया तो मतलब मालूम है ना, मतलब प्रॉब्लम एक ही आएगी वापस, वो कॉन्सेप्ट का लिंक जो कर रहा हूं मैं वो समझने में दिक्कत आ सकती है मालिक। तो ये पॉइंट आपके लिए रहेगा बैच फॉर्मेट और बैकअप का जो फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा सर ये कौन से ऐप में चलने वाला है, ऐप डिटेल। ऐप डिटेल वैसे आ, आपको जो लिंक दी जाएगी उसके अंदर ऑलरेडी कवर होगा ऐप डिटेल। ओके, जिस ऐप का नाम होगा CA CS Amit TATED. Okay, ये ऐप का नाम रहेगा, ऐप का लिंक आपके ग्रुप में रहेगा, वहां पर आ जाएगा। अब सर ग्रुप कौन सा है, ओके आपको डिस्कस करूंगा, लेकिन वो ग्रुप में सब ऐप के लिंक है, वो लिंक ट्री करके कॉन्सेप्ट है ना जिसमें अभी सारी लिंक आ जाती है, उसके अंदर ही ऐप का लिंक है, वो डाउनलोड करने का, डाउनलोड करने का असिस्टेंस एक वीडियो है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा कैसे डाउनलोड होता है, क्या होता है, वो वीडियो से भी आप डाउनलोड डायरेक्टली कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बहुत ईजी है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। आपको एक सीरियल की मिलती है, सीरियल की डालने का, इंटरनेट से वेरीफाई करता, रजिस्टर कर लेता, क्लोज कर देता और एक्सेस दे देता। और उसे आपको चलाते कैसे है उसका एक छोटा सा क्लिप बनाया हुआ है मैंने, डेढ़ दो मिनट का, मेरे ख्याल से दो मिनट का, दो ढाई मिनट का कुछ है क्लिप, डेढ़ डेढ़ मिनट का नहीं है, ढाई मिनट का क्लिप है। तो आपको यूसेज कैसे करते हैं वो भी मतलब उसमें मालूम पड़ जाएगा। तो ये थोड़ा सा मेरा डिटेल था बैकअप के लिए। ओके, आ, ये बैकअप के लिए और एक लास्ट डिटेल है सर, ऐप का इशू आ गया बाई चांस, कुछ आ रहा है किसी के इसमें कोई इंटर, इंटरनेट से ज्यादा मैं आपको बताऊं, किसी के इसमें ना कोई एंटीवायरस सॉफ्टवेयर रहेगा और एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कभी-कभी कुछ बैक ऐप को कुछ इश्यूज करते हैं या कुछ प्लस माइनस करते हैं, इसमें कुछ इश्यूज आए तो सर हम टेक्निकल टीम को कहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं या टेक्निकल टीम का नंबर क्या होगा? और देखो टेक्निकल टीम के कारण दो, दो रीजन से बता रहा हूं। ओके, अपना थर्टी फर्स्ट जैन हो गया, उसके बाद अपने को शायद एक कॉन्सेप्ट याद नहीं आ रहा है, एक कॉन्सेप्ट मेरे को देखना है, अपन ने फेस टू फेस अटेंड कर लिया, लाइव अटेंड कर लिया, सब समझ में आया, लेकिन हो सकता है एक कॉन्सेप्ट वापस रिकॉल करना पड़े। सब मैराथन वैराथन मैं सब सब कर दूंगा, लेकिन बाई चांस अपने को वापस एक, एक लेक्चर को मेरे को देखना है या एक लेक्चर मिस हो गया और टेक्निकल इश्यूज आए, प्ले नहीं हो रहा है या वो प्ले हो गया, रन टाइम खत्म हो गया दिखा रहा है, ऐसा भी होता है कभी कभी, इट हैपन्स। देखो एक टेक्नोलॉजी है तो टेक्निकल इश्यूज कभी कभी हो, रेगुलर नहीं है मालिक, लेकिन कभी कभी अगर आए तो भाई टेक्निकल हेल्प का नंबर क्या रहेगा, तो ये आप अपने पास नोट करके रख लीजिए, अपने डिटेल में डाल दीजिए। ओके, nine four zero four nine nine four zero four zero, Nine four zero four triple nine four double nine forty forty. Okay, ये पहला नंबर है जो, ये कौन सा हेल्प है? टेक्निकल हेल्प। इधर मत पूछना सर एक क्वेश्चन याद नहीं आ रहा है, इसका क्या करूं। ओके, ये नंबर, अरे भाई ये तो नंबर मेरा नहीं है, ये नंबर कौन सा है? टेक्निकल हेल्प। टेक्निकल हेल्प मतलब समझ आ रहा है, ऐप का इशू आया तो टेक्निकल हेल्प को ध्यान रखना रे भाई। और अगर ये इसमें भी कुछ इशू आया, eight nine eight three seven eight nine eight two nine, ये दो नंबर है। और ये दो नंबर में कभी भी कुछ इशू आया, मां कसम मेरे को मैसेज करो। ओके, अगले फ्रैक्शन ऑफ मिनट्स में सॉल्व नहीं हुआ तो नाम बदल। वैसे ये नौबत ही नहीं आएगी क्योंकि अपने आ, वो अपने शॉर्ट शॉर्ट है ही इसमें, बट पॉइंट ये है कि ये दो टेक्निकल हेल्प है। जब मैं बोल रहा हूं technical help, please make it clear, technical help. इधर आप कोई क्वेरी मत डालना, ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा सर, इसका आंसर दो, क्योंकि उन्होंने कुछ आंसर दे दिया बाई चांस गलती से, नहीं समझा क्या मालिक? उन्होंने नहीं अपना टेक्निकल हेल्प भी अपने जैसा ही रहता, तोड़ मां कसम चलो तोड़ का काम कम करते, क्वेरी पूछी ऐसा ही कुछ आंसर रहेगा, आंसर दे दिया भाई, अगला आइटम। ओके, और मैं बहुत, मैं मतलब मेरा कॉम्बिनेशन है, मैं सीरियस और ह्यूमर, ये दोनों का कॉम्बिनेशन मेरा वर्क होता है। सीरियस मतलब कॉन्सेप्ट पे भी रहता हूँ और बीच बीच में ह्यूमर आता है, तो ह्यूमर का कॉन्टेक्स्ट ह्यूमर के एंगल से समझना, ऐसा मत समझना सर तुमने ऐसा कैसा बोल दिया, माँ कसम इट हर्ट, ऐसा मत कर भाई, कोई हर्ट करने की जरूरत नहीं है, it is only in humour context. मतलब मेरा वो कॉन्टेक्स्ट है रे, कॉन्सेप्ट है वो, और मेरे ख्याल से वो तीन चार लेक्चर में तू समझ में आ जाएगा ये कब ह्यूमर कर रहा है। मतलब नहीं, जोक समझ में आते मेरे, मतलब ऐसा तो जोक नहीं समझ में आते ऐसा नहीं होगा, जोक समझ में आ जाते हैं, जोक बोल रहा है करके हाँ भाई ऐसा है। हाँ, तो टेक्निकल हेल्प में ये ध्यान रखना, टेक्निकल हेल्प रहेगा। ओके सर, आपसे कोऑर्डिनेट करना है या आपसे कांटेक्ट करना है तो ये क्या है? तो भाई साहब ओके, जो मेरा नंबर है वो है nine nine eight seven seven one four zero seven eight, ये मेरा नंबर है, ये मेरा डायरेक्ट नंबर है। ओके, इसमें कोई भी क्वेरी रही तो आप मेरे से ये कर सकते हो और मैं रिस्पॉन्ड करता हूँ। वापस बोल रहा हूँ, कौन सी क्वेरी समझ में आ रही है? Content related. सर आज नींद नहीं आ रही है सर, कोई टेंशन नहीं, मैं उसके अंदर दो चार <laughs> मतलब तुमको बस याद रखना, जब भी मैं कुछ वॉइस मैसेज भेजूं और तुमने कुछ ऐसी क्वेरी भेजी और मैंने वॉइस भेजा तो सबके सामने मत सुनना, नहीं घर वालों के सामने लगा दिया वो भाई समझ में आ रहा है सर आज नींद नहीं आ रही है, सर आज इससे मेरी बात नहीं हुई, मन नहीं आ, मन नहीं कर रहा है सर, सर नहीं मैं इसके भी सॉल्यूशन दे सकता हूं, हाँ <laughs> मैं इसके भी सॉल्यूशन दे सकता हूं, नहीं ऐसा नहीं है, इसके भी सॉल्यूशन है अपने पास, अपन भी मोटिवेशन में अपन भी है भाई, पर अपना मोटिवेशन मतलब एकदम आधा आड़ा टेढ़ा मोटिवेशन है अपना, मतलब एकदम हटके कॉन्सेप्ट है अपना, एकदम सबके जैसा मोटिवेशन नहीं होता अपना, आधा आड़ा टेढ़ा मोटिवेशन है, ओ भाई काम करने का। तो सर कोई भी क्वेरी रही, कोई भी डाउट रहा, ओके, इस पे मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए, ओके, आपको सॉर्ट कर दूंगा मैं at any point of time. और मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये तो एक हो गया व्हाट्सअप, और ये व्हाट्सअप ग्रुप जो आपका बनेगा उसके अंदर मैं रहूंगा ही। तो आप लोगों का इसके साथ में एक व्हाट्सअप ग्रुप बनेगा जो फर्स्ट दिसंबर की बैच वाला रहेगा। तो फर्स्ट दिसंबर की बैच से एक व्हाट्सअप ग्रुप रहेगा, ये अपना रहेगा मई तलक। मई के बाद भी मैं ग्रुप में रहता हूँ, फिर जिसका जिसका मन करे वो ग्रुप से निकल सकता है। समझ में आ रहा है? मन करे, मन करे मतलब अपना पेपर हो गया खत्म, कहानी खत्म, निकलो, कोई टेंशन नहीं है, कहानी खत्म कर दो। फिर फाइनल वाले ग्रुप में ऐड होने का ना रे, फिर एजेंडा अगला ग्रुप रहेगा ना रे। तो सीन ऐसा है। तो व्हाट्सएप ग्रुप है, ओके, जो मतलब मई जून तक वहां पर रहना, क्योंकि क्या होता है व्हाट्सएप ग्रुप पे सबसे ज्यादा कम्युनिकेशन होते हैं मेरे, और Telegram चैनल पे कम्युनिकेशन होता है। Telegram चैनल पे मैं आ, कुछ क्वेरीज होती है भेजता हूँ, कुछ अपडेट रहता है मैं बता देता हूँ, लेकिन WhatsApp group is for the current batch student. तो फिर उससे मुझे क्या समझ में आता है, क्योंकि Telegram में तो अपने पुराने स्टूडेंट भी रहते हैं, मिक्स मैच रहता है। प्रॉब्लम ये होती है कि कभी कभी फिर आइडेंटिफाई नहीं होता वो स्टूडेंट कौन सा है, फिर मैंने क्या कौन से बैच में क्या बताया होगा। अभी एग्जांपल पुराना बैच का कोई स्टूडेंट आया और उसने कुछ क्वेरी पूछी, अब मेरा रिलेटेड मेरे को पता है कि उसका पिछला वाला सिलेबस था तो उसका आंसर कौन सा देना है, लेकिन आपके बैच का स्टूडेंट आया तो अपना रिलेटेड आंसर वो नहीं रहेगा। तो इसीलिए व्हाट्सएप ग्रुप में आप रहोगे, व्हाट्सएप ग्रुप में क्वेरी पूछते रहो, कोई टेंशन नहीं है। और मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब क्वेरी के लिए अपन बहुत ज्यादा ये है, उत्तीर्ण, उत्तीर्ण नहीं, उत्तीर्ण नहीं, क्या बोलते हैं उसको, हिंदी वर्ड नहीं आ रहा, मैं भूल गया, क्यूरियस, क्यूरियस मतलब हाँ क्यूरियस, मैं बहुत एकदम तोड़ सपोर्टिव है अपन सपोर्ट में, ओके। यानी आपको अगर Telegram चैनल पे भी देखोगे रात को दो दो बजे भी मेरे वॉइस नोट मिल जाएंगे, ओके, ये ऐसा रहेगा। पर एग्जामिनेशन के टाइम पे, रोज नहीं, मैं रोज रात को दो बजे मैसेज करके देखा, देखता हूं मैं तातेड़ बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है, रुक भेजा, और अगले दिन सुबह सर आंसर ही नहीं आया आपका, ओके। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ओके, यहां पर यहां पर जो मैं हाईलाइट कर रहा हूं ना, प्लीज इस पे जब करो रिस्पॉन्ड तो थोड़ा सा क्वेरी है ना, क्वेरी पूछने के बाद है ना, ओके, उसको रुकना, क्वेरी डाला, उसके नीचे प्लीज रिस्पॉन्ड, उसके नीचे क्वेश्चन मार्क, उसके sir where are you, sir please, okay, ये समझ में समझ में आया क्या? मतलब वो अरे थोड़ा टाइम तो दो, क्योंकि ऐसा हो सकता है अभी मैं क्लास में हूं, अभी आपने कुछ क्वेश्चन पूछा होगा, अभी क्लास चल रही है मेरी, क्लास चलते वक्त, पर आपका सॉर्ट आउट हो जाएगा डेफिनेटली, एक आध दो दिन, मतलब एक टैट तो दो टर्न अराउंड टाइम। तो जब आप इसको येलो वाले नंबर पे फोन कर रहे हो, ये इधर येलो नहीं दिख रहा, ब्लैक दिख रहा है, काली पोज दी, लेकिन भाई ये ये नंबर पे जब आप फोन कर रहे हो तो आप थोड़ा सा समझ में आ रहा है ना, आप क्वेरी डाल दो, हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्ड हो जाएगा। क्वेरी डाल दो, हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्ड हो जाएगा। अगर मैं आगे पीछे भी रिस्पॉन्ड करने वाला रहूंगा तो मैं वैसे भी डाल दूंगा कि अभी टाइम थोड़ा सा अटका हुआ मेरा, दो तीन दिन के बाद मैं आपको रिस्पॉन्ड कर देता हूँ, what ever response कर दूंगा मैं, ओके। ये हो गया अपने लिए, आ, ये पॉइंट पे आ, ये रहेगा।
यहां तक आपके मेन क्वेरीज है। ओके, और एक दो पॉइंट डेमो लेक्चर्स यूट्यूब पे रहेंगे सर। कितने लेक्चर्स रहेंगे? अप्रोक्सीमेटली 50 में से आपको 6 से 7 लेक्चर्स आपको यूट्यूब पे मिल जाते हैं। 6 से 7 मतलब वो ट्रांजिशन पीरियड फॉर ऐप। तो पहले 5 लेक्चर्स कंफर्म यूट्यूब पे है ही है, छठा और सातवां लेक्चर्स भी आपका यूट्यूब पे आ जाता है because of transition period of app. तो पहले 7 लेक्चर्स अपने कहां तक मिलेंगे? यूट्यूब में। हो सकता है कि बीच में एक आध दो लेक्चर भी यूट्यूब पे ले ले, इट डिपेंड्स, अभी वो मूड पे निर्भर होता है। तो यूजुअली 50 में से 7-8 लेक्चर्स अपने यूट्यूब पे रह जाते हैं, बाकी अपने लेक्चर्स ऐप पे चलेंगे, जो CA CS AMIT TATED। और वो जो ऐप रहेगा मेरे ख्याल से सबको मालूम होना चाहिए, वो जूम जैसा इंटरेक्टिव ऐप रहता है, मतलब यहाँ पर है जो क्वेरी रहती है वैसे पॉइंट, वो टैब वैब आ जाएगा कल, जिसमें अपने को कुछ कुछ रहा, कुछ डाउट रहा, वहां पर भी अपने को ये रह जाएगा पूछने के लिए, जो भी क्वेरी रहेगी ये पूछो। तो डेमो लेक्चर्स आपके यूट्यूब पे रहेंगे, पहले 8 लेक्चर्स, ये लॉजिक ध्यान रखना। अ, अ, अभी ये 2-3 पंचायती कर रहा हूं जिसमें मैं स्क्रीन पे नहीं लिख रहा हूं। क्या सर अपने मैराथन लेक्चर्स वगैरह होते हैं? आंसर इज यस। तो आपको मैंने कितनी बुक्स बताई थी, एक बार मैं आपको रिकॉल करवा दूं। बुक्स कौन सी कौन सी थी? 5 मैं जो देने वाला हूं। पहली कौन सी? 3 वॉल्यूम थियरी, एक क्वेश्चन बैंक जो होगा वो ब्लैंक होगा जिसको अपन फिल करेंगे, वो वाला लॉजिक। और पांचवा रहेगा टीआरबी। ये टीआरबी मिलने के बाद ओके अपना चालू होगा मैराथन्स। ओके, जैसे ही आपका फरवरी खत्म होता है, फरवरी सॉरी जनवरी खत्म होता है, बैच खत्म होती है, फरवरी महीना और मार्च महीना इज ए मुहूर्त महीना फॉर मैराथन्स। तो मैराथन अगर आप देखोगे तो आपको सुबह एक एग्जांपल एक सुबह चालू हो जाता है 8 बजे और उसके बाद शाम के 5-6 बजे तक अपन सब खत्म कर लेते हैं। तो जो टीआरबी मैंने आपको बताया था, तोड़ रिवीजन बुक, वो किस पर्पस के लिए काम आती है? मैराथन्स। वो आप रिप्लेसमेंट नहीं समझोगे हाँ मालिक। तोड़ revision book is only for marathon. Sir marathon का फायदा क्या होएगा? मैराथन करना चाहिए कैसे, क्या रहेगा? पहले बैच करने की, बैच के बाद ओके अगर आपने रिवीजन चालू कर ली रिवीजन करिए, और रिवीजन नहीं किया मैराथन करिए, मैराथन के बाद रिवीजन चालू करिए। But marathon is not a replacement of lectures. अगर आपके दिमाग में आएगा कि नहीं नहीं भाई यार मैंने ये लेक्चर नहीं देखा, इसको मैं मैराथन से ही कवर कर लेता हूं, मेरे ख्याल से आप गड़बड़ करोगे, क्योंकि मैराथन में I will be more speed up, I will be more precise, okay, I will not be elaborating the content, concept समझाते जाऊंगा, लेकिन एग्जांपल्स एंड अदर थिंग्स में प्रॉब्लम्स आ जाएगी। आप देखना आज, आज आपको समझ, आज के एजेंडा में आपको समझ में ही आ जाएगा एग्जांपल्स क्या मैटर करते हैं। तो भाई साहब ओके मैराथन का कॉन्सेप्ट, तो मैराथन का कॉन्सेप्ट बता दिया। ओके सर क्या टेस्ट सीरीज रहेगी? टेस्ट सीरीज का कॉन्सेप्ट आपका रहेगा, एक शेड्यूल प्रशांत सर से मिलके मैंने बनाया हुआ है। ओके वो प्रशांत सर उसमें फिट कर रहे हैं अभी वो उसके इसमें, तो आपको चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। Okay chapter wise test series का कॉन्टेक्स्ट है।
आठ टेस्ट सीरीज है टोटल हमारे इसमें। ओके, इसके प्रशांत सर के इसमें आपने फेस टू फेस बैच में ओके जो रहेगा वो चेक करके मिल जाएगा आपको। ओके, और लाइव स्ट्रीमिंग और गूगल ड्राइव वाले बैच में टेस्ट पेपर अपलोड कर दिए जाएंगे, क्वेश्चन बैंक अपलोड कर दिए जाएंगे और उसको आप फिल कर देना, कुछ डाउट रहा तो आप पूछ लेना, आंसर शीट के साथ में अपलोड कर दिया जाएगा। लेकिन फेस टू फेस है, उनकी जो टेस्ट होगी वो टेस्ट आपकी इधर कंडक्ट की जाएगी और कंडक्ट करके वो चेक करके आपको मिल जाएगा। पर ये मतलब प्रशांत सर पीएस एकेडमी जो अपनी टीम है वो टीम ये सपोर्ट करती है पूरा टेस्ट सीरीज का। तो अपने पास टोटल आठ टेस्ट रहेगी, जिसके अंदर छह टेस्ट होगी जो चैप्टर वाइज रहेगी और दो टेस्ट होगी वो आपकी कंप्लीट सिलेबस की हो जाएगी। ओके, अब ये ये मोटा मोटी अपने ये सारे स्ट्रक्चर अपने डिस्कशन में डाले हैं। ओके, अब बिफोर गोइंग ऑन अहेड, मतलब मेरे ख्याल से मोटा मोटी आपका ये कॉन्सेप्ट रहा और आपके आफ्टर बैच सपोर्ट में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। ओके, कि आपको पूरा सपोर्ट, कंटिन्यूस सपोर्ट रहेगा। एक ये जो यूट्यूब का लिंक है उसके नीचे भी लिंक ट्री डाली हुई है, जिसके अंदर आपको Telegram चैनल का लिंक ऑलरेडी है। ओके, एक C A C A C A C S Amit Tated channel है Telegram का, आप CA AMIT TATED सर्च मारोगे तो आपको मिल जाएगा Telegram पे। वहां पर लॉ AUDIT एस एम, ये एक ग्रुप मैंने कंबाइन बनाया हुआ है Telegram का, उसके अंदर ही सब सपोर्ट मिल जाता है, अंदर भी है। सर मैं अगर व्हाट्सएप ग्रुप में हूं तो Telegram में रहने की जरूरत है क्या? ओके, देखो Telegram is overall, WhatsApp will be more specific niche. Niche मतलब सिर्फ आप AUDIT के लिए, मतलब ये रह गए हंड्रेड परसेंट जो इधर रहेगा वो उधर भी मिलते जाएगा, उधर रहेगा वो इधर भी रहेगा, क्योंकि आपका रिलेवेंट ग्रुप रहेगा आपके बैच में, तो आपको सब उधर रहेगा। तो सर अगर व्हाट्सएप ग्रुप में रहा, क्या मुझे Telegram में ज्वाइन होने की जरूरत है क्या? WhatsApp group is more precisely for batch, Telegram is overall. तो Telegram में आप कनेक्टेड रहना, Telegram में आपको डिटेल और overall detail, generalise detail, marathon के डिटेल्स, बाकी सब कंबाइंड डिटेल्स वहां पर मिलते जाएंगे। ओके, लेक्चर जो अपलोड हो रहे हैं आज, लाइव स्ट्रीमिंग हो रहे हैं, ये हो रहे हैं विनोद रेड्डी चैनल पे, यानी विनोद रेड्डी सर का जो चैनल है उसी के यूट्यूब चैनल पे ये अपलोड हो रहे हैं। और एक चैनल है तेरा कोर्स मेरा गाइडेंस करके, ओके, जहां पर हम आ, सारे backup lectures and other things upload भी करते हैं, यूट्यूब चैनल है। तो ये दो यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करके रख सकते हो। आपको धीरे धीरे ये सारी लिंक शेयर कर दूंगा। बस मेरा एजेंडा ये है कि अपने लिए सारा का स्ट्रक्चर, ये कॉन्सेप्ट आ जाता मालिक। हाँ, अब थोड़ा सा जिक्र AUDIT की तरफ बढ़ते हैं, बट बेसिकली इसके अलावा और कोई बैच के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है आपको किसी को? कोई भी बैच के रिलेटेड कुछ क्वेरी वगैरह? पक्का? ऑनलाइन पढ़ लोग कुछ रहा तो आप बताइए, बट नेवरदलेस मेरे ख्याल से क्लियर है मालिक। बस आपको एक ही चीज करनी है, वो डिसिप्लिन वाइज आना है। AUDIT में अगर मिस हो गया ना, मैं आपको पहले ही, मैं, मैं आज, आज ही मैंने आपको बता दिया कि अगर आपका मिस हो गया या लाइव स्ट्रीमिंग आपने नहीं देखा या बैकअप, मतलब देखो एक हाथ दो लेक्चर ठीक है, उन्नीस बीस हुआ, आगे पीछे कर सकते हो आप, लेकिन अगर वो दो तीन लेक्चर हो गए ना आपके, तो आपका बहुत बड़ा कंटेंट मिस हो जाएगा। ओके, अपन स्टार्ट करेंगे इलेवन फिफ्टीन को लेक्चर, सवा ग्यारह बजे लेक्चर चालू होगा, सवा ग्यारह से लेकर सवा एक तक रहेगा या डेढ़ बजे तक रहेगा कॉन्सेप्ट में।
खाना खाओगे, खाना ठूसोगे, एक्चुअली खाओगे नहीं, ओके, क्योंकि अपने तो बहुत जन्मों का हिसाब बाकी है खाने पे। तो खाना ठूसने के बाद एक घंटा है, तो खाना ठूसने का समय रहेगा अप्रोक्सीमेटली आधा घंटा, पंद्रह एक मिनट थोड़ा सा इधर उधर बॉडी को ऐसा वैसा टहलने के लिए रहेगा, और उसके बाद पंद्रह मिनट थोड़ा सा शॉर्ट नैप जिसको लेना रहा। ओके, नहीं एक घंटा क्यों दिया फिर, एक घंटा क्यों चाहिए खाने के, खाने के लिए तो फटाफट पंद्रह बीस मिनट में काम हो जाता। ओके, एक घंटा आपको समझ में आया क्यों है? तो बस वो जैसे ही आ जाओ आप, आप फ्रेश आओ। अब अगर एक्टिव रहे तो ठीक है, नहीं भी रहे तो मेरे को एक्टिव करवाना है। तो कॉन्सेप्ट वाइज आपके सारे दिन में जब अपन सवा ग्यारह बजे चालू करेंगे, सवा ग्यारह बजे अपना मेन टाइम रहेगा कॉन्सेप्ट के लिए। ओके, सवा ग्यारह से लेकर डेढ़ बजे तक अपन तोड़ कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, सारी चीजें कवर करेंगे, सारा चीज का स्ट्रक्चर देखेंगे। और सेकेंड हाफ में ओके अपन टोटल तीन काम करेंगे। जो अपन ने फर्स्ट हाफ में पढ़ा वो उसको लिखना, ओके, ठीक रिवाइज करना। देखो स्टार्टिंग में रिवीजन में टाइम नहीं जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग का आप समझ लो पंद्रह दिन में तो अपना कंटेंट होते जाएगा, लेकिन आप फोर्टियथ लेक्चर के बाद आपका जो सेकंड हाफ बनेगा वो बहुत बेहतरीन बनेगा, क्योंकि वो क्यूमुलेटिव रिवीजन जब होगा, क्यूमुलेटिव रिवीजन बहुत बड़ा कंटेंट बनते जाएगा। तो सेकंड पॉइंट होगा क्यूमुलेटिव रिवीजन। और थर्ड पॉइंट, ओके, कोई एक आध दिन स्किप, मतलब जिस दिन चैप्टर खत्म हो जाता है वो चैप्टर के बाद वो सिर्फ एक घंटा अपन चार्ट में डालेंगे। कौन सा चार्ट? वो पूरा चैप्टर का चार्ट। तो सेकेंड हाफ आप रिवीजन, ये फॉर्मेट। इन शॉर्ट सर मेरा बैच होने के बाद घर पे जाके पढ़ना है क्या? ओके, आंसर इज नो, क्योंकि इसमें मेरे को टाइम अवेलेबल मिल रहा है। अगर टाइम नहीं मिलता, सपोज दो घंटे की बैच होती, ढाई घंटे की बैच होती, तो शायद मेरे को ये बोलना पड़ता आपको घर पे जाके भाई पढ़ो। लेकिन अभी अपने पास वो बफर अवेलेबल है, अपने पास टाइम अवेलेबल है, तो आपका कॉन्टेक्स्ट ऐसा है कि सर मैंने अभी घर पे जाके कुछ करना है क्या? इनिशियली तो कुछ नहीं, लेकिन एक बार कंटेंट हुआ तो अगर किसी को रिकॉल नहीं हो रहा होगा ना, कुछ रिकॉल होता है ना रिवाइज करते वक्त, तो थोड़ा सा एडिशनल मेहनत करनी पड़ सकती है। बाकी अदर देन दैट मेरे को नहीं लगता कुछ करने की जरूरत है। तो फर्स्ट हाफ में मैं जब पढ़ा रहा हूं, मैं कुछ कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, उस टाइम पे मुझे कुछ लिखना है क्या? मुझे मतलब आपको कुछ लिखना है क्या? अगर वो आप लिखना चाहते हो, मालूम है ना वो आ, मैं कुछ पंचायती लिखते रहता, नोट्स में रहता, मैं कुछ भी कुछ आ, मतलब एग्जाम्पल वाइज कुछ लिखता, अगर आपको लिखना है तो आप उसके लिए एक अलग से नोटबुक रख सकते हो, जिसको मिक्स मत करना मेरे साथ। ओके, ये पॉइंट आप ध्यान रखिए। यानी कंटेंट समझ रहे हैं अपन, डिस्कशन कर रहे हैं, मैं लिखा रहा हूं, ठीक है ना सर, मेरे को लिखना है, तो आप उसकी सेपरेट नोटबुक रखिए, जो आप अपने एंगल से, हाँ भाई सर ने क्लास में क्या समझाया, कॉन्सेप्ट कुछ समझाया, और जो मेरे को पूरा लिखाना है वो आप सेकंड हाफ में वो कवर कर ही लेते हो। तो सेकंड हाफ में अपना कवरेज विद लिखने का काम हो जाता। लिखने के प्रोसेस में मतलब, और मैं आपको बता रहा हूं, अपनी नोट्स वैसे ही कॉन्साइज प्रिसाइज है, आपको जो बुक मिल जाएगी, टेक्स्ट बुक मिल जाएगी, वो कॉन्साइज प्रिसाइज बहुत अच्छे से बनाई है, उसके ऊपर पूरा टाइम स्ट्रक्चर वाइज डाल के बनाया हुआ है मालिक। मतलब वो ऐसा एडॉक नहीं है। कभी कभी क्या होता है, कोई बुक बन जाती है मेरे बिना टाइम के, और कुछ स्ट्रक्चर वाइज है, इसके अंदर पूरा स्ट्रक्चर वाइज टाइम लेके बनाया हुआ है, नोटबुक, टेक्स्ट बुक जो है, और अपन जो लिखेंगे वो एकदम समराइज वर्जन से बहुत अच्छे से स्ट्रक्चर रखेंगे। ये दोनों हो गया, बहुत बहुत बेस हो गया, बहुत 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 एक्स्ट्रॉर्डनरी हो गया। इससे ज्यादा आपको और कुछ करने की जरूरत भी नहीं है। सर मुझे कोई मॉड्यूल रिफर करने की जरूरत है? नहीं। सिर्फ अपने को क्या करना पड़ेगा मालूम है क्या? फरवरी में आने के बाद या मार्च में आने के बाद आरटीपी जाएंगे ना आपके, आरटीपी पता है आपको, रिवीजन टेस्ट पेपर, उस टाइम पे अपने को देखना पड़ेगा। उसके अलावा आपको एडिशनल कुछ करने की जरूरत नहीं है। RTPs, MTPs, MTP mock test paper आएंगे, ये दो करना है। इन दो के अगर वीडियोस देखने तो यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे, मतलब मे, मेरे वाले वीडियोस रहते हैं वो यूट्यूब पे अपलोड हो जाता है। तो अगर नहीं मिल रहा लिंक विंक पूछ लेने का, ग्रुप में अपन रहेंगे, ग्रुप में आप पूछ लेना, उस टाइम पे आपको अपडेट हो जाएंगे। <clears throat> AUDIT, अभी बात करते हैं सब्जेक्ट की, सब्जेक्ट के ऊपर अपन चर्चा करते हैं। Before going on audit, audit करना मतलब किसी के हिसाब से क्या क्या आइडिया है? वैसे अभी हाल फिलहाल दूसरा माइक नहीं है, दूसरा माइक आने के बाद अपने और अच्छे से डिस्कशन कर लेंगे, लेकिन मोटा मोटी मैं थोड़ा सा रिपीट करूंगा। ओके, जो आप बोल रहे हो थोड़ा सा रिपीट होगा ताकि वो ऑनलाइन वाले सुन सके। AUDIT मतलब क्या, स्ट्रक्चर वाइज। तो आपके हिसाब से क्या लगता है AUDIT मतलब क्या? क्या मतलब AUDIT क्या करने का? Rechecking of books of accounts. यानी इनका कहना है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स को वापस रीचेक करना है, यानी कहीं ना कहीं किसी ने चेक कर लिया होगा और इसको रीचेक करना है, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ है। एक पॉइंट, एक पॉइंट है, आंसर ऐसा है, rechecking of books of accounts. और कुछ? यस मालिक। Scrutiny of companies financial data, scrutiny करना। ओके, रीचेकिंग और स्क्रूटिनी में डिफरेंस क्या है कुछ? रीचेकिंग और स्क्रूटिनी, रीचेक करना, स्क्रूटिनी करना, दोनों में डिफरेंस के दोनों सेम वर्ड है? जनरलाइज पूछ रहा हूं, आप टेंशन मत लीजिए। और याद रखिए, मैं पहले एक बार बिफोर गोइंग अहेड मेरे दो तीन चीजें मैं बताना भूल गया। मेरा अप्रोच पूरा इंटरेक्टिव है, मेरे को आप जितना इंटरेक्शन करोगे उतना अपना आउटपुट ज्यादा आएगा। और मेरा पढ़ाने का स्टाइल ही वैसा है। ओके, पेपर नहीं है मेरा, चालू होता ना, बड़बड़ करते बैठता ना, मैं लिखते रहता, खत्म। मेरा ऐसा नहीं होता, मेरा इंटरेक्टिव होता है, मेरा इंटरेक्शन होता है। आपको जो आंसर आता है बोलिए, और आपने गलत भी बोला तो कोई टेंशन नहीं है, और गलत ही बोलिए एक्चुअली, सही बोला तो मैं मेरी फिर मेरी जरूरत किधर पड़ती, तो गलत बोलोगे तो मेरे को मजा आएगा ना, फिर मैं अपनी ओ मैं बताया देख, समझ रहा है, तो गलत हुआ तो फिर अपना मजा आता है, वो एक अलग बात है, पर इंटरेक्टिव है पहला चीज। दूसरी, मेरी लैंग्वेज में स्लैंग है यार। स्लैंग मतलब अभी चालीस साल मेरे मुंबई में निकल गए मेरे लाइफ के, तो चालीस साल मुंबई में अपनी लैंग्वेज ही अलग रहती रे, मुंबई की थोड़ी लैंग्वेज अलग रहती। ओके, कभी कभी किसी को ये थोड़ी सी एब्यूसिव लैंग्वेज लगती है, मतलब अगर मैं आ, कभी अगर मैं मुंबई के पंटर लोग को बात करूं और मैं हैदराबाद जाता हूं या मैं एकदम अलग अलग जगह जाता हूँ या नॉर्थ साइड का भी गया, इंदौर विंदौर ऐसे बैच लेने के लिए, उधर की कहानी बहुत अलग होती है। हैदराबाद गया ना, अरे बच्चे बच्चे एकदम अलग रहते हैं और उनके लिए लैंग्वेज बहुत एकदम खतरनाक होती है। बोले सर कैसे बात कर रहे हैं, वो ऐसे नहीं बात करते, वो नॉर्मल बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूं ऐसा। तो अपनी लैंग्वेज है ना थोड़ी सी स्लैंग है मालिक, तो स्लैंग है, एब्यूसिव नहीं है, मैं गाली नहीं देता मतलब आपके सामने, मतलब मैं टेक्निकली बता रहा हूँ, मतलब गाली निकलती है नहीं निकलती ऐसा थोड़ा है, पर अपन क्लास में अपन बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं। हाँ मतलब मैं, हाँ मतलब अपन कुछ ऐसे क्यूट वगैरह ऐसा बोल सकते हैं, अपन देखेंगे वो शब्दों का क्या प्रयोग करने का है, पर लॉजिक ऐसा है कि गाली वाली निकलना पॉइंट नहीं है, लेकिन स्लैंग है। स्लैंग मतलब क्या सर? ओके, कभी बोलते वक्त मैं क्या रे, तू रे, कैसा रे, क्या बोल रहा रे, क्या कर रहा रे, चो में, मतलब ऐसा, ओके, तोड़, माँ कसम, झंप्या, कुछ ऐसे ऐसे कभी वर्डिंग्स निकल जाते हैं। तो आप ऐसा मत समझ के साला ये आदमी बेइज्जती कर रहा है। अरे नहीं, कसम से, मतलब मैं बहुत इज्जत देता हूं, मैं बहुत इज्जत देता हूं आदमी, मतलब as a human being I give a lot of respect to everyone, everyone I am telling. मतलब ऐसा नहीं है भाई जिसके पास जो मेरे सामने स्टैंड होता है उसके मैं, मैं सबकी इज्जत करता हूं, बस इतना है कि भाई मेरे बोलने का तरीका ही ऐसा है। अभी क्या कर सकते हैं, बचपन ऐसा निकला है यार, बचपन ऐसा निकला, जवानी भी गई, बुढ़ापे के नजदीक पहुंच रहे, तो अभी क्या मतलब क्या चेंज करेगा अभी बुढ़ापा नहीं, मतलब ठीक है, समझ रहे हो ना तुम मेरा, समझ रहे हो, मतलब ऐसा बुढ़ापे का टाइम आया नहीं है मेरा। अरे कितना तीन चार साल का तो बेटा है मेरा, हाँ तो क्या मतलब क्या है, जवानी तो है अभी, अभी चार साल का तो बेटा है मेरा। अरे सच्ची में बोल रहा हूँ, तुम लोग देख रहे हो मेरे को ऐसा है, अरे सच्ची में I am having a kid of four year man, Aditya, ऐसा है। तो क्या मतलब मेरा एज क्या तुमसे और कितना, एक दस एक साल, दस बारह साल का गैप समझ लेते हैं अपन, इससे ज्यादा, इससे ज्यादा तो मेरे को नहीं लगता है कि अपना गैप होना चाहिए। दस बारह पंद्रह साल, पंद्रह साल नहीं, पंद्रह साल बहुत ज्यादा हो जाएगा, दस बारह साल, बारह तेरह साल, तो यानी अपन दोस्त है, मैं ये बोल रहा हूं। तो अगर दोस्त ने कुछ बोल दिया तो बुरा नहीं लगाने का। दोस्त मुंबई का है, दोस्त की लैंग्वेज स्लैंग है, दोस्त ऐसे ही बड़बड़ बड़बड़ किया है, तो अपन भी नया लैंग्वेज सीखेंगे ना। बस जो सीख चुके हैं गुड इनफ, जो नहीं सीखे वो सीखने वाले, जो नया लैंग्वेज सीखेंगे भाई, नया लैंग्वेज सीखोगे आप, नया लैंग्वेज है, बस याद रखने का, ये लैंग्वेज घर पे बात नहीं करने का, नहीं तो घर वाले पहले बाहर, बाहर निकाल बोले ए भाई कहां पड़ गए है, तो तो मालिक, तो मालिक याद रखना। तो पहला पॉइंट मैं आप, मतलब ये पॉइंट इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ऐसा हो सकता है ऑनलाइन में कोई सुनता हो कभी या ऐसा हो तो उनको ऐसा लगे कि मैं एब्यूसिव, मतलब मोर एब्यूसिव हूँ। नहीं यार, मुंबई का लैंग्वेज है कुछ और। आ, सर आपने चेंज करना चाहिए आपको इसको, मैं प्रोफेशनल बहुत हूँ पर लैंग्वेज का अपन थोड़ा सा ध्यान रखते ही है, okay, but to be very precise, ऐसे लैंग्वेज की वजह से कंटेंट पे इंपैक्ट नहीं आता मेरा, कंटेंट आपको तोड़ मिल जाएगा that for sure, but language है तो आप उसको अदर वे राउंड लीजिए कि भाई यार इसका बोलने का तरीका वैसा है, okay, just that is out of flow. तो आप जब मैं इंटरेक्शन करता हूं आपसे तो प्लीज इंटरेक्शन में आंसर दीजिए, लैंग्वेज को थोड़ा सा ध्यान रखिए, लैंग्वेज कंटेंट मजा भी आता है, ये लैंग्वेज का किसी किसी को बहुत मजा भी आता है क्योंकि किसी के लिए बहुत अलग लैंग्वेज होती है, बट लैंग्वेज ऐसी है। तो मैं आपसे कुछ पूछता हूँ, पूछते रह रहा हूँ, इंटरेक्शन कर रहा हूँ, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिए मालिक। जैसे एग्जाम्पल एक बोला रीचेकिंग हो गया, एक हो गया स्क्रूटिनी, क्या ये दो शब्दों में आपको डिफरेंस लग रहा है क्या सेम लग रहा है?
डिफरेंस है रीचेकिंग और स्क्रूटिनी, डिफरेंस है कि नहीं है? डिफरेंस है। तो कौन, मतलब क्या क्या डिफरेंस होगा ऐसे कुछ आइडिया? अच्छा, कौन बहुत रिजिड होगा, रीचेकिंग या स्क्रूटिनी? स्क्रूटिनी। अच्छा, स्क्रूटिनी करने किसके पास ज्यादा पावर होगी, कौन से वाले बंदे के पास, रीचेकिंग वाले के पास या वाले? अच्छा ओके, तोड़ दो दरवाजा, दया, समझा गया, याद आ गया, तोड़ दो दरवाजा। ये पावर किसके पास होगी? तोड़ दो दरवाजा, दे नहीं रहा है, रीचेकिंग वाले के पास या स्क्रूटिनी के पास? स्क्रूटिनी। ओके, क्या आपको लगता है अपने पास ये पावर है, तोड़ दो दरवाजा? ये ये अपने को धीरे धीरे समझना पड़ेगा। एक scrutiny is a task of investigator, scrutiny is a task of investigator. We are not investigator, we don't have that powers. Investigator is basically like inspector. Inspector आता है, इन्वेस्टिगेटर आता है, ओके, आप मना करते हो, आप बोलते हो नहीं घुसना नहीं घर में, वो बोलता है मेरे पास क्या है, वारंट, और घुस जाता है। ओके, आप नहीं कुछ एक्सेस भी नहीं दोगे, आप कुछ भी नहीं दोगे, दरवाजा नहीं खोलोगे, वो तोड़ देगा, तोड़ दो दरवाजा। लेकिन सीए वैसा नहीं कर सकता, सीए के पास कोई वारंट नहीं रह सकता। अगर क्लाइंट मना करता है बुक्स देने से, सीए कुछ नहीं कर सकता। मैं AUDIT करने गया, ओके, बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्या AUDIT करेंगे अपन उस पर बात नहीं कर रहे अभी, पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स चाहिए मुझे, मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट चाहिए, मुझे अरे कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्लाइंट मना कर रहा, कुछ नहीं, आप कुछ नहीं कर सकते, मैं कुछ नहीं कर सकता। We are not investigator, we are auditor, हम इंस्पेक्टर्स नहीं हैं हमारे पास, क्योंकि बहुत बहुत बड़ा डिफरेंस है, अपन देखेंगे दो चार दिन में, लेकिन लॉजिकली मैं आपको समझा रहा हूं। तो अपन स्क्रूटिनी वाले एरिया में अपन नहीं है, तो स्क्रूटिनी अपन बाजू में रखते हैं, स्क्रूटिनी अपन नहीं है। क्यों नहीं है स्क्रूटिनी? क्योंकि अपने पास कौन से पावर नहीं है? इन्वेस्टिगेटर। अपन इन्वेस्टिगेटर है या ऑडिटर है? सर इन्वेस्टिगेटर और ऑडिटर में डिफरेंस क्या होता है? ओके, इन्वेस्टिगेटर ऑडिटर में बस मैं आपको एक अभी के लिए एजेंडा समझ देता। इन्वेस्टिगेटर ना एक कुछ प्री कन्विंस नोशन से आगे बढ़ता है कि हाँ भाई इसने फ्रॉड किया हुआ है, ये कमीना है, ओके भाई इस, इसने किया, इसको ढूंढना, इसको पकड़ के जेल में डालना है। इन्वेस्टिगेशन वैसे बढ़ता है, ऑडिटर वैसे नहीं है। ऑडिटर ऐसा नहीं बोलता कि क्लाइंट खतरनाक है, क्लाइंट कमीना है, नहीं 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 भाई, क्लाइंट अच्छा है, क्लाइंट ने सब अच्छे से काम किया होगा, हमको खाली क्या करना है, चेक करना है क्या उसने काम बरोबर किया है या नहीं। ठीक है, तो नेवरदलेस पहला वर्ड अपन हटाते हैं स्क्रूटिनी, तो स्क्रूटिनी वाला कॉन्सेप्ट हट जाता। तो अभी आइए वापस एक पॉइंट पे, और इसके अलावा और कुछ शब्द मेरे ख्याल से समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो स्क्रूटिनी अपन कर रहे हैं या नहीं कर रहे? क्यों नहीं कर सकते? क्या अपने पास स्क्रूटिनी के पावर्स है? नहीं है मालिक, बात खत्म। स्क्रूटिनी के पावर्स नहीं है। इज दैट पॉइंट क्लियर? ठीक है, एम आई क्लियर? पक्का? तो अपन क्या कर रहे हैं फिर? चेकिंग। चेकिंग करना मतलब क्या करना फिर? वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन मतलब कुछ कुछ एग्जांपल दीजिए मुझे, तो मैं एग्जांपल को लेके आगे बढ़ता हूं। आप बोलोगे सर आप ही एग्जांपल, आप ही तो एग्जांपल देने वाले हो। मैं तो देने वाला नहीं, मैं बाद में देने वाला, पहले एक बार AUDIT के एंगल से।
क्लीन रिपोर्ट, क्वालिफाइड रिपोर्ट, या आउटपुट दे रहे हो आप, मतलब ये अपन, अपन क्या करने वाले हैं, अपन एक रिपोर्ट, AUDIT रिपोर्ट देने वाले हैं, यानी अपन एक ऑडिटर है, एक AUDIT रिपोर्ट देने वाले हैं। ऑडिटर है, क्या देने वाले हैं? AUDIT. ठीक है, देखते हैं इसके ऊपर थोड़ी सी चर्चा बाद में करते हैं, पहले थोड़ा सा और कोई डिस्कशन। यस, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का एप्लीकेशन बरोबर किया है कि नहीं? बढ़िया बढ़िया। अच्छा, ओके, एज ए सीए अपन एज्यूम करते हैं अपन ऑडिटर है, बाकी कंपनी में मतलब क्या नहीं करेंगे, क्या करेंगे उसके ऊपर चिंता नहीं करते। क्लाइंट है अपने, ये क्लाइंट है, ओके, क्लाइंट मैन्युफैक्चरिंग क्लाइंट, आपको जो करना है कर लो, ट्रे-, ट्रेडर है, मैन्युफैक्चरिंग है, मैं मैन्युफैक्चरिंग पकड़ रहा हूं, इनकी एक फैक्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग क्लाइंट है, इनकी फैक्ट्री होगी, मशीनरीज होगी, सब कुछ होगी। क्या इनकी बैलेंस शीट पीएनएल बनेगी? तो मेरे को बताओ, क्या बैलेंस शीट पीएनएल में क्या इन्होंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड यूज किया होगा? ओके, अब मेरा क्वेश्चन है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन लगाएगा? अ, अ, अच्छा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में फैक्ट्री में लीफो यूज करना या फीफो यूज करना, ये कौन डिसाइड करेगा? अपना क्लाइंट या ऑडिटर? क्लाइंट बताएगा या ऑडिटर बताएगा? क्लाइंट बताएगा, क्योंकि अकाउंटिंग पॉलिसी कौन डिसाइड करेगा? क्लाइंट। अब क्लाइंट की अकाउंटिंग पॉलिसी किसके हिसाब से होनी चाहिए? क्लाइंट की अकाउंटिंग पॉलिसी किसके हिसाब से होनी चाहिए? Accounting standard. ऑडिटर को फिर क्या करना है, क्या चेक करना है? तो समझ में आ रहा है? बेसिक समझ में आ रहा है? यानी उसको यह चेक करना है कि क्लाइंट ने जो पॉलिसी लगाई है वो पॉलिसी किसके हिसाब से? यस, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोल रहे हो, हाँ, it can be Ind AS also, can it be Ind AS, can it be accounting standard? अच्छा मेरे को बताओ, क्या आपको डेफिनेशन कुछ याद है क्या? होल्डिंग सब्सिडरी लॉ में आपने पढ़ा होगा होल्डिंग सब्सिडरी, क्या रिलेशनशिप है? होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी कौन सी होती है? होल्डिंग पर कंपनी एक ऐसी कंपनी होती है जिसने सब्सिडरी में मोर देन 51%, 50% के ऊपर, 50% के ऊपर, 51% नहीं, 50% के ऊपर शेयर होल्डिंग किया होगा, या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का कंट्रोल, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का कंट्रोल छोड़ दो, पर शेयर होल्डिंग एवरीबॉडी, ठीक है। क्या आपने एक ऐसा पढ़ा कि एक होल्डिंग कंपनी को एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ते हैं? What is consolidated financial statement? Combined financial statement, जिसको एक छोटा सा एग्जांपल स्क्रीन पे देखो एक बार बेटा, एक एच लिमिटेड है और एक एस लिमिटेड है, क्या नाम है इन दोनों के मतलब में? एच मतलब कौन, एस मतलब कौन? एवरीबॉडी, ठीक है। अब मेरे को बताओ सब्सिडरी कितनी बैलेंस शीट बनाएगा? सब्सिडरी कितनी बैलेंस शीट बनाएगा? एक, जिसका नाम क्या रहेगा? S limited. ओके, होल्डिंग कितनी बैलेंस शीट बनाएगा? दो, एक का नाम रहेगा एच लिमिटेड और एक का नाम रहेगा सीएफएस। सीएफएस में क्या रहेगा? एच प्लस एवरीबॉडी, क्या सबको यह पता है? ठीक है, ओके। अब ये एज्यूम करो होल्डिंग कंपनी जर्मनी में है, किधर है? रशिया। मां कसम पहले दिन रशिया चले गए यार। होल्डिंग कंपनी नहीं, रशिया के स्टैंडर्ड्स मुझे नहीं पता, आई एम नॉट अवेयर, मतलब स्टैंडर्ड मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। हाँ, तो मैं जर्मनी में थोड़ा सा जर्मनी, क्योंकि जर्मनी के स्टैंडर्ड्स अपने को पता है, तो जर्मनी है, जर्मनी की होल्डिंग कंपनी है, अपन जर्मनी लेते हैं, जर्मनी, ठीक है, जर्मनी, जर्मनी, रशिया को बाद में लेंगे, ठीक है। अपन बिजनेस बढ़ाएंगे, बहुत फैला हुआ बिजनेस है अपना, और अपना ऑडिटर तो चाहिए ही है, तो ऑडिट करेंगे भी। तो होल्डिंग कंपनी किधर है? जर्मनी। सब्सिडरी कंपनी है इंडिया में, इंडिया। अब क्वेश्चन है, सब्सिडरी कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसका बनाएगी? एस का बनाएगी खुद का? एवरीबॉडी? ओके। अब ये मेरे को बताओ, एस का जो सब्सिडरी कंपनी एस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगी, ये किसके हिसाब से बनाएगी? मतलब कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होगा इनका? इंडियस, इंडेस होगा या एएस होगा या जर्मन के कुछ होंगे? ओके, तुमको समझ में आया प्रॉब्लम किधर आई? ठीक है, तो पहला एक एजेंडा ये समझो, ओके, और ये टेक्निकली अभी अपन ऑडिट में घुस रहे हैं, तुम वो लॉ या अकाउंट्स में मत रहो, अपन ऑडिट में घुस रहे हैं। ऑडिट में मैं स्ट्रक्चर वाइज कुछ समझा रहा हूं। अभी सब्सिडरी के लिए दिक्कत यह है कि सब्सिडरी को इंडिया में भी तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट देने हैं। इंडिया में किसको देना है? आरओसी को और मेंबर्स को। इंडिया के भी तो मेंबर्स है ना, कितने परसेंटेज? 49, एग्जांपल लेते 49 या 45 कुछ परसेंटेज है। आरओसी को देने के लिए तो बनाना ही पड़ेगा ना, और इनकम टैक्स अथॉरिटी वो तो गला पकड़ेगी। तो ये भाई एक, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बनाएगा वो इंडेस के हिसाब से बनाएगा। किसके हिसाब से? मैं इंडेस एज्यूम कर रहा हूं, एएस भी हो सकता है डिपेंडिंग ऑन सिनेरियो। ये और एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगी एस लिमिटेड, जो इंडिया में इश्यू नहीं करेगी, इंडिया में इश्यू नहीं करेगी, ये ये इंडिया में इश्यू नहीं करेगी। एस लिमिटेड की और एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट देंगे, लेकिन किधर इश्यू करेगी ये? ये देगी एच को। यानी एक ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट कितने बने इनके? दो। ये एक बना जो इंडिया के लिए बना, किसके हिसाब से बना ये? इंडेस। और दूसरा बना वो इसके, इस, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसको इश्यू किए जाएंगे? एच को। पर एच को क्या के लिए? It is not from members point of view, it is only from CFS. अब मेरे को बताओ, ओके, एच जो फॉलो करता होगा, ओके, एच जो फॉलो करता होगा वो होगा जर्मन गैप। अरे हाँ या ना सर? वैसे जर्मन कुत्तों के बारे में सुना होगा, मालूम है ना, जर्मन शेफर्ड। अरे भाई बहुत बड़ा तोड़, बहुत तगड़ा, मतलब है ना, देखा है कि नहीं? नहीं देखा है, देखा है, देखा है। मुलाकात हुई है क्या कभी? मुलाकात हुई रहेगी तो खतरनाक है, जहां काटने का छोड़ दे, उसके सामने जाने की फटती है बे। कभी कभी तो ऐसा लगता है वो वुल्फ है। वुल्फ मालूम है ना, हाँ, ओ, <laughs> आ गया वुल्फ अंदर आ गया भाई। कभी कभी अपने को लगता है भाई ऐसा सिनारियो वो वो का कंटेक्स्ट है, पर ये जर्मन शेफर्ड का तो अपने इसमें अच्छा है, अपने इसमें शेर भी आएगा अभी थोड़ी देर बाद। पर अब सीन ऐसा है, इसके जर्मन गैप से बना है और इसको जब सीएफएस बनाना है, किसको सीएफएस बनाना है? एच को। उसको सीएफएस जो बनाना है वो जर्मन के हिसाब से बनाना है। तो जब उसको एस को ऐड करना होगा ना, तो एस के भी किसमें होने चाहिए? जर्मन गैप। तो अब मेरे को बताओ, ओके, इनके फाइनेंशियल स्टेट एस के कितने फाइनेंशियल स्टेटमेंट होने? दो। एक किसको देगा? एक किसको देगा? एक किसको देगा? किसको देगा? आरओसी और कौन? शेयर होल्डर्स, मेंबर्स। मेंबर्स में एच भी आ रहा है, मेंबर्स में तो एच भी आ रहा है और बाकी भी आ रहा है ना, वो सबको इशू करेगा। एक एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसा एस, हाँ, और एक एस फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा वो, जो सिर्फ किसको देगा? और एच के मेंबर को नहीं, खाली किसको? एच को, ताकि वो किसमें ऐड कर सके? सीएफएस। अब मेरे को पता है इसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है कि जर्मन गैप है? जर्मन गैप, यानी इसके पास जो मशीनरी होगी, एस के पास जो मशीनरी होगी, ओके, उसका जो डेप्रिसिएशन होगा, वो जो ये वाला हाईलाइटिंग कलर है, ये हाईलाइटिंग कलर है, इसमें जो अपना इंडियन स्टैंडर्ड बोल रहा है उसके हिसाब से डेप्रिसिएशन होगा। नहीं समझा? इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से अगर डेप्रिसिएशन बोला हुआ एसएलएम लेना है और एसएलएम बोला हुआ है बीस टक्का, तो जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है, जो काला दिख रहा है तुम्हें, मैंने येलो किया है, पर वो प्रोजेक्टर की वजह से काला हो गया है, वो इधर से वायर से जाते जाते टाइम लग गया, सॉरी मैं पांच जोक था, I am I am sorry, बहुत ये था, I know, but ठीक है। पर ये ऐसे, ये काला जो दिख रहा है, हाईलाइटेड दिख रहा है आपको, ये प्रॉब्लम क्या मालूम है क्या? इसमें ना डेप्रिसिएशन ट्वेंटी परसेंट दिया है और एसएलएम दिया है। क्यों? क्योंकि अपना इंडेस में लिखा है जो एस बिजनेस कर रही है उसको डेप्रिसिएशन एसएलएम देना है, क्योंकि इसकी पांच साल की वैल्यू है, पांच साल ही रहती है मशीनरी, उसके बाद पांच साल के बाद स्क्रैप करना पड़ता है। मशीनरी की वैल्यू पांच साल के ऊपर नहीं है। आत्मा क्लियर समझा क्या? लेकिन जर्मन गैप में ये बोलते मशीनरी कौन सी भी होने दो, ओनली फाइव परसेंट डेप्रिसिएशन। एग्जाम्पल बोल रहा हूं, जर्मन गैप में है ऐसा, मशीनरी कैसी भी होने दो, किसकी भी लाइफ साइकिल कोई भी होने दो, हम कितना देंगे? पांच टका। एक बिजनेस मॉडल में है वैसा। अब मेरे को बताओ इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो कितना देंगे? ये फाइनेंशियल में कितने कितना देंगे? ये पिंक जो मैंने किया है कितना देंगे मालिक? एवरीबॉडी समझ में आया? तो अब दो अलग अलग फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो ऑडिटर को क्या चेक करना होगा? क्योंकि अपन ऑडिटर चेक करने के ऊपर बात कर रहे हैं ना, अपन ऑडिटर का, ऑडिटर को चेक करना होगा। मेरे को बताओ, अब अपन ऑडिटर की तरफ आ रहे हैं, मैंने आपको एग्जांपल समझा दिया है, अब ऑडिटर की तरफ आ रहे हैं। तो मेरे को बताओ, अगर आप ऑडिटर एस के हो, एच के ऑडिटर छोड़ दो आप, एच के ऑडिटर होना भी बहुत मुश्किल है। क्यों? आपको जर्मनी में जाना पड़ेगा। ओके, अपन इंडिया में है ना, तो अपने ऑडिट, अपने पास कौन सा ऑडिट मिलेगा? एस का, एच का नहीं मिलेगा। तो एस के कितने फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऑडिट मिलेंगे अपने को? एक ही मिलेगा, दो मिल सकते हैं, दो काम मिलेंगे। दो काम, कौन से दो काम है?
पहला एक मिलेगा इंडेस वाला और एक कौन सा मिलेगा? जर्मन गैप वाला। चिंता मत करिए, सब तोड़ समझ में आएगा, बट लॉजिक समझ, लॉजिक बैठाते जाइए, एग्जांपल को बैठाते जाइए, समझ में आएगा मालिक ये? तो यानी इंडियन सीए को एस लिमिटेड के बारे में कितने काम मिल रहे हैं? दो। और अगर इसको आप थोड़ा सा रिवर्स कर दो, एच इंडिया में लेके आओ, एस बाहर की लेके आओ, अपना वरी खत्म ही है। क्योंकि एच अगर इंडिया में है, बाहर दुनिया में कौन सा भी स्टैंडर्ड चल रहा होगा उसको कौन सा बनाना पड़ेगा? इंडेस नहीं तो एस। तो आपको तो वरीसम है ही नहीं ना, आपका वरी किधर आया? जब सब्सिडरी को कुछ ऐसे बनाना पड़ा। आपका एग्जांपल समझे क्या एवरीबडी? तो मेरे को बताओ, ओके, आप जब एस लिमिटेड का येलो वाला चेक करोगे, चेकिंग करोगे, आप येलो वाली चेकिंग करोगे तो आप क्या चेकिंग करोगे? आप क्या चेकिंग करोगे? इंडेस चेकिंग करोगे। इंडेस चेकिंग करोगे मतलब मैंने एग्जांपल दिया उसको बताओ ना, मतलब क्या चेकिंग करोगे? क्या इन्होंने डिप्रिसिएशन कितना बीस टक्का दिया है क्या? समझ में कुछ आया? बेसिक एग्जांपल से आ रहे हैं। और अगर आप पिंक वाले के ऑडिटर हो तो फाइव परसेंट का डेप्रिसिएशन। कुछ समझ में आया? ये काम बेसिक स्टार्टिंग, स्टार्टिंग डिस्कशन है। ये होता है चेकिंग, ठीक है। चेकिंग मतलब चेकिंग क्या कर रहे हैं अपन? चेकिंग क्या कर रहे हैं? चेकिंग क्या कर रहे हैं अपन? ये मेरे हाथ में कुछ तो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये मेरे हाथ में क्या है? इसको किससे कंपेयर कर रहे हैं? किसके साथ? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। किसके साथ? अब मेरे को बताओ एस के पास कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है? एक मत बोलो, दो है, दो अलग अलग तरह के थे ना। एक कौन सा था? इंडेस, और एक कौन सा था? German GAAP. Everybody clear? Audit में हम कभी भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शब्द यूज नहीं करते। नहीं नहीं, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग अपन काम करेंगे, उपयोग में लाएँगे। कंपेयर किसके साथ करना है? कंपेयर किसके साथ करना है? मेरा पहला पॉइंट है, इसको हमने क्या बोला? ये दोनों मिलके क्या बने? ओके सर, अच्छा बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में लिखा था ना मशीनरी, बैलेंस शीट होता है, पीएनएल होता है, नोट्स होते हैं, कैश फ्लो होता है, चेंजेस इन इक्विटी होता है। ये पाँच चीजें होती है। कितनी चीजें? क्या होता है ये पाँच चीजें मिलके? Financial statement. तो जब भी मैं ऑडिट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूज करूँ, जब भी मैं ऑडिट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूज करूँ, आपके दिमाग में कितनी चीजें आनी चाहिए? पाँच। कौन सी कौन सी? Balance sheet, PNL, cash flow, notes and changes in equity if any. Changes in equity if any. Is that point clear? नहीं, आवाज नहीं आ रहा मेरे को। मेरे को बताओ फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसके साथ मैच होने चाहिए? किसके साथ मैच होने चाहिए? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के साथ। अपन कभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं बोलते, इसीलिए इसको वर्ड यूज किया जाता है, क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कुछ भी हो सकता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया हो सकता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जर्मन गैप हो सकता है, अरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रशिया का गैप हो सकता है।
अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कोई दूसरा और एक यूएस गैप हो सकता है, यूके गैप हो सकता है यार। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोला मैं, ऑडिटिंग नहीं। अपन कौन से बोले? अकाउंटिंग। इसलिए हम शब्दों का प्रयोग थोड़ा सा सेंसिटिवली करते हैं, क्योंकि आपको AUDIT तो कुछ भी मिल सकता है। आपको पिंक वाला AUDIT मिला तो आप थोड़ा बोलोगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपेयर करो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से। अभी हर जगह थोड़ा लिखेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट जर्मन गैप से कंपेयर करो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूके गैप से कंपेयर करो। इसलिए हम शब्द यूज करेंगे। ओके, पहला वर्ड तो आपके दिमाग में सबको बैठ गया, एफएस। एफएस का full form financial statement. Everybody clear? Okay, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपन कंपेयर करते हैं एएफआरएफ से। अभी आप, मैं वापस बोल रहा हूं, जब मैंने आपको पहले, पहले डिस्कस कर लिया, सवा ग्यारह से सवा एक के लेक्चर में अगर आपको कुछ लिखना रहा आप उसके नोट्स सेपरेट रखिए। दोपहर के बाद के लेक्चर में मैं इसका स्ट्रक्चर वाइज सब लिखाने वाला हूं, पर किसी को हैबिट रहती ना वो मेरे साथ इंटरेक्ट करके साथ साथ में लिखने की, तो आप रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको दो एक छोटी नोटबुक बना दीजिए ना, क्या फर्क पड़ रहा है। ओके, ये सेपरेट नोट बना लीजिए, उसके मतलब एक आधा आधा बुक कर दीजिए, आपके ऊपर है, लेकिन कॉन्सेप्ट में ध्यान देते जाइए। ओके, मैंने वर्ड क्या लिखा है स्क्रीन पे बताइए मेरे को। Circle A F R F. Examination में शॉर्ट फॉर्म यूज नहीं करने का मालिक, समझ में आया? क्योंकि अगर शॉर्ट फॉर्म यूज किया गया, क्योंकि उसको मालूम नहीं पड़ रहा है क्या, क्या तू क्या बोलना चाह रहा है। ये शॉर्ट फॉर्म अपन यूज कर रहे हैं ताकि हम लिखने में टाइम इधर क्लास में बचाते हैं, लेकिन एग्जाम में लिखते वक्त अपनी हैबिट क्या होनी चाहिए? Full form. एएफआरएफ का फुल फॉर्म होता है कान खुले, कान खुले, एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। मुझे शब्द चाहिए वापस, एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, मुझे वापस चाहिए एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। पहले बात करते हैं ये दो शब्द, ये दो शब्द क्या है? फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। सीए फाइनल में आपको छह पेपर मिलने वाले हैं। सीए फाइनल में कितने पेपर मिलने वाले हैं? छह। इंटर में कितने पेपर दे रहे हो आप? छह। सीए फाइनल में छह पेपर है, जिसमें से पहला पेपर का नाम क्या है? FR, financial reporting. Financial reporting मतलब अकाउंट्स, एप्लीकेबल अकाउंट्स फ्रेमवर्क। बस अकाउंट्स की जगह शब्द क्या यूज किया इन्होंने? Financial reporting, because that is financial reporting. Applicable financial reporting framework. Applicable, S को कौन सा एप्लीकेबल था? अगर एस इंडिया में रिपोर्ट देने वाला है, India applicable financial reporting framework, उसको फ्रेमवर्क कौन सा एप्लीकेबल है? इंडिया। लेकिन वो जर्मनी को देने वाला है, जर्मन गैप। पर अपन जर्मन गैप, इंड एएस, एएस नहीं बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे? Applicable financial reporting framework. आत्मा क्लियर? एवरीबॉडी ऑनलाइन पढ़ लोग सबको समझ में आ रहा है भाई? Applicable financial reporting framework. One second, one second, one second, one second. Applicable reporting framework. Last time, last time. Applicable financial reporting framework. जब मैं बोल रहा हूं एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क मतलब स्टैंडर्ड्स।
ये दिमाग में डाल देने का मतलब क्या है बेटा? स्टैंडर्ड कौन से कौन से हो सकते हैं? इंड एएस हो सकता है, एएस हो सकता है, क्या जर्मन गैप हो सकता है? यस। क्या यूके गैप हो सकता है? और कैसे एप्लीकेबल होता है मैंने समझा दिया एग्जांपल वाइज। पॉलिश करेंगे, लॉजिक करते जा रहा है ना मालिक, ठीक है भाई। तो मेरे को बताओ क्या एज ए ऑडिटर को आपको क्या चेक करना है? ओके, और पहले रॉ डेफिनेशन में हुई नहीं मैं, आज और कल के लेक्चर में आप रॉ डेफिनेशन में जाइए मत। आपको अगर थियरी तोड़ नहीं की नाम बदल लेना, लेकिन पहले दो लेक्चर सिर्फ आप हर समझते जाइए, सारे स्टैंडर्ड को कॉन्सेप्ट समझिए, पूरा कॉन्सेप्ट बेस रेडी करिए। और पूरा कॉन्सेप्ट बेस रेडी हुआ ना, बहुत तोड़ तोड़ सारी चीजें, मतलब मेरे को बहुत स्ट्रक्चर वाइज तोड़ बैठ जाएगा आपके दिमाग में। तो अगर मैंने आपको बोला ऑडिट करना, मतलब अभी आपके दिमाग में क्या आया, मतलब क्या चेक करना? पहले हाथ में क्या लेने का, ये क्या लेने का, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और इसको किसके साथ दिखने का, एएफआरएफ। एएफआरएफ का फुल फॉर्म पक्का समझ में आया एवरीबॉडी? तो पहला टास्क अपने को इतना समझ में आया कि भाई ऑडिट करना मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट उठाना है मुझे, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या चेक करना है, एएफआरएफ। दो शब्दों को झेपा, ठीक है। मैं वापस बोल रहा हूं, ऑडिट का फॉर्मल डेफिनेशन बाद में देखते हैं, अपन पहले स्ट्रक्चर बिठा जा रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब मेरा क्वेश्चन है, अगर एएफआरएफ के हिसाब से एफएस नहीं बने तो क्या? एएफआरएफ के हिसाब से एफएस नहीं बने तो क्या? अच्छा उल्टा जाता हूं, वापस जाता हूं। क्या एएफआरएफ के हिसाब से एफएस बनने चाहिए? Everybody agree on this tune? ठीक है, मेरा क्वेश्चन है इसके हिसाब से नहीं बने मतलब क्या? एक आंसर आया फ्रॉड, फ्रॉड बोला, एक फ्रॉड बोला। क्या हमेशा फ्रॉड ही हो सकता है? क्या एरर भी हो सकता है? दो चांस हो सकते हैं, दो चीज क्या हो सकती है, फ्रॉड और error. What is meaning of fraud और error? What is the difference between fraud और एरर? एक मैंने जानबूझकर किया होगा और एक गलती से हुआ। गलती से और जानबूझकर में डिफरेंस क्या है? गलती से हुआ, गलती से हुआ भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, एरर, मां कसम किया मैंने, जो उखड़ना उखाड़ ले। क्या रहता? फ्रॉड। फ्रॉड और एरर में डिफरेंशिएट कैसे करोगे रे? इंटेंशनल, कितना अच्छा शब्द है इंटेंशनल। कैसे समझेगा आपको इंटेंशनल है? अगर मैंने ये बॉटल अभी एक्सपर्ट में से ढापी, मैंने अपने बैग में डाली, ठीक है, अब मैं पानी पी रहा था, पानी पीते पीते ये हुआ। ओके, नाउ एक्सपर्ट एकेडमी में कंट्रोल है। ओके, एज्यूम करते हैं एक्सपर्ट एकेडमी ओनर कौन? विनोद सर, सुशील सर। अरे विनोद सर लेते हैं अभी एक बार, विनोद सर ने कंट्रोल डाला, बोला जो भी फैकल्टी बाहर जाएगा उसकी बैग चेक करके जानी चाहिए। अब बैग चेक की, काका ने बैग चेक की और काका को मिला बॉटल। ओ माय गॉड, मुझे नहीं मालूम पड़ा कैसे आया।
कैसे आया? ये क्या था? ये एरर है, लेकिन मैंने जानबूझकर डाला था। प्रॉब्लम यही है। ओके, प्रूव करना पड़ेगा। अब प्रूव करने के लिए क्या आपको इन्वेस्टिगेटर के स्किल होने चाहिए? पर थोड़ी देर पहले मैंने क्या बताया था, आधे घंटे पहले, तुम इधर फ्रॉड ढूँढने नहीं आए हो तो अपनी हीरोगिरी मत करो। अगर आपको कुछ गड़बड़ मिल रही है तो गड़बड़ के दो कारण हो सकते हैं। कौन से दो कारण? या तो फ्रॉड हो सकता है, जो भी हुआ आप कोशिश करिए। इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आएगी मालूम है? देखो एरर हुआ ना, अगर एरर है तो वो एक में एक में गलती हुई, ठीक है, प्रॉब्लम नहीं है, आपको कोई टेंशन नहीं है। आपको क्यों पता करना पड़ता है फ्रॉड और एरर पता है? क्योंकि अगर ये फ्रॉड है, ऐसा हो सकता है दूसरी चीजों में भी हो जो आपको दिखे ना। आपको ये इसीलिए हमको वो पता करना चाहिए कि फ्रॉड है या एरर है। लेकिन to be very precise, coming back on the point, okay, क्या ये दोनों मैच होने चाहिए मालिक? लेकिन अगर ये मैच नहीं रहे तो ये मैच नहीं होने का कारण क्या बोलते हैं अपन? फ्रॉड और एरर। ठीक है, ये कारण दिया आपने, लेकिन इसको हम टर्मिनोलॉजी में चेंज करते हैं। अगर ये नहीं मैच होता है, हम बोलते हैं एफएसआर मिसस्टेटेड। एफएसआर मिसस्टेटमेंट बोल रहे हैं हम लोग वर्ड, लेकिन इसको बोलते हैं मिसस्टेटेड। क्या बोलते हैं? तो मेरे को बताओ, financial statement should be misstated और शुड बी फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट? सोच समझ के बताइए, financial statement should be free from misstatement और शुड बी मिसस्टेटेड? थोड़ा सा सोच के बताइए, सोच के बताइए। मिसस्टेटेड होना चाहिए कि फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट होना चाहिए? पक्का? अब मेरा सवाल फिर रिवर्स आ रहा है वापस, मैं वापस बोल रहा हूं, घूम के इसी चीज में घूम रहा हूं मैं अभी तक। पहले इस चीज का कंट्रोल ले लो। मेरा क्वेश्चन है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट कब फ्री ऑफ फ्रॉम मिसस्टेटमेंट होंगे? AUDIT AUDIT मत लाओ बीच में, AUDIT को बाद में घुसेड़ेंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप कब बोलेंगे ये financial statement is free from misstatement? Free है, फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट है जब वो किसके हिसाब से होंगे? एएफआरएस। समझ में आया? तो अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एएफआरएस सेम है, क्या बोलते हैं अपन? ऑडिटर बोलता है फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट। ऑडिटर बोलता है भाई मैं खुश हो गया, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं मेरा opinion okay, clean report, unmodified, unqualified, मेरे से कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर विश्वास रख सकते हो शेयर होल्डर, ये लोग अच्छे हैं। समझ में आया? लेकिन अगर इधर झोल मिला, झोल मतलब एग्जांपल बताओ, अब मेरे को बताओ, अच्छा मिसस्टेटेड बताओ अभी, मिसस्टेटेड मतलब क्या होगा? मिसस्टेटेड मतलब क्या होगा बेटा? मतलब एफएस और क्या मैच नहीं हो रहा, यानी एग्जांपल एएफआरएम में लिखा है लिफो होना चाहिए, एफएस में तुमने क्या किया होगा? फीफो, या एफएस में एएफआरएम में कुछ परसेंटेज दिया होगा, आपने कुछ अलग लिया होगा, इसका मतलब ये क्या है? मिसस्टेटेड। Everybody agree? मिसस्टेटमेंट का कारण दो चीज, ह्यूमन एरर मत बोलिए खाली, पर दो चीज क्या है? एरर और फ्रॉड। मिसस्टेटमेंट होने का कारण क्या होगा? एरर और फ्रॉड। समझ में आया? अच्छा मेरे को बताओ, एरर रहा तो एरर रहा, सपोज ये मैडम ओनर है, ये मैडम ओनर है, ये मैडम ओनर है भाई, इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैंने चेक किया और मुझे मालूम पड़ा भाई इधर झोल है, ओके इधर ऐसा होना चाहिए था, इन्होंने इतना किया, ये गलत है। मेरे को बताओ, ओके ये मिसस्टेटमेंट है कि नहीं है? मैं जाके किसको बताऊंगा? पहले क्या शेयर होल्डर को, दुनिया को बताऊंगा? नहीं, पहले तो मैं क्लाइंट को बताऊंगा। मैं क्लाइंट देख लो भाई ये गलत है। अब क्लाइंट बोला ओहो गलती हो गई, रेक्टिफाई किया, रेक्टिफाई, रेक्टिफाई, रेक्टिफाई कर लिया। अब मेरे को बताओ, ओके क्या ये अभी ये मैच हो रहे हैं आपके? थोड़ा थॉट प्रोसेस लगाओ एवरीबॉडी। ओके अगर ये एरर रहा, अगर ये एरर हुआ तो इतना ही एरर होगा, लेकिन अगर ये क्लाइंट ने जानबूझकर किया है, ऐसा हो सकता है कि दूसरे किसी चीज में भी चांस हो सकता है ना मालिक, इसी के ऊपर तो अपने को काम करना है, ऐसा ना हो। अपने को किस पे ध्यान, मैं वापस बोल रहा हूं, देखो तुम इधर है ना फ्रॉड ढूंढने नहीं आए हो ना, मैं फ्रॉड ढूंढने आया हूं, हम ऑडिटर है, हम इन्वेस्टिगेटर नहीं है, मैं आपको पहले से बता रहा हूं, हम ऑडिटर है, हम इन्वेस्टिगेटर, अपन प्रीवियस में फ्रॉड है ऐसा ढूंढना ही नहीं है। अपने को अगर मिसस्टेटमेंट मिला, मिसस्टेटमेंट का कारण तो ढूंढना पड़ेगा, और मिसस्टेटमेंट के कितने कारण है? कौन से दो कारण? अच्छा फ्रॉड हुआ तो और भी हो सकता है, और एरर हुआ तो और होने के चांसेस कम रहेंगे, यही पॉइंट है ना मालिक। जो भी रहा, ओके मेरा क्वेश्चन वापस आ जाता है, FS should be free from misstatement. Everybody clear? Due to fraud और एरर। मैंने स्क्रीन पे कुछ स्टेटमेंट लिखा है, मेरे को बताइए स्क्रीन पे स्टेटमेंट क्या लिखा है। ओके मेरे को बताओ, financial statement should be misstatement due to fraud और एरर। ये किसका काम है? ये फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट होना चाहिए, ऑडिटर का काम नहीं है। किसका काम है? क्लाइंट का काम है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन बनाएगा? ऑडिटर बनाता क्या? कौन बनाता? क्लाइंट। ये किसका काम होगा? क्लाइंट का। ये ऑडिटर का काम, ऑडिटर को इसको चेक करना है। काम किसका है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट को फ्री रखना किसका काम है? क्लाइंट का। ऑडिटर का फिर काम क्या है? ये चेक करना। कुछ समझ में आ रहा है एवरीबॉडी? अच्छा चलो पंचायती, मेरे ख्याल से कुछ कीवर्ड्स बैठ गए सबके दिमाग में, ऑनलाइन बैठे लोग दिमाग में बैठ गए कीवर्ड्स। ओके फटाफट मेरे को बताओ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या कितनी चीज आती है उसके अंदर? पांच। नाम, balance sheet, PNL, cash flow, notes, changes in equity. याद आत्मा रहेगा क्लियर? दूसरा एएफआरएफ का full form applicable financial reporting framework. वापस ये word applicable financial reporting framework, applicable financial reporting framework कौन मैच किससे होना चाहिए? Financial statement should match with, financial statement should be matching with, ये दोनों मैच हुए तो फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट। मैच नहीं हुए तो मिसस्टेटमेंट। मिसस्टेटमेंट होने का कारण फ्रॉड और एरर। तो मैं तुम्हें कभी भी शब्द पूछूं ऐसा, मिसस्टेटमेंट डिफाइन करो, मतलब क्या? मिसस्टेटमेंट मतलब क्या? फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसके हिसाब से नहीं है? ओके, अब मैं इसको थोड़ा हिंदी में बोलता हूं, आप बताइए आपको समझा कि नहीं समझा। जैसे होने चाहिए थे वैसे नहीं है, उसको हम बोलते हैं मिसस्टेटमेंट। क्या बोला मैंने? जैसे होने चाहिए थे वैसे नहीं है, उसको हम मिसस्टेटमेंट बोलते हैं। क्या मैं सही हूं? वर्ड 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 वापस बोलूं हिंदी में, what it should be and what it is, English में, मतलब हिंदी में नहीं, इंग्लिश में, what it should be and what it is. अगर ये दोनों सेम है तो what it what it should be and what it is, what it should be, what it is, अगर ये दोनों सेम है तो फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट। आत्मा क्लियर? अगर ये दोनों में डिफरेंस है, what it should be and what it is, ये दोनों अलग अलग है, पक्का, इसको हम क्या बोलते हैं? मिसस्टेटमेंट। क्या बोलते हैं बेटा? भारत माता की जय। समझा मालिक? तो मेरे को बताओ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट चार शब्द लिखा है मैंने अभी तक सिखाया है, financial statement, AFRF, misstatement, error and fraud. Error और फ्रॉड, एरर और फ्रॉड। ओके, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा कौन? क्लाइंट। वर्डिंग मैं चेंज करूंगा बाद में, पर अभी के लिए आप क्लाइंट समझिए। क्लाइंट बनाएगा या ऑडिटर बनाएगा? क्लाइंट बनाएगा पक्का। Okay okay, free from misstatement कौन रखेगा? क्लाइंट ही। कौन ध्यान रखेगा एरर या फ्रॉड ना हो? क्लाइंट। ओके, कौन ध्यान रखेगा भाई एएफआरएफ के साथ मैच हो? क्लाइंट। फिर ऑडिटर करता क्या है? चेक करता है कि क्लाइंट ने वो किया है कि नहीं किया है। समझ में कुछ आया एवरीबॉडी? पक्का? इधर तक मेरे ख्याल से क्लियर मैं समझू? कोई डाउट इधर तक? पक्का? ऑनलाइन पढ़ रहे लोग, कोई डाउट इधर तक? ऑन नो बोल रहा मां कसम। कोई डाउट है ऑनलाइन पढ़ रहे लोग? कुछ इधर तक डाउट है? <clears throat> कोई भी डाउट है बताइए मालिक। तो चार शब्द आपके दिमाग में बैठे, ठीक है। चार शब्दों को अपन पकड़ते हैं, चार शब्दों को लॉजिक बिठाते हैं अपन, चार शब्द अपन ने समझे। अब सवाल उठता है ऑडिटर को करना क्या है? ऑडिटर को करना क्या है? अभी अपन ने बात किया, अभी अपन ने ये सारी चीजें बात की है, ये सब कौन करेगा? ऑडिटर। जहर चाहिए मुझे, जहर, सूर्यवंशम, जहर वाली खीर पी लूं।
हीरा ठाकुर सामने है। <laughs> किसी ने अगर देखा हो ऑनलाइन तो। हाँ, ये काम कौन करने वाला है? पक्का सबको ये समझा? तो फिर ऑडिटर का काम क्या है? चेक करना। चेक करना मतलब क्या? अब इस पे चर्चा करते हैं। चेक करना मतलब क्या? यस, हाँ, क्लाइंट ने बोला फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इतना इतना स्टॉक है, वो इतना इतना है कि नहीं वो वेरीफाई करना वो चार्टेड अकाउंटेंट का काम है। चार्टेड अकाउंटेंट नहीं बोलेंगे अपन वर्ड, ऑडिटर। चार्टेड अकाउंटेंट बहुत सारे रोल प्ले करेगा। आज ब्रेक के बाद, आज के सेशन में अपने पास कंटेंट नहीं है, आज दो दिन अपन ब्रेक के बाद भी अपने कंटेंट में डिस्कशन है, तो लिखने में थोड़ा बहुत डिस्कशन रहेगा। तो मेरे को बताइए, सीए चेक करेगा, सीए मतलब ऑडिटर चेक करेगा। एक ये बोल रहा है भाई यार क्लाइंट ने बोला है भाई यार बैलेंस शीट में क्या लिखा है क्लाइंट ने, दो, दो हजार क्वांटिटी की इन्वेंट्री है, दो हजार क्वांटिटी की इन्वेंट्री है। मैं पंचायती एग्जांपल दे रहा हूं अभी, हाँ ये पंचायती एग्जांपल आज के लेक्चर के बाद इग्नोर करने के, कल मैं डिस्कस करूंगा नए वाले और कॉन्क्रीट जो अपन चालीस फोर्टी फाइव लेक्चर्स तक वही यूज करेंगे, ठीक है। सेम एग्जाम्पल अपन बेस वही रखेंगे। दो हजार की इन्वेंट्री है। अब मेरे को बताओ क्लाइंट ने दो हजार बोला है, क्या ये दो हजार सच्ची में है कि नहीं है, ये चेक करना चाहिए क्या? कौन चेक करेगा? ऑडिटर। ओके, इसके क्लाइंट ने लिखा है ये दो हजार है, लीफो से किया है क्लाइंट ने, लेकिन ये दो हजार रखा किधर है, जाके उधर चेक करो, कौन देखेगा? ऑडिटर। इन्वेस्टमेंट दो करोड़ का लिखा है, ओके, कौन चेक करेगा दो करोड़ का है कि नहीं है? एवरीबडी। तो ऑडिटर का काम ये चेक करना है। अब मेरा क्वेश्चन है, चेक करना मतलब क्या होता है? चेक करना, चेक करना ये जाके उधर जाके चेक करना और आ, मतलब पूरा पूरा चेक करना, सब कुछ चेक करना, बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करना। खाली बुक्स ऑफ बुक्स में जाके चेक कर लेगा तो बुक्स में तो कुछ झोल मार सकते हैं अपन। क्या चेक करना? Store ledger, store ledger check कर लिया, काम खत्म हो जाएगा अपना। क्या ऐसा हो सकता है? आपको ऐसा पॉसिबिलिटी लगता है? सपोज मैं आपका क्लाइंट हूं, आप ऑडिटर हो, आप एज्यूम करो उल्टा करो, आपको ऐसा नहीं लगता? ओके, मेरे को मालूम है तेरे को चोमू कैसे बनाना है, नया नया सीए हुआ है, ओके, मेरे को मालूम है तेरे को एक्सपीरियंस कितना है। अब मैं इधर दो हज़ार है, मेरे को है ना इन्वेंट्री वैल्यू बढ़ानी है, क्या मैं क्लोजिंग स्टॉक पीएनएल में बढ़ा सकता हूँ? पीएनएल मतलब ट्रेडिंग अकाउंट में। अब मेरे को बताओ क्लोजिंग स्टॉक अगर ट्रेडिंग अकाउंट में बढ़ा दिया, क्या मेरा प्रॉफिट बढ़ेगा? अच्छा, बैलेंस शीट पीएनएल सबको समझ में आता है ना रे? नहीं ना भाई, मेरे को डाउट लग रहा। ये एक ट्रेडिंग होता है बेटा, ट्रेडिंग में क्लोजिंग स्टॉक इधर बढ़ता है, ये फिर किधर जाता है? नीचे। नीचे किसमें जाता है? पीएनएल। पीएनएल बढ़ेगा मालिक, मतलब आत्मा, तो पीएनएल का क्या बढ़ेगा? प्रॉफिट। अच्छा देखो क्लोजिंग स्टॉक एक हजार होना चाहिए था, मैंने दो हजार कर दिया। ओके, एक हजार होना चाहिए था, मैंने कितना कर दिया? दो हजार। तो क्या बढ़ गया मेरा प्रॉफिट? कितने से बढ़ा?
एक हजार से एक्स्ट्रा हो गया। कितना आना चाहिए था प्रॉफिट? एक हजार। एज्यूम करो बाकी सब कांस्टेंट रखो, कितना आना चाहिए था प्रॉफिट? कितना आ रहा? हमें को तो बैलेंस शीट में क्या ये दो हजार दिखेगा? कितने से बढ़ गया? एक हजार से। क्या बैलेंस शीट में एसेट साइड में क्लोजिंग स्टॉक भी दो हजार दिखेगा? ओके, अब मेरा क्वेश्चन है, ओके, क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसस्टेटेड है? क्यों मिसस्टेटेड है? कितना होना चाहिए था? एक हजार। कितना हो रहा है? दो हजार। क्या ये मिसस्टेटेड है? परफेक्ट, ये तो समझ में आ गया। अब क्वेश्चन है, मुझे ये कैसे पता चलेगा मिसस्टेटेड है? AUDIT करना है, मैं समझ गया। तो एक आपने क्या बोला? फिजिकल वेरिफिकेशन। फिजिकल वेरिफिकेशन मतलब उधर जाके चेक करना है एक एक यूनिट। अच्छा, थोड़ा टेक्निकली समझना, आपको लगता है दो हजार के दो हजार एक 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 यूनिट निकाल के चेक कर पाऊंगा मैं? Purchase and sales register, आपको लगता है परचेज एंड सेल्स रजिस्टर आपको देने वाला कौन है? क्लाइंट। क्या वो क्लाइंट मॉडिफाई नहीं कर सकता? मैं क्लाइंट हूं, मेरे, मेरे को मालूम है तू आया जो तू यही चेक करने वाला था, दो हजार की जगह मैंने बरोबर यूनिट्स वैसे मैच कर दिया और तेरे को दे दिया ये लेजर ले। मैं तेरे को पूछ रहा हूं, देखो आ, देखो मिसस्टेटमेंट होने के दो कारण, एरर और फ्रॉड। एरर होता तो मैं तो खाली आ, प, देखो एरर रहा पकड़ा जाना बहुत आसान है, फ्रॉड रिया तो पकड़ोगे कैसे? क्योंकि सामने वाला मैनेजमेंट भी, मैनेजमेंट मतलब जो क्लाइंट है वो भी तो बहुत शाना है ना, उसको मालूम है तो देख भाई पिछले बार पकड़ा गया, अगली बार थोड़ा ना पकड़ूंगा, अगली बार तो वो बहुत शाना बना, बहुत अच्छे से करेगा, और उसने बहुत अच्छे से मैनिपुलेट कर दिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अब क्या करेगा? ओके, ये, ये दिक्कत आपको समझ में आ रही है? डेटा कौन दे रहा है तुम्हें? क्लाइंट दे रहा है। ओके, मेरे को बताओ, क्या तुम दो हज़ार, दो हज़ार जाके चेक भी किए? सपोज, सपोज वर्स्ट केस समझ रहा हूं मैं, वर्स्ट केस तुम दो हज़ार चेक कर रहे हो, एक एक चेक कर रहे हो, क्या ऐसा हो सकता है? ओके, आपको एग्जांपल दो हज़ार है, दो हज़ार में से दस नॉर्मल लॉस हो चुके थे, लेकिन तुमको समझा ही नहीं वो नॉर्मल लॉस हो चुके। एग्जाम्पल बताओ, सीमेंट की फैक्ट्री लेते हैं, कौन सी फैक्ट्री बेटा? सीमेंट की फैक्ट्री। सीमेंट की गोनियां, गोनियां पड़ी थी, कितनी गोनियां लिखी इन्होंने? दो हज़ार। मैंने जाके वन टू थ्री सब काउंट किया, दो हज़ार बरोबर मिला, लेकिन वो पीछे ना गोडाउन में लीकेज था, वो लीकेज होके सीमेंट पत्थर बन गया। दो हज़ार में से सौ गोनियां पत्थर बन चुकी थी। क्या वो आनी चाहिए इनमें? नॉर्मल लॉस हो गया ना वो, क्या वो बिकेगा? तो फिर वो तो आना ही नहीं चाहिए था। पर वो मेरे को स्किल, वो कैसे समझेगा मेरे को? क्या मैं हर गोनी खोल खोल के मैं सीमेंट, आ, सीमेंट, आ, सीमेंट है, खोलो सीमेंट है। आप बोलोगे नहीं, नहीं, ठक ठक मार के देखो, मतलब काम धंधा ही छोड़, छोड़, छोड़ ही देते अपन काम धंधा, खाली सीमेंट के साथ खेलते हैं। अब आप प्रॉब्लम समझा आपको? और फिर आप दूसरा बोले आपने परचेस सेल्स चेक करना, ये तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, अपन ओवर ए पीरियड इस चीज को पॉलिश करना है। अब एग्जांपल समझो, अभी दिक्कत क्या आई है? दिक्कत ये आई है कि आपको सारा डेटा देने वाला क्लाइंट है, और क्लाइंट खुद अगर सोफिस्टिकेटेड फ्रॉड किया तो, सोफिस्टिकेटेड मतलब ऐसा फ्रॉड जब पकड़ा ही नहीं जाए भाई। अरे जिसने सिस्टम बनाया है वो सिस्टम को मॉडिफाई करना जानता ना। ओके, अभी अच्छा एग्जांपल लेते हैं, अगर मेरी टीम में एक स्टाफ है, ओके, एक स्टाफ एग्जांपल है, हुली है या प्रेम है, स्टाफ है मेरा, वो फ्रॉड किया और अमित तातेड़ ने फ्रॉड किया, ओनर ने, कौन सा फ्रॉड मुश्किल है पकड़ना?
देखो, अच्छा मेरे को बताओ पहले फ्रॉड और एरर क्या पकड़ना आसान, क्या पकड़ना मुश्किल? क्योंकि फ्रॉड डेलिबरेटली किया जाता है तो बरोबर मैनेज किया जाता है, ठीक है। अब उसमें भी फ्रॉड में भी दो फ्रॉड बता रहा, एक है एम्प्लॉय फ्रॉड और एक है ओनर फ्रॉड। कौन सा फ्रॉड पकड़ना मुश्किल है? अब मेरे को बताओ क्या करोगे? क्या अपने पास इन्वेस्टिगेटर के पावर है? स्टार्ट ही लेक्चर का स्टार्ट ही उससे हुआ, अपने पास तोड़ दो दरवाजा नहीं है। ओके, ये दिक्कत आती है। इसीलिए AUDIT में एक और एक शब्द आप बकायदा बिठा देना तोड़, और ये शब्द को अपन ओवर ए पीरियड और इंप्रोवाइज करेंगे। लेकिन अब इसका मतलब अगर, अगर अच्छा ओपिनियन, अच्छा मेरे को बता, अच्छा वापस एक स्टेटमेंट लेके जाता हूं। FS should be free from, FS should be free from misstatement. और वर्ड इंटरप्रेट इसके अंदर डालते जाएंगे और वर्ड, वर्ड डालते जाएंगे बाद में। अभी के लिए FS should be free from misstatement. Everybody agree? ठीक है, ओके। ये कौन बनाएगा? क्लाइंट। ओके, इसको चेक कौन करेगा? ऑडिटर। ओके, मेरा क्वेश्चन था क्या ऑडिटर को, मतलब अगर ऑडिटर ने चेक किया, आपको समझ में आया चेकिंग कैसी हुई है? ओके, फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसने दिए? क्लाइंट ने। बुक्स किसने दिए? क्लाइंट ने। परचेज इनवॉइस, सेल्स इनवॉइस किसने दिए? रजिस्टर किसने दिए? इन्वेंट्रीज किसने रखी? ओके, ये सब आपने चेक किया, लेकिन अगर क्लाइंट ने कुछ फ्रॉड किया तो दिक्कत तो आ ही सकती है ना। तो आपने पूरी चेकिंग कर भी ली, बहुत तोड़ चेकिंग कर भी ली, तो क्या आप मुझे गारंटी दे सकते हो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ झोल नहीं होगा? गारंटी दे सकते हो क्या? गारंटी जब मैं बोल रहा हूं मतलब हंड्रेड परसेंट, क्या हंड्रेड परसेंट गारंटी लिख के दे सकते हो क्या कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एक रुपए का भी झोल नहीं आएगा? दे सकते हो क्या ऐसे? क्यों नहीं दे सकते? दिक्कत समझिए आपको, दिक्कत यह है कि एविडेंस आपको देने वाला कौन था। अभी इमेजिन करो, एक और एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, एक और एक एग्जांपल पकड़ो, सेल्स का, सेल्स है, सेल्स क्लाइंट बोलता है पांच करोड़ का हुआ, लेकिन कितने का हुआ था मालूम है? सात करोड़। सर दो करोड़ किधर गए? दो करोड़ उड़ गए सर, इनवॉइस फाड़ दिए, इनवॉइस जला दिए, कैश में आया था पैसा, कैश, समझ में आया? गया। और तुमको क्लाइंट बोल रहा है मेरा पांच करोड़ का सेल हुआ है, जबकि कितने का सेल हुआ है? टैक्स कितने पे भरना था? टैक्स कितने पे भर रहे हैं? अब मेरे को बता, तेरे को मालूम कैसे पड़ेगा? करने वाला तो फ्रॉड मैं ही, मैंने ही दो करोड़ उड़ाए। अब बता तू कै-, तू पकड़ेगा कैसे? तेरे को पहले बात क्वेश्चन है, मालूम कैसे पड़ेगा दो करोड़ का फ्रॉड कर चुके बैठा हुआ है अमित? डेफिनेटली ये आइडेंटिफाई कर, स्किल सेट समझ में आ रहा है, पर क्या तेरे को फ्रॉड ढूंढते बैठना है क्या? नहीं, तेरे को तो चेक करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसस्टेटमेंट ना हो। तो ये सब चीजें आनी चाहिए। अच्छा, ये बहुत बहुत बकायदा। अब मेरे को बता, ये सब चेक कर लिया तूने, सेल्स पांच करोड़ देख लिए, इनवॉइस सब चेक कर लिए पांच करोड़ के पूरे चेक किए, पांच करोड़ के पूरे इनवॉइस बरोबर है क्योंकि मैंने वैसे ही रखे हैं। अब मेरे को बता तू क्या बोलेगा? ओके, मेरे को बता इधर क्या करेगा, ओपिनियन क्या देगा? ओपिनियन अपन दो ओपिनियन अभी के लिए जानते हैं, एक है मॉडिफाइड, एक है अनमॉडिफाइड। क्या बोला मैंने?
मॉडिफाइड। ओके, अच्छा ओपिनियन देना मतलब अनमॉडिफाइड, और खराब देना मतलब अच्छा। मैं बोल रहा हूं फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे तुम विश्वास रख सकते हो, मॉडिफाइड है ये, अनमॉडिफाइड। और मैं बोल रहा हूं फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे भरोसा नहीं भाई, तुम देख लो, मॉडिफाइड। ये समझा? अब मेरे को बताओ, ये सब तुमने चेकिंग किया, ओके, चेकिंग करने के बाद तुम कौन सा ओपिनियन दोगे? तुमको लग रहा है सब सही है, अनमॉडिफाइड। ओके, इसका मतलब आप ये बोल रहे हो इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई झोल ही नहीं है। क्या आप हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकते हो? क्यों नहीं दे सकते? समझ में आया आपको? इसी बहुत सारे प्रॉब्लम बताऊंगा, ये तो एक दो प्रॉब्लम दे रहा हूं मैं। ओके, अगले हफ्ते के वेडनेसडे तक आपको इतने प्रॉब्लम समझ आएगा, आपको समझ में आएगा ऑडिटर के लिए बहुत दिक्कत है। It is not so easy to become an auditor. अरे दुनिया के काम एक तरफ, ऑडिटर का काम एक तरफ, और ऑडिटर के ऊपर तो ब्लंडर एकदम भयंकर है, मतलब बहुत, मतलब इट इज नॉट इजी। पैसा है लेकिन वो भाई साहब, ओके, वो ऐसा आसानी से पैसा नहीं आता है। वो ऑडिटर का पैसा मतलब नेक्स्ट स्केल। आप इमेजिन करो अगर इसमें आपने बोला कि भाई यार सब कुछ सही है और बाद में मालूम पड़ता है भाई मैंने AMIT TATED ने दो करोड़ का झोल कर लिया, पब्लिकली न्यूज हो जाती है, फंसेगा कौन? AMIT TATED बाद में। शेयर होल्डर बोलेगा हमने किस पे विश्वास किया था? ऑडिटर। हमने ऑडिटर पे विश्वास किया था, क्या भाई किधर ऑडिटर, ओ ऑडिटर, समझ रहा तू? ठुक गई, ठुक गई, लग गई, ओके गया। अरे भाई कैरियर स्टेक पे आ सकता है अपना भी, अपने को इंस्टीट्यूट निकालेगा, इंस्टीट्यूट भी अपना बहिष्कार करेगा ऐसी चीजों में, इंस्टीट्यूट अपना सपोर्ट नहीं करेगा क्योंकि ये फ्रॉड वाला एलिमेंट आ गया, तेरे को कितना ध्यान रखना पड़ेगा। इसलिए एक, एक ये एलिमेंट ध्यान में रख, हम कभी भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देते हैं। इसलिए और एक शब्द आता है, इसलिए ऑडिट में एक हमेशा वर्ड होता है, ओके, वो होता है एश्योरेंस। क्या वर्ड होता है बेटा? एश्योरेंस। और हम जो एश्योरेंस देते हैं, ओके, दो वर्ड ध्यान रखना अभी के लिए, अभी के लिए, ओके, परसों जब चैप्टर वन है, परसों मतलब मंडे से जब चैप्टर वन चालू करेंगे उसके अंदर और दो तीन वर्ड आएंगे एश्योरेंस के, लेकिन अभी के लिए दिमाग में रख। ओके, एक होता है एब्सोल्यूट एश्योरेंस। कौन सा एश्योरेंस? एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट मतलब हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस, यानी एब्सोल्यूट मतलब गारंटी। ओके, क्या हम एब्सोल्यूट एश्योरेंस दे सकते हैं कि financial statements are free from misstatement? नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? समझ में, कारण समझ में आया क्या? इसके कारण किसने फ्रॉड किए थे? मैनेजमेंट। मैं वापस बोल रहा हूं, देखो आपको ये ऐसा नहीं कि इस पे ब्लाइंडली विश्वास कर लेंगे और काम खत्म करेंगे, ऐसा नहीं है, पर अपने को ध्यान रखना पड़ेगा। ओके, पर कितना भी किया, कितना भी तुमने ध्यान रखा, तुमने हंड्रेड परसेंट लोग लगाए, पूरा काम किया, फिर भी तो मिस होने की संभावना है। इसीलिए हम कभी भी ऑडिट में कौन सा एश्योरेंस नहीं देते, और जो हम एश्योरेंस देते हैं उसका नाम है रीजनेबल एश्योरेंस। क्या बोलते हैं हम लोग? Reasonable assurance. Reasonable assurance, okay, reasonable assurance. Please सुनिए, आराम से जाइए। रीजनेबल एश्योरेंस, दो एश्योरेंस आपके दिमाग में आना चाहिए। कौन से दो एश्योरेंस है? नाम बताइए मेरे को। एब्सोल्यूट एश्योरेंस, रीजनेबल एश्योरेंस। मुझे दो नाम वापस चाहिए।
Absolute assurance and reasonable assurance. सब लोग मेरे साथ है बरोबर? एब्सोल्यूट बोलिए या रीजनेबल बोलिए, दोनों में फर्क क्या होता है? एब्सोल्यूट मतलब हंड्रेड परसेंट, रीजनेबल मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं but near to hundred percent. Sir, what is the reasonable assurance? Reasonable assurance means any level of assurance which is high assurance. Any level of assurance which is high assurance. वापस आता है, reasonable assurance means any level of assurance which is high assurance but not absolute. मुझे वापस चाहिए, वापस चाहिए। Any level which is high level of assurance but not absolute. इसका इंटरप्रिटेशन कैसे करोगे? Any level of assurance which is high but not absolute. मतलब क्या? मतलब हंड्रेड परसेंट तो नहीं है बट नियर टू हंड्रेड परसेंट है। ओके, यानी example, what is the reasonable assurance? 99 can be reasonable assurance, 97 can be reasonable assurance, 90 can be reasonable assurance, 80 can also be reasonable assurance. Sir ये कितना रखना चाहिए? जजमेंट। यही तो डिस्कस कर रहे हैं अपन, यही तो सबसे बड़ा कांड है। बट मेरे को इतना बताओ, एक थोड़ा सा थॉट प्रोसेस लगाओ, मेरे को बताओ, okay sir, what is an assurance? Assurance मतलब क्या बोला मैंने? गारंटी। क्या मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूं? तो मैं क्या एश्योरेंस नहीं दे रहा हूं? तो मैं कौन सा एश्योरेंस दे रहा हूं? तो मतलब मैं क्या बोल रहा हूं एज ए ऑडिटर, अभी मेरे को ऑडिटर के रोल में डालो, मैं ऑडिटर के रोल में हूं, मैं बोलूंगा मैं रीजनेबल एश्योरेंस देता हूं कि financial statements are free from misstatement. मैं क्या एश्योरेंस दे रहा हूं? Financial statement are free from misstatement. कौन सा एश्योरेंस? रीजनेबल या एब्सोल्यूट? रीजनेबल या एब्सोल्यूट? एब्सोल्यूट दे सकता हूं क्या? क्यों नहीं दे सकता? एक, एक रीजन बताओ, एक रीजन। अगर सोफिस्टिकेटेड फ्रॉड हुआ, एविडेंस देने वाला कौन? अगर क्लाइंट ने कुछ एविडेंस छुपा दिया तो क्या करोगे तुम? कुछ समझ में आ रहा है? इसके ऊपर ये मैं बोल रहा हूं पूरा AUDIT इसी के ऊपर निर्भर है। ये बेस तुम रेडी रखो। ओके, वापस आते हैं। मेरे को बताओ, दो एश्योरेंस के नाम दिए मैंने, कौन से दो एश्योरेंस? एब्सोल्यूट एंड रीजनेबल। मुझे वापस चाहिए, वापस चाहिए नाम, absolute and what is absolute assurance? Hundred percent, यानी हंड्रेड परसेंट गारंटी किसमें मिलती है? एब्सोल्यूट में। क्या AUDIT में हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस मिलता है? कौन सा एश्योरेंस होता है? रीजनेबल। अब क्वेश्चन आता है रीजनेबल एश्योरेंस मतलब कितना एश्योरेंस? हंड्रेड नहीं, नियर टू हंड्रेड। अब near to hundred can be eighty also. देख पचास के ऊपर तो नियर टू हंड्रेड ही होएगा ना, तो वो कुछ भी रहे, वो उसके ऊपर चिंता मत करिए, पर आप दिमाग में डालिए ninety five percent reasonable assurance, ninety seven percent, ninety two percent, अपन नाइनटी के ऊपर रखते हैं। सर क्या एट्टी नहीं रख सकते? रख सकते हैं रे, लेकिन फिर एट्टी रखने वाला जो ऑडिटर रहेगा ना, ओके, उसके बाद थोड़ी सी चर्चा है, देखो डिस्कशन पॉइंट आता रहे। अब इमेजिन करो एक ए ऑडिटर है और बी ऑडिटर है, ओके, कौन सा एश्योरेंस देंगे ये लोग, रीजनेबल या एब्सोल्यूट? एग्जांपल परसेंटेज बताओ एक, एक 98% और एक कितना दे रहा है? 90%। अब मेरे को बताओ ये 98% क्या दे रहा है? 98% गारंटी दे रहा है। वर्डिंग अपनी लैंग्वेज में रखते हैं। 98% क्या दे रहा है? क्या गारंटी दे रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज मिसस्टेटेड, क्या फ्री फ्रॉम मिसस्टेटमेंट, यही लॉजिक बोल रहा है ये। कितना परसेंटेज? 98%। समझ में आया? इसका मतलब जो बचा हुआ 2% है वो मतलब क्या है? चांस है, यानी 2% ऐसा चांस है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या हो सकता है? फ्रॉड हो सकता है, या खाली फ्रॉड मत बोलिए, एरर। अरे कितना भी किया तो 100% सीमेंट का चेकिंग कैसे किया तू? वो तो फ्रॉड नहीं था, एरर है, मिस हो गया यार, चांस है यार, चांस है, पर कितना परसेंट चांस है? 2%। ओके, अब मेरे को बता, अगर मैंने बी वाले ने क्या बोला 90%, 90% क्या गारंटी दे रही है? ये financial statement are free from misstatement, यानी 10% चांस है कि मिसस्टेटेड है, एरर होने की संभावना या फ्रॉड होने की। तो मेरे को बताओ कौन से ऑडिटर पे ज्यादा रिलाई करोगे, ए पे या बी पे? कौन सा ऑडिटर बहुत अच्छे से काम किया होगा? दोनों में से कौन सा ऑडिटर ने अच्छे से काम किया होगा? ए ने काम अच्छे से किया या बी ने काम अच्छे से किया? सोच समझ के बताइए। अच्छा मैं वापस लेके जाता हूं, वापस लेके जाता हूं, सुनो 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 सुनो, आराम से सुनो, आराम से सुनो। 100% एश्योरेंस कोई दे सकता है क्या? क्यों नहीं दे सकता? एक रीजन तो बताओ मेरे को, एक रीजन। क्योंकि आपको एविडेंस कौन दे रहा है? मैनेजर। क्लाइंट दे रहा है, तो क्लाइंट ने अगर जानबूझकर एविडेंस छुपा दिया तो उसका कुछ कर सकते हैं क्या अपन? इसीलिए 100 में से तो कुछ तो कम होगा ना, कुछ कम करो। अभी वो कितना कम करना है वो अपने को ऑडिट केस में देखना है, लेकिन मैं आपको दो एग्जांपल दे रहा हूं। एक ऑडिटर ए है जो बोलता है 98% मैं एश्योरेंस देता हूं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में झोल नहीं है, और एक ऑडिटर बी है जो बोलता है 90% मैं एश्योरेंस देता हूं कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट में झोल नहीं है। तो मेरा क्वेश्चन है, ए वाले के केस में कितना परसेंट चांस है कि झोल हो सकता है और बी वाले के केस में कितना परसेंट चांस है झोल हो सकता है? यानी किसके ऊपर रिलाय करना बहुत तोड़ रह सकता है, ए पे रिलाय करे या बी पे? अच्छा, किस पे रिलाय करना बहुत डाउटफुल है? यानी बी क्या बोल रहा है? बी बोल रहा है 90% सही है लेकिन 10% झोल भी हो सकता है। यानी ये शेयर होल्डर बोलेंगे बी के ऊपर रिलाय करना मुश्किल है। क्यों? क्योंकि बी के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसमें चांसेस ऑफ एरर और फ्रॉड ज्यादा है। तो मतलब बी ने काम कम किया, बी ने बरोबर काम नहीं किया। ओके, बी ने काम बरोबर नहीं किया, काम किसने ज्यादा अच्छे से किया? ए ने। क्योंकि ए क्या बोलता है, कितना परसेंटेज खाली एरर होने की संभावना है? 2%। ओके, अब मेरे को बताओ क्या बी 90 का 98 कर सकता है? यस सर। कैसे करेगा? और ज्यादा काम करके, और ज्यादा एविडेंस लेके, और ज्यादा इंफॉर्मेशन लेके, और ज्यादा काम करके, और रिसोर्स लगा के, और ज्यादा ऑडिट करके।
देखो मेरे को बताओ 90% क्यों बोला, 10% क्यों ये बोल रहा है, 10% क्यों चांस बोल रही है? क्योंकि इसने कहीं ना कहीं 10% छोड़ा होगा, 10% कुछ छूटा होगा, तो ये बोल रहा है 10% चांस है, तो वो कवर कर लेता तो ये कितना हो जाता था 98। क्या 98 वाला भी 99 लेके जा सकता है? यस। क्या 99 वाला 99.9 लेके जा सकता है? यस। ये फिजिबल नहीं है बट, लेकिन मैं बोल रहा हूं, बट क्या 99.9 वाला 100 लेके जा सकता है क्या? ये जिंदगी में नहीं हो सकता। ये समझ में आया क्या एवरीबॉडी? टेक्निकली कुछ समझा क्या? बैकग्राउंड समझा क्या? बाकी फिगर्स में नहीं है बट लॉजिक समझा क्या? तो मेरा क्वेश्चन है रीजनेबल एश्योरेंस मतलब कितना assurance? Near to 100 but not 100, near to 100 but. तो मेरा क्वेश्चन है ऑडिटर क्या करता है? अब मेरे को बताओ, रीजनेबल एश्योरेंस देता है। ऑडिटर क्या करता है? वो रीजनेबल एश्योरेंस कैसे देता है? चेकिंग करके। अब मेरे को बताओ जिसने ज्यादा चेकिंग की उसका रीजनेबल एश्योरेंस ज्यादा, जिसने कम चेकिंग की उसने रीजनेबल एश्योरेंस कम देना है। अब वो मैं वापस बोल रहा हूं, आप, आप थोड़ा सा मेरे को टाइम दोगे, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं, मां कसम बोल रहा हूं, वो, वो जैसे जैसे आप ब्लॉग्स बनाते जाओगे ना, ये बैठते तोड़ बैठते जाएगा। लेकिन मैं मतलब अगर आपको सेवेंथ हेवन पे नहीं पहुंचाया, नाम बदल देना मालिक, नहीं पहुंचाया तो सातवें आसमान में, वो सोचने के कॉन्सेप्ट में, ओके, नाम बदल देना, हंड्रेड परसेंट वो नाम मैं रख लूंगा। तुम अगर चोमू भी बोलोगे मैं चोमू रख लूंगा, मैं तुमको चाहिए मैं Instagram पे डाल दूंगा, गारंटी बोल रहा हूं मैं, ओके, मैं लिख दूंगा चोमू अमित तातेड़, सच्ची बोल रहा हूं। लेकिन अगर आपने ध्यान दिया, अगर वो सातवें आसमान में पहुंचा तो फिर भाई तोड़ तातेड़, ओके, लॉजिक बस ये है। बट वो, वो ब्लॉक्स बिठाते जाओ। तो सबसे पहला ब्लॉक्स अपने को क्या समझा कि एक सीए ऐसा हो सकता है, सपोज एक सीए है और एक ये सीए है, दो अलग अलग सीए है, ये एकदम ज्यादा काम की, बहुत बेहतरीन काम किया इसने, सर इसने 500 आदमी लगाए, बेवकूफ है पर 500 आदमी लगाए। देखो ये भी तो देखना पड़ेगा, 500 आदमी लगाने जितना पैसा भी तो आना चाहिए, ये सब उसके बेसिस पे भी होता है। लेकिन समझ 500 आदमी लगाए इसने, 500 रिसोर्स लगाया, 100 आर्टिकल, 100 सीए, 100 बीकॉम, हाँ बीकॉम एग्जाम देने वाला में तो है, है ना भाई, अरे AUDIT में तो सब लगाएंगे रिसोर्स अपन, ओके, और 100 इधर उधर के उसके रिश्तेदार, और 100 कोई मिल नहीं रहा था तो भी किसी को तो भेज दिया उसने, ओके, इसने खाली टोटल 100 लगाए, ओके। तो मेरे को बताओ किसने बहुत बेहतरीन, उतना ही काम समझो, उतना ही काम है, उतना ही काम है, किसका ज्यादा रीजनेबल एश्योरेंस रहेगा? जिसने 500 लगा है लोग, अरे क्योंकि ज्यादा चेकिंग होगी, जिसने कम चेकिंग की उसका रीजनेबल एश्योरेंस कम रहेगा। अब मेरा क्वेश्चन है जिसने पाँच सौ, 500 की जगह वो 1000 लगाती है सपोज, तो भाई क्या 100% एश्योरेंस आ सकता है क्या? कारण मैं हमेशा ये एक कारण पूछते रहूंगा, एक कारण मेरे को हमेशा चाहिए, क्योंकि एविडेंस देने वाला कौन? कितने भी हजार लोग भी सामने आ गए तो क्लाइंट ने वो 2 करोड़ का छुपा दिया तो क्या करेगा? तो तो बोलेगा सर मैं ढूंढ के रहूंगा। अरे कैसे ढूंढेगा?
दैट, ये, ये आपको समझना पड़ेगा। और ये केस टू केस है सर, इसका मतलब क्लाइंट पहले से फ्रॉड करके बैठा होगा ऐसा माइंडसेट रखना है? नहीं, पर आपको सिचुएशन से समझ में आएगा वो, वही तो AUDIT है। तो क्वेश्चन ये है, रीजनेबल एश्योरेंस समझा मालिक? तो अब मेरे को बताओ, जितना ज्यादा अच्छा रीजनेबल एश्योरेंस उतना ऑडिटर रिलाई करने वाला या रिलाई नहीं करने वाला? जितना कम रीजनेबल एश्योरेंस, अच्छा क्या 75 भी रीजनेबल एश्योरेंस हो सकता है? यस। देखो एनीथिंग अबाउ 50 रीजनेबल मतलब नियर टू 100 बट नॉट। तो मेरा क्वेश्चन है 50 is near to 100? No, but 51 is near to 100। आप मैथ्स का लॉजिक लगाओगे तो वैसे ही होगा ना। 75 is also near to 100, but 75 वाला और 97 वाला कौन सा बेहतरीन, किसने मेहनत किया? तो कौन से ऑडिटर पे ज्यादा, अभी मेरे को बताओ फिर ए और बी कौन से ऑडिटर पे विश्वास ज्यादा करोगे? भारत माता की जय। लॉजिक बैठा क्या? ओके, तो मेरे को बताओ रीजनेबल एश्योरेंस 97% है, तो 3% क्या है? चांसेस है कि उसके अंदर एरर और फ्रॉड, यानी ऑडिटर ने अपना बहुत बेहतरीन काम किया फिर भी मिसमैच हो सकता है। आत्मा क्लियर? नेक्स्ट वीक में इसके ऊपर बहुत, नेक्स्ट सैटरडे एग्जैक्टली अपन इसके ऊपर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट सैटरडे का लेक्चर अपन इस पे, इस पे ही बात करेंगे। AUDIT रिस्क बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? AUDIT रिस्क। पर आज, आज इस पे नहीं करेंगे डिस्कशन, आज अपना रीजनेबल एश्योरेंस। तो मेरा क्वेश्चन है ऑडिटर का काम बताओ, अभी ऑडिटर का काम बताओ। फाइनेंशियल, अच्छा फाइनेंशियल स्टेटमेंट फ्री रखना किसका काम? फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसका, किसका काम? क्लाइंट का काम। आत्मा क्लियर? नहीं, आवाज नहीं आ रही है मेरे को, पक्का? उसको चेकिंग करना किसका काम? चेकिंग करते वक्त क्या, क्या वो लेता, क्या देता है वो आपको? रीजनेबल एश्योरेंस। वो रीजनेबल एश्योरेंस देता है, लेता है, आइदर ऑफ इट वर्डिंग पे। Okay, auditor obtain reasonable assurance, और वो रीजनेबल एश्योरेंस लेने के बाद, रीजनेबल एश्योरेंस मतलब कितना परसेंटेज? नियर 100। फिर वो आपको देगा रिपोर्ट। क्या देगा वो? रिपोर्ट। ओके, रिपोर्ट करेगा। इन शॉर्ट ऑडिटर का काम क्या है? ऑडिटर का काम है आरए ऑब्टेन करना। क्या ऑब्टेन करना? आरए। आरए का full form reasonable assurance. Reasonable assurance. और रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करके ओपिनियन देने का। ओपिनियन कितने प्रकार के होते हैं अभी के लिए? दो। कौन से दो प्रकार के? मॉडिफाइड, अनमॉडिफाइड। और ओपिनियन किसमें देने का? रिपोर्ट में। तो ऑडिटर का काम मेरे को बताओ अभी का, उसका चेक करना है। चेक करना मतलब अभी चेक करना वर्ड नहीं चाहिए मेरे को। उसका काम क्या है? रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना। क्या करना? रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना। जितना ज्यादा रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करेगा उतना उसका रिपोर्ट पर रिलाई करेंगे। जितना कम रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करेगा वो उसकी रिपोर्ट पर रिलाई करने की संभावना कम हो जाएगी। आत्मा क्लियर? तो ऑडिटर का काम क्या होगा? सारी चीजें वेरीफाई करने का, रीजनेबल एश्योरेंस लेने का और ओपिनियन देने का। और ओपिनियन किसमें देने का? रिपोर्ट में। ऐसा मुंह से ओपिनियन नहीं देता वो, लिखित ओपिनियन देता और वो रिपोर्ट सबको देता है। आत्मा क्लियर? ठीक है, तो बकायदा इधर तक क्लियर है क्या है? कोई दिक्कत? पक्का? छोटा सा कॉन्सेप्ट। ओके, उसके बाद फिर ब्रेक लेते हैं।
बैलेंस शीट 20 करोड़ की है। कितने करोड़ की बैलेंस शीट? इसमें इन्वेंट्री है 5 करोड़। इन्वेंट्री का मेथड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, मतलब क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मैं जब बोल रहा हूं मतलब कौन? A F R F. Accounting standard बोला मतलब ए एफ आर एफ ना बेटा, आवाज नहीं आ रही है। ए एफ आर एफ का full form applicable financial reporting framework. Everybody clear? तो ए एफ आर एफ के हिसाब से मुझे लिफो लेना था, लिफो नहीं सॉरी इन्वेंट्री था ना, हाँ लिफो, लिफो लेना था। मैंने लिया फिफो। मैंने कौन सा लिया? फिफो। जो होना चाहिए था और जो है, क्या ये दोनों अलग अलग है? पक्का? लेकिन, लेकिन मेरे चाचा का विषय है, जो ये 5 करोड़ है ना, अगर मैं लिफो लेता, ये किसके वजह से 5 करोड़ आया? फिफो से, समझा? ओके, अगर मैं लिफो लेता तो इसकी जगह 4.99999 करोड़ आता, यानी सिर्फ कितने का डिफरेंस है मालूम है? 1000 रुपए का। 20 करोड़ में 1000 रुपए का डिफरेंस है। मेरा क्वेश्चन है, क्या ये मिसस्टेटमेंट है 1000 रुपए का? हाँ या ना? लेकिन क्या 1000 रुपए के लिए 20 करोड़ की बैलेंस शीट में 1000 रुपए के लिए तुम उसको मॉडिफाई करोगे? क्यों? एक और एक शब्द आता है and that is called materiality. नया शब्द इनकॉर्पोरेट करिए। ओके, तो मेरा वर्ड है ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को क्या करना है, सुन, मैं पूरे सारे शब्द को ज्वाइन करता हूं। और ये मटेरियलिटी मतलब क्या मैं समझा दूं, चिंता मत कर, लेकिन तेरे को समझा 1000 रुपए मैटर नहीं कर रहा ना इधर। अभी तो यार मेरे को पता शेयर होल्डर को बोलेगा 20 करोड़ की बैलेंस शीट में 1000 रुपए का एरर है, शेयर होल्डर बोलेगा चोमे। लेकिन अगर शेयर होल्डर को बोलेगा भाई 1 करोड़ का एरर है, शेयर होल्डर बोलेगा ओ भाई, फिर वो इज्जत करेगा ना अपनी। बोले 1000 रुपए के लिए क्या बता रहे मेरे को, 20 करोड़ की बैलेंस शीट है यार, 20 करोड़ में से क्या 1000 रुपए हुए, चलता है भाई। लेकिन याद रखना फ्रॉड में नहीं चलता। फ्रॉड अगर 1 रुपए का भी रहा तो चल नहीं चलेगा। लेकिन मैं एरर की बात कर रहा हूं, ये एरर हुआ है, कितने का एरर हुआ? 1000 रुपए। ठीक है यार, क्या हाईलाइट करेगा तू, छोड़ना, इग्नोर करना। ओके, इसीलिए FS should be free from material misstatement. क्या बोला मैंने? मटेरियल मिसस्टेटमेंट। अब मेरे को वापस ऑब्जेक्टिव बताओ। Financial statement should be free from material misstatement due to fraud और एरर। यानी और एक नया शब्द आया आपके पास, कौन सा नया शब्द आया बेटा? Material. Now the question is what is the meaning of material? Material मतलब anything which influence economic decision of user. Word आना चाहिए। Material means anything which influence economic decision of user. वापस आते, वापस आते। Anything which influence economic, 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 economic decision of the user. User के जो इकोनॉमिक डिसीजन को जो इंफ्लुएंस करने वाला पॉइंट है उसको हम क्या बोलते हैं? मटेरियल।
Material, material, material. Okay, अगर वो आपके इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस कर रहा है तो मटेरियल माना जाएगा। यानी अगर बाई चांस अब 20 करोड़ में से 1 करोड़ में आपको एरर मिल रहा है, एरर भी मिल रहा है, सपोज एरर मिल रहा है, तो आपको उसको हाईलाइट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए। लेकिन 1000 का मिसस्टेटमेंट मिल रहा है, 1000 का क्या करने का? कंसीडर और इग्नोर। इग्नोर। ऑडिटर बोलेगा जाने दे, कोई छोड़, छोड़ दे, 1000 का है ना, छोटा सा एरर है यार 20 करोड़ में, छोड़ दो, इग्नोर करो। ओके, क्योंकि ऑडिटर को क्या देखना है? Financial statement should be free from material misstatement. But problem है मटेरियलिटी वर्ड सब्जेक्टिव है, बढ़िया सब्जेक्टिव है। मुंबई में अपना क्लास मेट्रो के बाजू में है, तो यूजुअली मैं अपने घर से ट्रैवल करता हूँ मेट्रो में, मेट्रो से क्लास में पहुंचता हूँ। पर मेट्रो में घर से मतलब मैं अभी ऑलमोस्ट ये एक दो डेढ़ दो साल में अभी, अभी तो वॉकिंग थोड़ा सा कम ही है मेरा, लेकिन मैं ऐसे पहले भी वॉकिंग फ्रीक नहीं था। मेरे से वॉकिंग करना मतलब कंट्रोल आता है, मतलब किसी ने चलाया मेरे को, वो इतनी गाली सुनेगा पूछ मत। मतलब मेरी बीवी ने एक बार चलाया था हनीमून पे, नहीं उधर गाली नहीं दे पाया मैं, नहीं इसलिए तो मैंने बोला ना बीवी है, पर मेरे साले ने एक बार चलाया था। हाँ, इधर से लेके गया था वो प्रभात थिएटर के उधर आगे की तरफ तो लेके गया, बोला सब भाई, मतलब जिया जी 2 मिनट गए, 2 मिनट गए, 2 मिनट का, 2 मिनट का करके, 2 मिनट का करके माँ कसम कितना आधा घंटा चला लिया, दिमाग खराब हो गया। पर उसको भी गाली नहीं दे सकता। हाँ भाई साले को तो गाली दे ही नहीं सकते। आत्मा क्लियर? साले को तो गाली दे ही नहीं। अरे बा, माँ कसम मजाक कर रहे हो, साले को गाली देना मतलब क्या, मतलब मेरा क्या आखिरी जीवन का आखिरी समय आ जाएगा, मतलब फिर तो ये है। तो पर दोनों गए। उसके अलावा जो भी मुझे चलाया गाली खाया। तो अब सीन ऐसा था, फिर मैं घर से ना मेट्रो तक वॉक भी नहीं जाता था, हार्डली आधा किलोमीटर भी नहीं था वो, लेकिन फिर भी मैं रिक्शा पकड़ के जाता था। मुंबई में मीटर पे चलता है, पूना में नहीं चलता भाई वो। पूना का कॉन्सेप्ट अलग है, पूना और मुंबई मिक्स मत करो, पर मुंबई मीटर पे चलता है। तो यूजुअली 1 मीटर होता है तो 23-24 रुपया कुछ आता है। तो आधा किलोमीटर भी गया तो वो एक में, मीटर में एक ही नंबर आता है। तो वो अभी 23-24 है, तभी 19 था, 18 कुछ, 18 या 19 था, 18-19 कुछ वो टाइम पे ऐसा था। तो मैं रिक्शा में गया, बैठा, ओके जाता था। तो अब मैंने 20 रुपए का नोट दिया। मेरे को एक कॉमन आंसर मिलता था रिक्शा वाले से, छुट्टा नहीं है। मैं बोलता था रख ले, छोड़ दे, इग्नोर कर, क्या दिमाग फोड़ी करने का, क्योंकि मेरे को खाई रहती थी निकलने की। मैं थोड़ा ना बोला सुबह 6 बजे मैं थोड़ा ना ढूंढता था छुट्टा लेके आता हूं मैं। 100 रुपए का नोट दिया कभी, सपोज मेरे पास 20 का नोट नहीं था, 100 का नोट दिया, बोला छुट्टा नहीं है, बोला ठीक है रख ले, छोड़ दे, जाने दे। पॉसिबल है, ऐसा भी हुआ रहेगा। 500 का नोट दिया है, वो बोला छुट्टा नहीं है, रख ले ठीक है। 2000 का नोट दिया है, वो बोला छुट्टा नहीं है, मैं बोला रुक लेके आता हूं। मटेरियलिटी मेरे लिए कब आई, समझा? लेकिन अब मेरे को बताओ, अगर तुम अगर 100 रुपए का नोट दोगे, शायद तुम शायद 20 रुपए में सेटल हो जाओ, लेकिन तुम 100 रुपए का नोट दोगे और उसने बोला छुट्टा नहीं है, तुम बोलोगे रुक मैं लेके आता हूं, पॉसिबल है? तुम में से कोई एक हाथ बंदा होगा। देखो इसको मैं कंजूस या वो कैटेगरी में डाल रहा, it is only about living the life. मैं उसके उस कैटेगरी, आप ऐसा मत चालू करते हैशटैग स्टॉप डिस्क्रिमिनेशन तातेड़, This is a big discrimination happening in the life, वैसा नहीं बोल रहा हूं, लेकिन ऐसा हो सकता है कोई बीस रुपया है, अरे है मेरे घर पे, मेरा मतलब ऐसा रहेगा ही पापा अगर, क्योंकि उनकी लाइफ ऐसी निकली है ना, लाइफस्टाइल। तो भाई बीस रुपए का नोट दिया ना, उन्होंने बोला दो रुपया नहीं है, तो वो दो रुपया निकालेंगे कैसे ना कैसे निकालेंगे, मतलब वो रुकेंगे, इधर उधर ढूंढा, छुट्टा छुट्टा ढूंढेंगे और उसके बाद देंगे और उसके बाद दो रुपया लेंगे। हर जन के लिए मटेरियलिटी अलग है। बिगेस्ट प्रॉब्लम ये है। मेरा क्वेश्चन है, okay, financial statement should be free from what is material amount? कितना? बीस करोड़ में कितना? Depends on client. तुम समझे मेरा पॉइंट? अब मेरे को बता, ओके, अगर तुम नए सीए निकले, नए सीए AUDIT करना चालू किया, नया सीए हजार को भी मटेरियल बना देगा, छोटे छोटे अमाउंट, भाई उसको उठा, अरे भाई एक रुपया का भी एरर नहीं आना चाहिए, देखना। ओके, ये कॉन्टेक्स्ट होता ही है हमेशा, ऐसा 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 सिनारियो रहेगा ही। लेकिन मैं हूं, शायद मेरे पास दस बीस साल हो गया है, तो मेरे को मालूम है सौ हजार दो हजार रुपए ऐसे ऊपर नीचे एरर होते ही इस कंपनी में। मेरे को बताओ, एक नई कंपनी में तुम AUDIT कर रहे हो, उस कंपनी के बारे में कुछ एबीसी नहीं पता है तुम्हें, तो शायद तुम मटेरियलिटी छोटी छोटी अमाउंट पे भी रखोगे। लेकिन पहला साल हो गया AUDIT का, दूसरा साल हो गया AUDIT का, मां कसम तीसरे साल से शायद तुम मटेरियलिटी अमाउंट बढ़ा दो। क्यों बढ़ा दो? क्योंकि तुम उसके पास नेचर अडेप्ट हो चुके हो। बस ये कॉन्सेप्ट है। तो ये, ये आपको नहीं लगता ये बहुत भयंकर सब्जेक्टिव हो जाएगा? ऐसा भी हो सकता है साला तुम्हारा मटेरियलिटी अलग, मेरा मटेरियलिटी अलग, तो इसमें अपनी मदद कौन करेगा? आईसीएआई। कैसे मदद करता? स्टैंडर्ड लाके। मटेरियलिटी का अमाउंट नहीं डिफाइन करता, स्टैंडर्ड आपके जजमेंट को बेहतरीन करता है। मैं नहीं बोल रहा हूं आपका जजमेंट और मेरा जजमेंट सेम होगा, लेकिन अपना जजमेंट उन्नीस और बीस होगा, बीस और अस्सी नहीं होगा। तेरा मटेरियलिटी एक हजार आ रहा है, मेरा मटेरियलिटी दो करोड़ आ रहा है, ऐसा नहीं होगा। तेरा मटेरियलिटी ओके एक करोड़ अस्सी लाख तक जाएगा, मेरा मटेरियलिटी दो करोड़ तक जाएगा, बस चलेगा। लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा तेरा मटेरियलिटी एक करोड़ होगा और मेरा दो करोड़ होगा, क्योंकि अपन क्या यूज कर रहे हैं? स्टैंडर्ड्स। बकायदा वैसे यूज करना है। बहुत बार मटेरियलिटी तो एएफआरएफ भी बताता है। एएफआरएफ मतलब एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। लेकिन बाकी अदर देन दैट मटेरियलिटी में जजमेंट लगाना पड़ता है मालिक। मटेरियलिटी में क्या लगाना पड़ता है? जजमेंट। बट नेवरदलेस ओके, मेरे ख्याल से अभी ओवरऑल एक स्ट्रक्चर आपको रेडी कर देता हूं मैं। एक लास्ट पॉइंट, ओके, मेरे को बताओ ऑडिटर का काम क्या है? टू ऑब्टेन, मैं कुछ वर्ड मिक्स कर रहा हूं, to obtain, to obtain, to obtain reasonable assurance, absolute नहीं है यहां, दोनों में डिफरेंस समझा? और obtain reasonable assurance that FS are free from material misstatement due to error और फ्रॉड, एंड उसके ऊपर हमें क्या करना है? रिपोर्ट। समझ में आया ऑडिटर का काम क्या? अब मैं अगर क्वेश्चन पूछूं what is an objective of audit, okay, objective of audit ये है, डेफिनेशन नहीं बोला मैंने, ऑब्जेक्टिव। तेरा मकसद क्या AUDIT का? तो तेरा मकसद है दो मकसद। क्या दो मकसद है? पहला रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना। क्या रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना? Financial statements are free from material mistake. Okay, अब या तो हो सकते हैं फ्री फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट, या तो नहीं होंगे। हुए तो रिपोर्ट कर। कौन सी रिपोर्ट करेगा? हुए तो अनमॉडिफाइड, नहीं हुए तो मॉडिफाइड। यानी तेरे को दोनों केसेस में पहला तो तेरे को लेना है, ऑब्टेन करना है, ये समझा। अब अगर ये तेरे को कॉन्फिडेंस मिल गया, अगर ये तो क्या मिल गया तेरे को कॉन्फिडेंस, तो तू रिपोर्ट में क्या डालेगा? अनमॉडिफाइड। और तेरे को अगर कॉन्फिडेंस नहीं मिला, तेरे को लगा नहीं नहीं मां कसम साला फ्री फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं है, तो क्या करेगा? मॉडिफाइड। भारत माता की जय, समझा मालिक? तो मेरा क्वेश्चन है, आराम से लास्ट आंसर मेरे को बता दीजिए, what is an objective of an audit और ऑडिटर? ऑब्जेक्टिव ऑफ AUDIT बोलो या ऑडिटर बोलो, मेरे को आंसर सेम होना चाहिए, दो ऑब्जेक्टिव होने चाहिए। कौन से दो objective? To obtain reasonable assurance that financial statements are free from material misstatement, जेपा मालिक, and to report. Everybody clear? Report अपनी मर्जी से करेगा, स्टैंडर्ड के हिसाब से करेगा? To report in accordance with standards on auditing, standards on auditing. Everybody clear? पक्का पक्का बैकग्राउंड समझा? ब्रेक लेते हैं, खाना खाओ, ठूसो, ठूसने के बाद थोड़ा सा पंद्रह मिनट आराम करो, फिर इसके बाद अपना सेकंड एजेंडा में आज अपन क्या करेंगे, आज अपन सीए बनने के बाद आप क्या-क्या काम ले सकते हो, चैप्टर वन का कंटेंट है वो, क्या-क्या काम ले सकते हो वो अपन डिस्कस करेंगे, और आज स्टैंडर्ड्स जितने भी है सारे की लिस्ट बना के एंड करेंगे। Is that point clear? एक घंटे का कंटेंट है, एक घंटे का कंटेंट अपन ब्रेक के बाद मिलते हैं। सी यू, hasta la vista, take care. Online वाले ब्रेक इसी पे रहेगा, यूट्यूब चैनल पे कंटिन्यू रहेगा मालिक, तोड़ चलते रहिए। सो वेलकम बैक मालिक। तो होपफुली आपका खाने खाने के बाद का टाइम वगैरह सब थोड़ा सा मैनेज हो गया होगा। ओके, अच्छा खासा ठूसा होगा आपने। ओके, मेरा डिबेट नहीं है ठूसने के ऊपर, बट, uh, ठूसने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स किया होगा। ओके, बिकॉज, uh, द और रिलैक्स तो ही किया, ठीक है, फिर अभी देखते हैं। ओके, तो भारत माता की जय मालिक। तो वेलकम बैक। Uh, मैंने आपको ऑलरेडी कम्युनिकेट किया, अपना जो सेट रहेगा सवा ग्यारह से सवा एक या डेढ़ बजे तक का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, और उसके बाद दोपहर को टू थर्टी टू थ्री फिफ्टीन अपन लिखने वाला प्रोसेस यानी ये रहेगा, पर ये दो दिन के बाद चलेगा, मतलब कमिंग वीक के बाद, मतलब मंडे से अपन वैसे चालू करेंगे। आज और कल में अपन कॉन्सेप्ट पे ही रहेंगे, कंटेंट पे ही रहेंगे, लेक्चर को डिस्कस करेंगे और कुछ चीजें समझेंगे। तो एक चीज बता दीजिए, ब्रेक के पहले अपन ने एक चीज डिस्कस की कि ऑडिटर करता क्या है, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव क्या है या AUDIT का ऑब्जेक्टिव क्या है। मैंने AUDIT का डेफिनेशन याद रखने नहीं बोला, मैंने खाली ऑब्जेक्टिव समझाया है, उतना ऑब्जेक्टिव याद करके बताइए मेरे को क्या है ऑब्जेक्टिव एज ए AUDIT का। ओके, दो ऑब्जेक्टिव है। पहला, उसको रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना है कि financial statements are free from material misstatement. ये क्लियर है ना मालिक? रीजनेबल एश्योरेंस और एब्सोल्यूट एश्योरेंस में डिफरेंस क्या है?
Absolute assurance is 100%, reasonable assurance is near to 100 but not 100. But how much near to Malik? Can it be 90? Can it be 95? Can it be 97? अच्छा, can it be 75? पर जितना कम होते जाएगा ना उतना ऑडिटर पे कॉन्फिडेंस, मतलब मेरे ऊपर विश्वास लोगों का कम होते जाएगा। तो लोगों का अगर विश्वास जीतना है तो मुझे रीजनेबल एश्योरेंस कितना रखना है? ज्यादा, ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा, लेकिन कितना नहीं रख सकता मैं? 100। Can it be 99.99% but it can not be 100। ये लॉजिक क्लियर है? ठीक है, ओके। और दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है ऑडिटर का? रिपोर्ट करने का। रिपोर्ट अपनी मर्जी से करेगा या स्टैंडर्ड्स के हिसाब से करेगा? स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, ठीक है। इतना बेसिक बैकग्राउंड सबको क्लियर? ठीक है। चार्टेड अकाउंटेंट बन गए, अपने पास ऑप्शंस क्या क्या है सीए बनने के बाद? मैं एज्यूम कर रहा हूं मैं खाली सीए बन रहा हूं, उसके बाद मैं क्या क्या कर सकता हूं। पहला पॉइंट टीचर। ओके, पहला क्वेश्चन आ गया टीचर बनना, ठीक है। टीचर बनना, ओके, आपको ये ध्यान रखना होगा, टीचर बनने के बाद थोड़े टाइम तक पेशेंस रखना पड़ता है। Okay, it is not so easy to become a teacher. Teacher के इसमें आपको ऐसा सक्सेस दिखता होगा और बहुत जगह आपके कैलकुलेशन कैलकुलेटर पे चलते होंगे। ओके, क्योंकि बहुत सारा ऐसे में डायरेक्टली कैलकुलेशन ऐसे मारा जाता है, मां कसम पर, पर स्टूडेंट इतने इतने बैठे हुए कैलकुलेटर पे कैलकुलेशन मारो, लेकिन वो कैलकुलेटर पे कैलकुलेशन मारने के लिए जो प्रोसेस है ना, it requires a time, a gestation period. Her business में रहता है। तो teaching प्रोफेशनल, ठीक है। अगर आप टीचर बन गए, सीए बनने के बाद ज्यादा हेडेक नहीं रहेगा, इंस्टीट्यूट बोलती है हमको कोई लेना देना नहीं है तुमसे, तुम अपना teaching करो। ओके, सीए का उपयोग करो, लेकिन नाम के आगे सीए ऐसे लगाओ, CA AMIT TATED, बस that's it. Amit Tated chartered accountants नहीं लगा सकते आप। क्या नहीं लगा सकते? अमित तातेड़ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, यानी आप अपनी ऑफिस नहीं खोल के बैठ सकते, बात खत्म, क्योंकि आप किसमें रहे हो? teaching में। ओके, पर CA Amit Tated, yes yes, अरे भाई मेहनत किया है भाई, उतना तो वर्थ है ना भाई। ओके, ये तो लॉजिक क्लियर रखो। सर ऐसा किसने बोला हुआ है? इंस्टीट्यूट ने अपने कोड ऑफ एथिक्स है, कोड ऑफ एथिक्स है इंस्टीट्यूट का, सीए एक्ट है, सीए एक्ट 1949 है अपने को जो फॉलो करना होता है। CA INTER के सिलेबस में नहीं होगा, सीए फाइनल में होगा वो अपने को, लेकिन उसका कुछ बेसिक जानकारी अपने पास रहेगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। teaching वाला ऑप्शन। दूसरा, क्या मैं जॉब ज्वाइन कर सकता हूं? इंस्टीट्यूट बोलती है जॉब ज्वाइन किया तो वह मेरा दिमाग थोड़ी करना मत। ओके, वापस तुम नाम के आगे क्या लगाओ? CA AMIT TATED, लेकिन अमित तातेड़ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स नहीं लगा सकते आप, जॉब कर रहे हो, ठीक है। सर क्या मैं घर का कोई बिजनेस है वो कर सकता हूं? यस। सर क्या खेतीबाड़ी कर सकता हूं? यस, बहुत अच्छा बिजनेस है। ओके भाई यार, आज के डेट में अगर मैं पोल्यूशन, बहुत सारे क्राइटेरिया ध्यान में रखूं, मैंने अपने बच्चों के लिए तो वैसे ही सोचा कि भाई इसको शेतकरी बनाएंगे, पर एजुकेटेड, एजुकेटेड मतलब अपन एजुकेशन देंगे, लेकिन उसके बाद फार्मिंग के क्राइटेरिया में, अरे भाई यार भविष्य में अपने को क्राइटेरिया यही प्रॉब्लम आने वाली है, आज नहीं पर ओवर ए पीरियड आप ध्यान रखना, रिसोर्स कंस्ट्रेंट क्या होने वाला मालूम है क्या? Okay, it's all about okay agriculture concept. तो भाई ये अपना भी एजेंडा वैसा ही है। ओके, अपन उसी के एरिया में जाएंगे भाई। ओके, उसने नहीं की तो अपन कर लेंगे, अपन तो करेंगे, लेकिन उसके बाद ठीक है देखेंगे, लेकिन और एक एरिया हम बिजनेस कर सकते हैं। ओके, जो करना है कर सकते हैं। वापस नाम के आगे CA AMIT TATED लगाइए, लेकिन अमित तातेड़ चार्टेड अकाउंटेंट नहीं लगाना। तो क्वेश्चन है अमित तातेड़ चार्टेड अकाउंटेंट, मुझे ऐसे ऑफिस का प्लेट बनाना है, मुझे ऐसे बोर्ड लगाना है, CA AMIT TATED, नीचे लिखना चार्टेड अकाउंटेंट, ये मैं कब कर सकता हूं? सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस। आप जिस दिन सीए बन जाते हो और आप सोचते हो कि मैं अपनी ऑफिस खोलूं, ओके, या मैं किसी के साथ पार्टनरशिप में ऑफिस खोलूं, या किसी के साथ एसोसिएट मिलके काम करके साथ में ऑफिस खोले, हम इस ऑफिस को खोलना चाहते हैं जिसको हम बोलते हैं प्रैक्टिस करना। क्या करना? प्रैक्टिस। और कौन सी प्रैक्टिस होती है ये? सीए की प्रैक्टिस। कौन सी प्रैक्टिस मालिक? सीए की प्रैक्टिस। अच्छा, वापस एक छोटा सा बैकग्राउंड वापस रिकॉल करवा देता हूं। सीए एक्सपर्ट किसमें है बेटा? Audit and accounts. Okay, but क्या उसको टैक्स का भी नॉलेज है? क्या उसको लॉ का भी नॉलेज है? अच्छा, उसको लॉ में दिक्कत आई, क्या वो सीएस के पास जा सकता है? यस। ओके, अगर उसको AUDIT में दिक्कत आया, कोई और किसी के पास जाएगा? नहीं, सॉल्व करेगा, खुद ही अपना जजमेंट लगाएगा, किसकी मदद लेगा? आईसीएआई। ये लॉजिक समझा? ओके, यानी मैं अगर प्रैक्टिस किया ना, प्रैक्टिस मतलब मैंने ऑफिस खोला ना, तो मेरे पास लीगल के लिए भी कोई डिस्कशन करने आता है, टैक्स का भी कोई डिस्कशन करने आ सकता है, AUDIT का भी कोई डिस्कशन करने आ सकता है, अकाउंट्स बनाने के लिए भी कोई आ सकता है। ऑफिस खोलने में तो कोई भी आ सकता है ना, मैं मना नहीं करूंगा। बट क्वेश्चन ये आता है, अगर मैंने प्रैक्टिस चालू की, मैंने प्रैक्टिस, मैं वर्ड क्या यूज कर रहा हूं? प्रैक्टिस, मैं कितने तरह के इंगेजमेंट ले सकता हूं? मैंने क्वेश्चन क्या बोला? अगर मैंने प्रैक्टिस चालू की, देखो जॉब को इग्नोर करो, teaching को इग्नोर करो, बिजनेस को इग्नोर करो, एग्रीकल्चर को इग्नोर करो, और कुछ है जिसमें आप ऑफिस नहीं खोलना चाहते हो, सब इग्नोर करो। ओके, यानी अगर आप जॉब में हो ना तो ऑडिटर नहीं बनोगे आप, आप बिजनेस में हो ना ऑडिटर नहीं बन सकते आप, आप teaching में ऑडिटर नहीं बन सकता भाई मैं। ओके, हाँ देखो, ऑफिस खोल के पार्ट टाइम teaching कर रहा हूं वो अलग इशू होगा, लेकिन मैं teaching area as a business बोल रहा हूं, मैं कोर बोल रहा हूं। लेकिन आप ऑडिटर बनना चाहते हो या आप अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो आपको एक ऑफिस खोलना पड़ेगा। उस ऑफिस में अपन बोलते हैं प्रैक्टिस करनी होगी। क्या करनी होगी बेटा? तो क्वेश्चन आता है प्रैक्टिसिंग सीए कितने तरह के इंगेजमेंट लेते हैं? क्या बोला मैंने? प्रैक्टिसिंग सीए कितने तरह के एंगेजमेंट लेते हैं। ओके, यानी एक सीए कितने तरह के एंगेजमेंट लेता है। जब मैं इधर सीए बोल रहा हूं तो ये सीए कौन सा? प्रैक्टिसिंग सीए। देखो सीए बनने के बाद क्या कर सकते हो समझ में आ गया, उसकी चर्चा तो अपने को डिस्कशन करना ही नहीं है। अपने को कौन से सीए पे विश्वास रखना है या कौन से सीए पे इंटरेस्टेड है? प्रैक्टिसिंग सीए। तो प्रैक्टिसिंग सीए कौन सा कौन सा काम कर सकता है? ओके, वो चार काम कर सकते हैं, ये ध्यान रखना। चार, आप जो भी काम लोगे चार के ग्रुपिंग में बैठेगा, ये चार के अलावा और कुछ बैठेगा नहीं। तो चार काम कौन से कौन से, इसके ऊपर डिटेल में डिस्कशन मंडे बहुत अच्छे से होगा। आज इसके ऊपर थोड़ा सा बेसिक जानकारी लेंगे। बेसिक जानकारी मतलब जितना अपने को इंट्रोडक्शन लेक्चर के लिए चाहिए।
यानी कल तुम सीए बन गए, सीए बनने के बाद मुझे ऑफिस खोलना है, ऑफिस खोलने के बाद मैं क्या-क्या काम ले सकता हूं। तो चार तरह के आपको काम दिए हुए हैं, अपनी इंस्टीट्यूट चार तरह के काम में डिवाइड किया है। इसको हम बोलते हैं इंगेजमेंट। क्या बोलते हैं? ये इंगेजमेंट, ये इंगेजमेंट नहीं है, ठीक है, ये इंगेजमेंट का डिस्कशन इधर नहीं आ रहा है। ये इंगेजमेंट तुम्हारी लाइफ का इंगेजमेंट है जो तुम्हें बर्बाद करेगा। ये इंगेजमेंट तुम्हें आबाद करेंगे, बर्बाद नहीं करेंगे। ओके सॉरी सॉरी, ये नहीं है, ये वाली, ये तो मैंने खुद ने डाल दी है ताकि मैं वापस फ्रस्ट्रेट ना हो, ताकि दोनों को बैलेंस कर दिया। ये वाली अंगूठी ने बर्बाद किया है। सोने में कंफ्यूज हुआ, रिकॉर्ड होना काफी नहीं है, उसको देखना भी जरूरी है। <laughs> अच्छा अच्छा, आप दिखाओगे, ठीक है, हाँ ट्राई करते हैं, देखते हैं किसी के अंदर क्या हिम्मत है, कोशिश करेंगे हम लोग। ओके, बट नेवरदलेस वो इंगेजमेंट नहीं। इधर इंगेजमेंट मतलब क्या होता है? इंगेजमेंट मतलब ओके काम। What are the various engagement and CA in practice can take? First engagement the CA can take is an audit engagement. कौन सा एंगेजमेंट बेटा? AUDIT engagement. अब खाली इसमें समझो, है एरिया समझो। AUDIT engagement, AUDIT engagement. Sir AUDIT मतलब क्या होता है? अभी अपन ने डिस्कस किया ब्रेक के पहले, क्या था AUDIT मतलब? क्या लेने का? ऑडिटर का काम क्या है? To obtain reasonable assurance that क्या क्या financial statements are free from misstatement नहीं, material misstatement, and to provide an opinion in a report in accordance with standards, in accordance with standards. वापस आते, वापस आते। AUDIT का मतलब क्या होता है? AUDIT क्या करना होता है? To obtain reasonable assurance that financial statements are free from material misstatement and to provide an opinion in report, to provide an opinion in report in accordance with standards, in accordance with standards. Everybody clear? एक होता है AUDIT एंगेजमेंट, एक और एक इंगेजमेंट होता है, इंगेजमेंट वापस काम, और एक इंगेजमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं रिव्यू इंगेजमेंट। कौन सा इंगेजमेंट बेटा? रिव्यू। सर ये रिव्यू क्या है? रिव्यू होता क्या है? देखो AUDIT डिटेल्ड वर्जन होता है, रिव्यू ओवरव्यू होता है। रिव्यू करना, ओके अच्छा AUDIT किसका कर रहे हैं हम लोग? AUDIT, अच्छा AUDIT का एक बार ऑब्जेक्टिव लास्ट टाइम बताओ, वापस एक बार बताओ AUDIT का objective. To obtain reasonable assurance that FS, FS मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बस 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 रुक जाइए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो AUDIT किसका हो रहा है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। रिव्यू भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही होता है। तो AUDIT और रिव्यू में फर्क क्या होता है? रिव्यू में अगर इधर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखा है सेल्स, ओके एक लाख, रिव्यू में हम खाली रिव्यू करेंगे कि एक लाख बरोबर है कि नहीं है।
एक लाख के एविडेंस नहीं लेते जाएंगे। यानी एग्जांपल अभी के लिए मोटा मोटी बताओ, रिव्यू। अच्छा अपना क्लाइंट लेते हैं पहले, क्लाइंट अपना ये है, ओके, अपना क्लाइंट पंटर ये है, ओके, अपन लोग ऑडिटर है, अपना क्लाइंट है, क्लाइंट ओके मिस्टर आपका नाम इंद्रजीत, क्लाइंट इंद्रजीत है, ओके, इंद्रजीत एक कंपनी खोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है इंद्रजीत की, और, अ, क्या मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं इसके ऊपर चर्चा अभी नहीं करेंगे, मतलब अरे भाई यार मतलब अच्छा कुछ मैन्युफैक्चरिंग कर रहे भाई, तो इंद्रजीत ने मैन्युफैक्चरिंग की यूनिट है, और हम जब बात करते हैं इन्होंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया। अगर इन्होंने हमें बुलाया, ओके बहुत अच्छे से समझना इस चीज को, अगर इन्होंने हमें बुलाया और बोला भाई आइए AUDIT, आइए चार्टर्ड अकाउंटेंट, हमें हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये रहे जो हमने बनाए, इंद्रजीत ने हमें ये बता दिया ये हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट है इंद्रजीत प्राइवेट लिमिटेड के, ओके आप इसको चेक करिए, इसको AUDIT करिए और इसके ऊपर ओपिनियन दीजिए। AUDIT करूंगा तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सेल्स लिखा होगा, सेल्स कितना लिखा था बेटा? एक लाख। इंद्रजीत भाई एक लाख का वो इनवॉइस बताइए, इनवॉइस लूंगा मैं, ओके इनवॉइस समझ में आ रहा है, इनवॉइस सेल्स इनवॉइस लेगा, उसके अंदर क्या क्या लिखा होता है इनवॉइस में, डेट होता है, ओके सेल्स के अंदर क्या क्या आइटम दिया होगा वो होगा, अमाउंट होगा, रेट पर यूनिट होगा, कौन से ऑफिसर ने साइन किया वो होगा, किसने कुछ और चेकिंग वेकिंग की होगी वो सब, सब ऐसा बेसिक ऐसा हो सकता है मालिक, ये मैं लूंगा, ये चेक करूंगा, ओके इंद्रजीत भाई साहब ये जिसने साइन किया वो कौन बंदा है, आप बोलोगे वो बंदा है, अच्छा आपने ये साइन की है, आपने और कुछ चेकिंग की है, AUDIT, AUDIT, AUDIT में ये बहुत डिटेल्ड वर्जन करता हूं मैं, डिटेल्ड, डिटेल्ड काम करता हूं, डिटेल्ड काम, इनवॉइस लूंगा, चेकिंग करूंगा, ये खाली इतना ही नहीं करूंगा, इसमें कोई डेटर है, सेल्स में कोई डेटर होगा, डेटर से कंफर्म करूंगा। ओके एग्जांपल ये बोले सेल्स इनका डेटर, इनके डेटर मैडम है, ओके मैडम ने अभी तक, अ, बीस हजार देने बाकी है एक लाख में से, मैं मैडम को फोन करके पूछूंगा, मैं एग्जांपल फोन बोल रहा हूं पर फोन नहीं होता है, पर फोन करके पूछूंगा मैडम ओके आपका द-, द-, एक, ए, अ, बीस हजार बाकी है क्या, फिर मैडम कंफर्म करेंगी। ये सब होता है AUDIT में। AUDIT बहुत बड़ा स्कोप है, ओके लेकिन इंद्रजीत बोल रहा है ओके AMIT TATED एक काम करिए, ये मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट लीजिए, मेरे को AUDIT नहीं करवाना है, मेरे को खाली रिव्यू करके बताइए क्या ये रिव्यू में बरोबर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो अब मैं क्या करूंगा मालूम है क्या, रिव्यू में सेल्स दिया, ये कितना दिया सेल्स, एक लाख, इंक्वायरी करूंगा, दैट्स इट, मैं एविडेंस नहीं लेते जाऊंगा, मैं खाली इंक्वायरी करूंगा किससे, ये सेल्स की एंट्री किसने की है, उसने की है, अच्छा ये एक लाख बरोबर है, ओके एक लाख बरोबर है, ओके अब ये एक लाख है, मैं शायद पिछले साल के साथ कुछ कंपैरिजन कर लूं, बस इतना, इससे ज्यादा मेरे को सेल्स इनवॉइस दिखाओ, मेरे को डेट दिखाओ, मेरे को टाइम दिखाओ, ये सब नहीं करता। रिव्यू इज बनाया किसने था ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बनाया किसने, क्लाइंट, मतलब क्लाइंट में इंद्रजीत ने एक एम्प्लॉय को दिया था, वो एम्प्लॉय ने बरोबर बनाया कि नहीं बनाया, रिव्यू को समझ में आ रहा है। लेकिन AUDIT में वो उसने बराबर बनाया कि नहीं बनाया ये तो है ही, तुम्हारा एक एक डिटेल चेकिंग करूंगा, उसने जो भी इंक्लूड किया कि नहीं किया। तो रिव्यू और AUDIT कौन सा स्कोप में बहुत बड़ा होता है, AUDIT बहुत भयंकर होता है, और कौन सा स्कोप एकदम कम होता है, रिव्यू। रिव्यू मतलब आपको बता रहा हूं मोटा मोटी इज, और मैं अगर बताऊं ना टेन परसेंट ऑफ एंगेजमेंट, टेन परसेंट ऑफ एंगेजमेंट। लेकिन अपने पास दोनों काम मिलते हैं। कौन से दोनों काम मिलते हैं बेटा? AUDIT भी मिलता है बेटा, रिव्यू भी मिलता है। AUDIT एंड रिव्यू दोनों मिलता है। झेपा गया ये पॉइंट। ऑडिटर भी बनेगा तू, नहीं तो रिव्यूअर भी बन सकता है। आपके ऊपर है आपको कौन सा काम मिल रहा है। आप ऑफिस लगा के बैठे हो ना रे, तो क्लाइंट आ रहा है, बोल रहा है मेरे लिए रिव्यू कर दे, ठीक है भाई रिव्यू कर सकते हो। ओके मेरे लिए AUDIT कर दे, AUDIT कर सकते हो। भारत माता की जय, झेपा के मालिक। लेकिन दोनों केसेस में, दोनों केसेस में पहले बात करते हैं AUDIT में। AUDIT कौन से ईयर का होता है या कौन से ईयर में अपन रिपोर्ट करते हैं? ऑडिटर कब अपॉइंट होता है उस पर आज चर्चा मत करो, दिमाग थोड़ी करो भी मत, मेरे को आज इंटरेस्ट भी नहीं है उसमें। मेरा क्वेश्चन है, मैं अगर एक ओपिनियन देता हूं, AUDIT में ओपिनियन देंगे अपन। अच्छा, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव एक बार लास्ट टाइम फटाफट, to obtain reasonable assurance that financial statements are free from material mistake and to provide an opinion in report in accordance with ऐसे। मेरे को रिपोर्ट देनी है, मेरे को रिपोर्ट देनी है ना मालिक। रिपोर्ट कौन से पीरियड के लिए रहेगी? प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर। इसमें है ना, आप वो इनकम टैक्स वाला लॉजिक मत लगाना, लेकिन प्रीवियस ईयर मैं किस कंटेक्स्ट में यूज कर रहा हूं। एग्जांपल फर्स्ट अप्रैल 23 से थर्टी फर्स्ट मार्च 24 के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है। सपोज फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट अप्रैल 23 से थर्टी फर्स्ट मार्च 24, इसकी AUDIT रिपोर्ट कब जाएगी? इसकी AUDIT रिपोर्ट कब जाएगी? ओके, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 23 को जाएगी क्या? नहीं, जब तक थर्टी फर्स्ट मार्च 24 नहीं होता उसके पहले AUDIT रिपोर्ट जा ही नहीं सकती। तो टेक्निकली स्पीकिंग अगर मैं आपको बोलूं आगे का, आगे का डेट अपन डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेरे को बताइए ओके, यानी इसकी AUDIT रिपोर्ट कब जा रही है? ओके, ईयर खत्म होने के बाद या खत्म होने के पहले? पक्का? क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं आज ये, अ, फर्स्ट मार्च 23 को मेरे को AUDIT रिपोर्ट दे दो इसके लिए? नहीं, क्यों नहीं? ईयर नहीं है तो क्या हुआ? मैं बोल रहा हूं अगले साल के लिए मेरे को रीजनेबल एश्योरेंस दे दो, रीजनेबल एश्योरेंस दे दो। अच्छा, मैं समझ, समझ में सबको आ रहा है? याद रखना, इसका मतलब इसको क्या बोलते हैं, AUDIT जब होता है ना, AUDIT के लिए वो ट्रांजैक्शन और इवेंट्स, कान खुले क्या बोला पड़ गया मैंने, ट्रांजैक्शन और ट्रांजैक्शन और वो हो जाने चाहिए। जब तक ट्रांजैक्शन और इवेंट्स नहीं होते तब तक उसका क्या नहीं हो सकता। तो जब तक वो हिस्ट्री नहीं होता तब तक AUDIT नहीं होता। तो पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन से होने चाहिए? ओके, भविष्य के या पिछले? भविष्य के ऊपर AUDIT ही नहीं कर सकेंगे। अच्छा, क्या मैं भविष्य के फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बना सकता? अच्छा, मैं आज मुझे बैंक लोन चाहिए, मेरे को बताइए बैंक लोन चाहिए मेरे को, बैंक के पास गया, बैंक बोलता है मेरे को अगले पांच साल का तेरे प्रोजेक्शंस दे। हो सकता है? पॉसिबल है? मैंने बना के दिए, मैंने कब के बना के दिए? वन फोर ट्वेंटी फोर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी नाइन।
मैं बैंक के पास गया, ये प्रोजेक्शन है, मैं बैंक के पास गया, बैंक ये ले मुझे लोन दे। बैंक बोला भाई ऐसे तो कोई भी चोमू बना के लेके आ जाएगा, मैं ऐसे ही लोन देते बैठा तो अगले दिन मेरे को लोन लेने तेरे घर पे आना पड़ेगा, पॉसिबिलिटी। तो बैंक क्या बोलेगी, किसके पास जा, सीए के पास जा। फिर आया तू सीए के पास, इंद्रजीत आया, भाई बैंक लोन नहीं दे रही है, बैंक लोन बोल रही है सीए इसको कुछ करके दे, साइन दे। अब मेरे को बता क्या इसको AUDIT कर सकता हूं मैं? ये बोल रहा है ओके इतने साल में पांच करोड़ का सेल होगा, ये बोल रहा है इतने साल में दो हजार टन इन्वेंट्री होगी, क्या मैं चेक कर सकता हूं? क्यों नहीं कर सकता? अरे होने वाली चीज मेरे को आज कैसे, मेरे को कैसे मालूम पड़ेगा इसका इन्वेंट्री जाके किधर चेक करूं? तो AUDIT किसका होता है, भविष्य का या पास्ट का? तो पॉइंट याद रखना, ओके दो शब्द यूज कर रहा हूं, एक है हिस्टोरिकल, एक है प्रोजेक्शन। AUDIT किसका होता है? हिस्टोरिकल। AUDIT कभी भी हिस्टोरिकल का होता है। AUDIT प्रोजेक्शन का क्यों नहीं होता? क्योंकि आप रीजनेबल एश्योरेंस ले ही नहीं सकते, रीजनेबल एश्योरेंस ले ही नहीं सकते। क्यों नहीं ले सकते रीजनेबल एश्योरेंस? हर कैसे लोगे रीजनेबल एश्योरेंस, मेरे को तो बताओ, एविडेंस हुए किधर है? ये बोल रहा है आप पांच करोड़ का सेल होने, अरे मैं बोलूंगा एविडेंस दिखा, मैं इनवॉइस दिखा, ये बोले आ, अगले जन्म में आ। अरे पॉसिबल थोड़ा ना यार। तो कभी भी इस चीज का AUDIT नहीं होता है। ओके, क्या इस चीज का रिव्यू हो सकता है? रिव्यू मतलब क्या होता है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया, उसने ट्रांजैक्शन कर लिया है, फिर जाके मैं पूछ रहा हूं ये बरोबर है कि नहीं है, तो मेरे को होता पांच करोड़ पांच करोड़ बनाया है, ये ट्रांजैक्शन बरोबर कि नहीं पूछूंगा मैं, क्या मजा कर रहा है। तो रिव्यू भी किसका होता है? हिस्टोरिकल का। यानी AUDIT किसका होता है? हिस्टोरिकल। रिव्यू किसका होता है? भारत माता की जय, झेपरा क्या मालिक। तो फिर ऐसे चीजों के लिए क्या करें ऐसे? अच्छा मेरे को बताओ, क्या इसके लिए सीए के पास नहीं आया? ये आया ना इंद्रजीत? ओके, तो इसको अपन कुछ झेपरा क्या मालिक? तो मेरे को बताओ, अच्छा AUDIT किसके लिए होता है, हिस्टोरिकल या प्रोजेक्शन? रिव्यू किसके लिए होता है? ये लॉजिक समझा क्या? मैं बोल रहा हूं आज क्या एजेंडा, अपने को खाली आइडिया आ जाए, अपने को आंसर याद रहने से ज्यादा क्या आना चाहिए? आइडिया। हाँ भाई ऐसा ऐसा काम है भाई अपने पास। तो पहला काम क्या है अपने पास? AUDIT। AUDIT में अपने पास वो जो लेके आएगा इंद्रजीत, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन से होंगे? हिस्टोरिकल। ओके, अभी आप इसमें कंफ्यूज मत होना सर, ऑडिटर तो भाई यार उस साल में आ जाएगा, वो छोड़ दो, इसलिए मैंने बोला आज इग्नोर करो। ये मेरे को बताओ मेरा ओपिनियन कब जाएगा? ईयर एंड होने के बाद या ईयर होने के बीच में? एंड होने के बाद। रिव्यू कब ओपिनियन जाएगा? रिव्यू में ओपिनियन कब दूंगा? एंड होने के बाद ही। अरे जो भी ये दोनों में करना है, मेरे को ट्रांजैक्शन हो जाने चाहिए। मैं इसको आगे पूछूंगा भाई मेरे को बताओ क्या है, इतना हुआ क्या? अरे ये बताएगा। अब मेरे को बताओ प्रोजेक्शन में क्या इतना हुआ है, ऐसा बता पाएगा ये? नहीं। तो इसके लिए और एक एंगेजमेंट आता है जिसको हम नाम बोलते हैं एश्योरेंस एंगेजमेंट। कौन सा एंगेजमेंट बेटा? Assurance engagement.
तो तीन तरह के एंगेजमेंट आपके दिमाग में हुए, कौन से कौन से तीन तरह के हुए? AUDIT, रिव्यू, एश्योरेंस। मां कसम साला ये तो तोड़ प्रॉब्लम आ गया। ओके, पहला क्वेश्चन ये आ रहा है, हिस्टोरिकल किसमें हो रहा है? AUDIT में एंड रिव्यू में। प्रोजेक्शंस किसमें हो रहा है? एश्योरेंस में। सर इसमें भी तो एश्योरेंस आना रहे, ये भी तो एश्योरेंस एंगेजमेंट ही है। AUDIT भी तो एश्योरेंस एंगेजमेंट है। कौन सा एश्योरेंस एंगेजमेंट है? Reasonable assurance. Reasonable assurance that financial statement are free from material misstatement. अरे भाई ये भी तो एश्योरेंस एंगेजमेंट है। तो सर ये तो देखा जाए तो सब एश्योरेंस, सब में तो एश्योरेंस ही दे रहा हूं। रिव्यू में क्या दे रहा हूं मैं? रिव्यू में भी एश्योरेंस है, लेकिन रीजनेबल नहीं है, मॉडरेट है। मॉडरेट एश्योरेंस, ऊपर ऊपर से मॉडरेट समझ में आ रहा है? मॉडरेट एश्योरेंस। एश्योरेंस में भी हम लोग मॉडरेट एश्योरेंस ही होता है, पर फर्क क्या होता है? जब ये एंगेजमेंट अपन बात करते हैं तो याद रखना, ओके, अपनी इंस्टीट्यूट बोलती है जब आप AUDIT और रिव्यू शब्द प्रयोग करोगे तब आप ध्यान में रखना हमेशा एचएफआई को यूज करना या एचएफआई के एंगेजमेंट लेना। What is HFI? Historical financial information, जिसको हम अपने अगर अपने शब्दों में डालें एचएफएस, एचएफएस का full form historical financial statement. तो व्हाट इज एचएफआई? मैं अगर बात करूं फुल फॉर्म पहले बताइए एचएफआई का, historical financial information, historical financial information. ये झेपा मालिक, एचएफआई मतलब हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो AUDIT किसका होता है? एचएफआई का। रिव्यू किसका होता है? एचएफआई। लेकिन लेकिन एश्योरेंस किसका होता है? PFI. What is PFI? Projected financial information. समझ में कुछ आया? तो मेरे को बताओ दोनों के डेफिनेशन में डिफरेंस क्या है? कौन से दोनों मालूम है क्या? मैं पूछ रहा हूं, ब्लैक वाला मैं हाईलाइट कर रहा हूं, ये वाला, इस और इसमें डेफिनेशन में डिफरेंस क्या है? What is HFI and what is PFI? बताना मत जो हो चुका है वो एचएफआई है, जो आने वाला है पीएफआई, ये मेरे को समझ गया। ट्रांजैक्शन इवेंट के वर्ड को लेकर बताइए, ट्रांजैक्शन इवेंट जो ऑकर हो चुके हैं वो कौन से? एचएफआई, और जो होने वाले हैं वो पीएफआई। तो अब क्वेश्चन आता है पीएफआई में फिर अपन क्या देते हैं? ओके, पीएफआई में मेरे को इंद्रजीत ने दिया है ये पांच करोड़ का उसका सेल होने वाला है, क्या इसमें मैं क्या बोलूंगा? मैं क्या बोलूंगा? मेरा क्वेश्चन है, मैं बोलूंगा क्या इसमें? एश्योरेंस दे रहा हूं पर क्या बोलूंगा मैं? एश्योरेंस क्या दे रहा हूं? रीजनेबल एश्योरेंस दूंगा क्या इसमें? 98% एश्योरेंस के पांच करोड़ कमाएगा ये महाकसम। ओके, रिव्यू नहीं नहीं नहीं, रिव्यू हमेशा किसका होता है? अच्छा अच्छा, वापस एक बार वापस धमशेरस प्लीज क्लियर करो, रिव्यू मतलब क्या मालूम है क्या? रिव्यू, अच्छा आपने एक आंसर लिखा, आपने वो आंसर मुझे बताया और बोला सर चेक करके बताओ बरोबर लिखा है कि नहीं, इसको क्या बोलते हैं? रिव्यू। ये रिव्यू हो गया, यानी पीएनएल बैलेंस शीट आपने बना ली, आप आपकी टीम ने बनाई है, लेकिन आप चाहते हो कि वो एक बार चेक कर लो, उसको हम क्या बोलते हैं? रिव्यू, रिव्यू एंगेजमेंट। तो रिव्यू किसका होता है?
एचएफआई का। क्योंकि मैं जब चेक करूंगा रिव्यू में तो मेरे लिए ट्रांजैक्शन ऑलरेडी होने चाहिए। पांच करोड़ होने वाला है, इसका रिव्यू कैसे करूं मैं? नहीं, इसका एश्योरेंस है, पर एश्योरेंस में अपन क्या बोलेंगे, इसमें क्या बोलूंगा मैं? अच्छा ठीक है, AUDIT में मैं क्या बोलूंगा मेरे को बताओ? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर नहीं, रीजनेबल एश्योरेंस मैं समझ गया, वो एश्योरेंस को छोड़ दो एक बार के लिए। मैं क्या बोलूंगा? Financial statements are free from material misstatement. ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो पुराने हो चुके हैं ना, और रिव्यू में भी क्या बोलूंगा? Financial statements are free from material misstatement नहीं करते क्योंकि ये AUDIT नहीं है। यहां पर अपन बोलते हैं financial statements are in accordance with AFRF। थोड़ा सा एएफआरएफ जैसे है, कोई चिंता का विषय है, ओके। लेकिन दोनों में शब्दों में कैसे डिफरेंस होता है मालूम है क्या? यहां पर हम बोलते हैं हमने चेकिंग की है, हमको एश्योरेंस है, कौन सा? रीजनेबल, कि कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर हम उल्टा लिखते हैं आंसर, हमारी नजर में कुछ आया नहीं जिससे हमको लगे कि ये सही नहीं है। समझ में कुछ आया? यहां पर हम बोलते हैं हमने चेकिंग की है और कुछ गड़बड़ नहीं है। यहां पर हमने चेकिंग की है और कुछ गड़बड़ नहीं है, सीधा मैंने चेकिंग किया है, कुछ गड़बड़ नहीं है, एकदम सही है, बाकायदा एक एक फिगर सही है, ओके, पर रीजनेबल एश्योरेंस है, हंड्रेड परसेंट नहीं है। लेकिन इधर रिव्यू में क्या लिखते हैं मालूम है क्या? रिव्यू में हम लिखते हैं हमारी नजर में ऐसा कुछ आया नहीं जिससे हमको लगे कि ये गलत है, ओके, मतलब उल्टा देने का तरीका, इसीलिए इसको बोलते हैं नेगेटिव ओपिनियन। क्या बोलते हैं? किसमें बोला मैंने ये रिव्यू? मतलब मैंने इसे बात की, इंद्र जी से बात की, मेरी नजर में तो बात करने के बाद तो ऐसा लगा नहीं कि भाई ये गड़बड़ है, बस बात करके ऐसा कुछ गड़बड़ जैसा कुछ लगा, बस मैं ये ये लिखता हूं बाकायदा, बस दैट्स इट। तो अब प्रोजेक्शन में थोड़ा ना मैं बोलूंगा मैं, मैंने बात की पांच करोड़ गड़बड़ नहीं है। अब मेरे को बताओ, इसने बोला है अगले पांच साल में पांच करोड़ होंगे, कंफर्म पांच करोड़ होंगे क्या? क्या पांच का पचास हो सकता है? क्या पांच का एक हो सकता है? क्या पांच का जीरो भी हो सकता है? अरे उसने धंधा ही चालू नहीं किया, कोविड में अटक गया तो पॉसिबिलिटी। तो मेरे को बताओ फिर क्या इसमें क्या बोलूंगा मैं, इसमें क्या करूंगा मैं? हाँ, बेसिस पे बना, नियर अबाउट, नियर अबाउट पहुंच रहा है तू, नियर अबाउट पहुंच रहा है। अच्छा मेरे को बताओ, इसने जब पांच करोड़ लिखा होगा, ये पांच करोड़ किस बेसिस पे लिखा होगा? मैं ऑनलाइन पढ़ रहे लोग समझ में आ रहा है कि रे? आगे मेरे को बताओ, ये पांच करोड़ लिखा होगा, ये किस बेसिस पे लिखा होगा? इसने पांच करोड़ बनाया किस बेसिस पे बनाया होगा? प्रीवियस ईयर। अब मेरे को बताओ, प्रीवियस ईयर पे बनाया होगा तो कुछ एजम्पशंस लिए होंगे, पांच करोड़ के लिए क्या बन लिए होंगे उसने? तो ये बोलता है कि हमारे हिसाब से एजम्पशंस बरोबर है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बरोबर है, बोल ही नहीं सकता ये। क्यों नहीं बोल सकता? अरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो कैसा है, पर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए जो अजम्पशन लिए है उसको चेकिंग करनी है। तो ये एंगेजमेंट में अपनी चेकिंग क्या है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करना है या अजम्पशन चेक करने होता है? काम समझ में आ रहा है? काम काम पहले इसमें आपने क्या किया? पूरा डिटेल्ड, आपकी जिम्मेदारी बनती है। दूसरे इसमें ऊपर ऊपर से, लेकिन दोनों केस में कौन से फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो हो चुके हैं, जो कौन से हो चुके हो चुके हैं, समझ में आया क्या मालिक? लेकिन इधर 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 हो चुके हैं, होने वाले हैं। पर होने वाले के लिए जब बनाया है फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो उसके अंदर क्या लिए होंगे हमने? अजम्पशंस। तो अजम्पशंस सही है कि नहीं, इसके ऊपर अपन ओपिनियन देते हैं। तो उसको उस एंगेजमेंट को हम क्या नाम देते हैं? कौन सा एंगेजमेंट का नाम? Assurance engagement. अभी आप बोलोगे सर अपन ने AUDIT में भी तो रीजनेबल एश्योरेंस दिया, ठीक है, पर उसको AUDIT एंगेजमेंट बोलते हैं, एश्योरेंस एंगेजमेंट नहीं बोलते। तो एश्योरेंस एंगेजमेंट किसको बोलते हैं? देखो आप एक जनरलाइज मत करना मालिक। अगर आपने बोला सब ये तीनों में, देखो रिव्यू में भी तो एश्योरेंस ही दे रहा हूं ना कि मेरी नजर में तो कुछ आया नहीं है। एश्योरेंस मतलब मैं कॉन्फिडेंस दे रहा हूं तुम्हें। What is meaning of assurance? Guarantee. अच्छा मेरे को तो AUDIT में मैं कितना गारंटी दे रहा हूं? पूरा डिटेल्ड गारंटी भाई, हंड्रेड परसेंट नहीं है पर नाइनटी नाइन परसेंट है कि भाई कुछ टेंशन नहीं है। रिव्यू में fifty percent, fifty percent chances, moderate assurance, भाई कोई टेंशन नहीं है। ओके, लॉजिक समझा मालिक? तो ये दोनों भी तो एश्योरेंस ही है, लेकिन इनको अपन एश्योरेंस एंगेजमेंट नहीं बोलते। सर क्यों नहीं बोलते? आईसीएआई। आईसीएआई ना अपन ने स्ट्रक्चर डिफाइन किया है, आईसीएआई के हिसाब से अपन काम करते हैं। भारत माता की जय। झेपा क्या मालिक? एवरीबडी, कोई भी दिक्कत है तक? तो मेरे पहले मेरे को बताओ, तुमने ऑफिस खोला तो कितने तरह के काम मिलेंगे? चार है। पहला, दूसरा, तीसरा। पहले इसमें अपन क्या करते हैं? रीजनेबल एश्योरेंस लेते हैं। दूसरे इसमें अपन क्या करते हैं? मॉडरेट एश्योरेंस, हमारी नजर में कुछ आया नहीं, समझा, हमारी नजर में कुछ आया नहीं। तीसरे इसमें अपन क्या बोलते हैं? हमारे हिसाब से अजम्पशन सही है जो भविष्य के बने हुए। क्या भविष्य के फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है ऐसा बोलते हैं अपन? हम क्या बोलते हैं? भविष्य के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए बनाने के लिए जो अजम्पशन लिए वो अजम्पशन सही है। आत्मा क्लियर? ओके, और चौथा एंगेजमेंट कौन सा हो सकता है? कोई और, और सीए क्या कर सकता है? कंसल्टिंग को, कोई भी काम बताओ ना मेरे को, और सीए क्या कर सकता है? इन तीन के अलावा आपके दिमाग में क्या आ रहा है? और, और बताइए एक, एक काम, चौथा ही काम है, चौथे में डालेंगे अपन उसको। चौथा इज एक्सेट्रा जैसा अकाउंट्स। क्या ट्रायल बैलेंस, एक सीए ट्रायल बैलेंस बना सकता है किसी कंपनी के लिए? क्या बैलेंस शीट बना सकता है? वो किसमें आएगा? क्या वो AUDIT में आएगा? नहीं। क्या वो रिव्यू में आएगा? क्या वो एश्योरेंस में आएगा? ये लास्ट में आता। और आप जो भी, जो भी काम बोलोगे वो लास्ट में बैठेगा। लास्ट वाले को अपन बोलते हैं रिलेटेड सर्विसेज। क्या बोलते हैं? Related services. मुझे वापस नाम चाहिए, चार काम मुझे वापस चाहिए। चार काम कौन से कौन से? पहला रिलेटेड सर्विसेज। रिलेटेड नाम कैसे दिख रहा है? रिलेटेड सर्विसेज एक्सेट्रा। जो भी रिलेटेड सर्विसेज है, जो सीए के रिलेटेड सर्विसेज है, वो सब सर्विसेज इधर कवर होती है। भारत माता की जय, जेपा मालिक। तो अब मेरे को बताओ, अगर आपको AUDIT का काम मिला तो कौन सा एंगेजमेंट? पहला। मैं आप फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ बोलते जाओ। AUDIT का काम मिला तो फर्स्ट, रिव्यू का मिला तो सेकंड, ओके, आपको भविष्य के बारे में कुछ बताना है तो third, okay, PNL balance sheet बनानी है तो आपको कुछ क्लाइंट ने बोला हमारे लिए ऐसा करके दो, इंद्रजीत ने मुझे बुलाया और बोला डेटर्स को ऐसा, डेटर्स मालूम है डेटर्स, डेटर्स को इंद्रजीत ने बोला हमारे ये डेटर्स है, हमको है ना आ, छह महीने के डेटर्स, तीन महीने के डेटर्स, एक साल के डेटर्स ऐसे डिवाइड करके दे दो। किसमें जाएगा ये? फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, पक्का फोर्थ समझ में आया? यानी पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लियर है, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड में नहीं बैठा वो fourth is like etcetera related services. Client ने बोला पीनल बना के दो, फोर्थ। क्लाइंट ने बोला डेटर्स के लिए ऐसा करके दो, फोर्थ। क्लाइंट ने बोला हमारे लिए, हमारे लिए एक काम करके दो, फोर्थ। ये इंगेजमेंट इस तरह के होते हैं। भारत माता की जय। झेपा मालिक, एवरीबॉडी ओके। इंद्रजीत आया, ये बोला ये हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, ओके, हमें आप हर क्वार्टर में रिव्यू करके दो और पूरे साल के बाद ऑडिट करके दो। हमको हर क्वार्टर में क्या करो, रिव्यू करो और पूरे साल में। तो कौन सा काम मिला मेरे को? कौन सा काम मिला? ऑडिट मिला, एवरीबॉडी एग्री, और दूसरा भी मिला ना मालिक, यस, दूसरा भी मिलता। तो दो काम साथ में मिले अपने को। कौन से दो काम साथ में मिले? Audit and review. Sir ऐसा पॉसिबल है? यस पॉसिबल है। सर कैसे पॉसिबल है? एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं, एग्जाम्पल बता रहा हूं। अगर आप कोई लिस्टेड कंपनी के ऑडिटर हो ना, आपको कंपल्शन है, ये कंपल्शन। लिस्टेड पता है सबको? एवरीबॉडी अवेयर लिस्टेड कंपनी? अगर आप लिस्टेड कंपनी के ऑडिटर हो ना, लिस्टेड कंपनी के ऑडिटर, तो आपको कंपल्शन है, क्योंकि ये सेबी ने बोला है, सेबी ने बोला है कि हर क्वार्टर का, हर क्वार्टर, ये क्वार्टर नहीं, तीन महीने वाला क्वार्टर, समझ में आ रहा है? हर क्वार्टर का, ये भारत माता की जय, ना क्वार्टर, हर क्वार्टर का हमें एलआर चाहिए, एलआर चाहिए, और ईयर का हमें ऑडिट चाहिए। यानी मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप लिस्टेड कंपनी का ऑडिटर हो, सुनो हाँ ऑडिटर, आपके पास बाकायदा ये करना पड़ेगा आपको, आप ऐसा नहीं बोल सकते मैं नहीं करेगा, कंपल्शन है, ऑडिटर को ही करना है। ओके, अब मेरे को बताओ तेरा अपॉइंटमेंट कैसे होगा? अप्रैल को तू अप्रैल में अपॉइंट होगा, अप्रैल 23, और तू कब तक काम करेगा? मार्च 24, ये तेरा एरिया होगा। ओके, अप्रैल 23, अप्रैल मई जून, ये पहला क्वार्टर हुआ। जून एंड में तू एलआर देगा। एलआर का फुल फॉर्म होता है लिमिटेड रिव्यू। देख लो जो भी पब्लिक कंपनी लिस्टेड है, जिसमें अगर आप कोई स्टॉक में ट्रेड कर रहा होगा या घर पे कोई ट्रेड करते होंगे, आप देखना आपको हमेशा ऐसा मिलेगा क्वार्टरली स्टेटमेंट रिलीज हुए हैं। तो क्वार्टरली स्टेटमेंट रिलीज हुए मतलब क्या हुआ है? उसके साथ ऑडिट रिपोर्ट कभी नहीं आती है। उसके साथ कौन सी रिपोर्ट आती है? कौन सी आती है? एलआर। एलआर का फुल फॉर्म लिमिटेड रिव्यू। जेबा के मालिक, एलआर का full form limited review report. बात खत्म। ओके, अब मेरे को बताओ अगली लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट कब जाएगी?
नेक्स्ट क्वार्टर एग्जांपल पीरियड बताओ, अप्रैल मई जून का जून में जाएगा, फिर जुलाई अगस्त सितंबर, ये तीन महीने का एक साथ में कब जाएगा? सितंबर एंड के बाद, समथिंग अराउंड अक्टूबर में, जिसको हम वापस बोलते हैं एलआर। जेबा के मालिक। फिर मेरे को बताओ अगला बोल, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, वापस क्या जाएगा? एलआर। आत्मा क्लियर? अब मार्च में कभी एलआर नहीं जाता। अब अप्रैल से मार्च का क्या मिलेगा? AUDIT रिपोर्ट। समझ में आया? इस तरह से आपको एक काम मिलता है, कोई भी लिस्टेड एंटिटी कंपल्शन है। अगर आपको लिस्टेड कंपनी का ऑडिटर बनाया गया ना, आपको काम बड़ा मिलेगा, क्योंकि सेबी ने कंप्लायंस डाला है कि जो ऑडिटर है वही ये तीन रिपोर्ट देगा। कंपलसरी है, कंपलसरी मतलब कंपलसरी है। तो मेरे पास अगर लिस्टेड कंपनी का AUDIT आया तो मेरे को दो एंगेजमेंट कंपलसरी मिल गए। कौन से दो एंगेजमेंट? AUDIT एंड रिव्यू। तो समझ में आया मालिक? और इसका बकायदा रीजन क्या है, लॉजिक रीजन देख। अभी तू AUDIT करने वाला है, AUDIT बहुत सारा काम है, तो ये लोग बोलते हैं कि तुम थोड़ा थोड़ा करके रिव्यू करते जाओगे तो तुम्हारा AUDIT का मेजर काम खत्म होते जाएगा ना। समझ रहा है तुम्हारा? ए यार थोड़ा थोड़ा पढ़ाई करते अभी करते जाओ ताकि लास्ट में लोड नहीं आएगा। लास्ट में लोड तो है ही, लेकिन लास्ट का लोड कम कैसे करना, अभी से थोड़ा थोड़ा। वैसे ही उन्होंने काम अपने को दिया हुआ है। आत्मा क्लियर? एक बार आखिरी बार, कितने तरह की एंगेजमेंट अपने पास है? चार। नाम दे, रिव्यू, और उसके बाद एश्योरेंस, रिलेटेड सर्विस। सर AUDIT में एश्योरेंस नहीं मिलता क्या? मिलता है। तो फिर एश्योरेंस और AUDIT में फर्क है ना? यस, क्योंकि एश्योरेंस किसके लिए है? ओके, ये एश्योरेंस इज, कान खुले हैं, कान खुले मैं बड़बड़ कर रहा हूं। ये assurance is other than audit and review. क्या बोला मैंने? ये assurance is other than audit and review assurance. समझ में आया? अगर AUDIT का एश्योरेंस है तो किसमें जाएगा? पहला। रिव्यू का एश्योरेंस है तो किसमें जाएगा? दूसरा। इन दोनों के अलावा कुछ और जगह का एश्योरेंस है, तीसरा। उसके ऊपर और बताऊंगा, लेकिन जब चैप्टर में जाएंगे तब देखेंगे ना, अपन को खाली अभी आइडिया देना है आज। आत्मा क्लियर? एंड लास्ट वाला जो तीनों में एश्योरेंस के अलावा और कुछ काम है जिसमें एश्योरेंस ही नहीं है, फोर्थ में तो एश्योरेंस देना है, किसमें जाएगा? नहीं, आपका क्वेश्चन ये होगा फर्स्ट सेकंड थर्ड में से किसमें तो बैठेगा। आपको एश्योरेंस कौन सा देना है? AUDIT एश्योरेंस देना है फर्स्ट में, आपको रिव्यू एश्योरेंस देना है, AUDIT नहीं है, रिव्यू नहीं है, पर कुछ तो एश्योरेंस है थर्ड। समझा? तो जब मैंने कभी आपको एश्योरेंस का एमसीक्यू दिया, अपने पेपर पैटर्न मैंने अभी डिस्कस नहीं किया क्योंकि वो एक पहले मेरे को पूरा AUDIT समझाने दो, एक बार तुमको पूरा आइडिया आ जाए भाई अपन जा किधर रहे, वो समझ गया तो लॉजिक बैठा है। पेपर पैटर्न अपन पहले इंडेक्स डिस्कस करेंगे, ग्यारह चैप्टर कौन से है, उसके बाद पेपर पैटर्न डिस्कस करते हैं। पर एमसीक्यू है, मालूम है ना अपने को? अपने को कितने पेपर में एमसीक्यू है? सारे के सारे। अभी कोई थियरी वेरी लॉजिक बचा नहीं है भाई। थर्टी मार्क्स है जो तुम्हारी कहानी इधर से उधर कर सकता है। ये थर्टी मार्क्स है जो तुम्हें एग्जाम्पशन दो मिनट में मिलेगा या भाई बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ये डिसाइड करेगा।
अगर थर्टी मार्क्स में अपन ने मेहनत तोड़ कर ली, अपना एग्जम्पशन पक्का है, क्योंकि सत्तर में से थर्टी निकालना, थर्टी फाइव निकालना इज मच इजियर। ओके, एमसीक्यू को क्रैक करना बहुत जरूरी है। और एमसीक्यू में प्रॉब्लम किधर है? जजमेंट, जो मैं अभी आप समझा रहा हूं आपको। ओके, आपको चार एमसीक्यू देंगे, आप देखना एमसीक्यू अपन पैटर्न पूरा देखना, मतलब आप जैसे ही अपना ये बुक रहेगा आपको दिखा था, आपको ऐसा क्वेश्चन आएगा, out of the following four which is the best procedure, out of the following four which is, मैं आपको बोल रहा हूं देख लो, लॉ में आपको ऐसा नहीं मिलेगा, एसएम में नहीं मिलेगा भाई, थियरी में हमको लॉ में डायरेक्टली सेक्शन के रिलेटेड मिलेगा। ओके, एसएम में आपको डायरेक्टली थियोरेटिकल पे मिलेगा, या एप्लीकेशन कुछ रहा तो भी स्ट्रैटेजी वाला रहेगा। AUDIT में ऐसा नहीं है, AUDIT में जजमेंट है। क्वेश्चन क्या मिला? Out of the following four best. मेरा क्वेश्चन है क्या चारों बेस्ट है? यस, चारों में से बेस्ट कौन सा है सिचुएशन? अरे फोन बज रहा है भाई, फोन <laughs> साइलेंट कर दो भाई। तो चारों में से बेस्ट कौन सा है? तो मेरे को बताओ, जजमेंट लगाना पड़ेगा ना, किसके साथ मैच होना चाहिए? एग्जामिनर। समझा? तेरे को नॉलेज बहुत है, अपने को बहुत अच्छे से आता है, अपन ने तो AUDIT रिपोर्ट देखी है, अपन ने ये देखा है, गया अबे चोमिया इधर लग जाएगी अपनी, अगर अपन एग्जामिनर को मैच नहीं किए तो। तो अगर अपने अपन AUDIT रिपोर्ट देखने वाले, सब कुछ देखने वाले हैं, उसके बाद भी अपना नॉलेज कितना रखने का? बुक का। मॉड्यूल के बाहर नहीं जाना चाहिए, मॉड्यूल के बाहर जाना नहीं चाहिए। मैं वापस बोल रहा हूं, तुम INTER के लिए क्लियर कट समझ लेना, तुम जितना मॉड्यूल के बाहर गए उतना तुम अपने लिए रिस्क बढ़ा रहे हो। मॉड्यूल के बाहर देखो आप, अपन देखिए AUDIT रिपोर्ट मैंने नहीं बोला आपको, जैसे मैं चैप्टर चालू करूंगा एक चैप्टर रहेगा, चैप्टर थ्री आएगा, एक वॉल्यूम वन बी का, आप देखोगे उसमें AUDIT रिपोर्ट है, फिर मैं रिलायंस की AUDIT रिपोर्ट देखो, तुम देखो बाकायदा एक होमवर्क दूंगा मैं, मैं उसमें किसी को रिपोर्ट डिस्कस करने बुलाऊंगा, लेकिन वो खाली डिस्कशन तक ही सीमित रखो, समझने तक सीमित रखो। INTER क्लियर होने के बाद आर्टिकलशिप चालू होगी तो मुझे करना क्या है ये देखो, लेकिन एग्जाम में ये, ये नहीं, एग्जाम में क्या मॉड्यूल, अपनी मॉड्यूल क्या बोल रही है, मॉड्यूल के एप्लीकेशन क्या बोल रहा है, अगर वो कुछ गलत भी बोल रहा होगा तो गलत ही सही है, क्योंकि वो कौन बोल रहा है, अपनी माई बाप। ओके, आप उसमें अपना दिमाग मत लगाना, नहीं नहीं भाई सर ये चौथा इसने आंसर दिया लेकिन मेरे हिसाब से दूसरा है, तेरे हिसाब से दूसरा है ना, तो ठीक है देख ले, ट्राई कर ले, फिर अगले आइटम में देखना। दूसरा नहीं भाई, दूसरा नहीं, जो इंस्टीट्यूट बोल रही है चौथा, उसका कारण दिया ना चौथा, वो कारण का ग्राउंड वही रखने का। ओके, नहीं सर मेरे को तो ऐसा, आप लगाओ लॉजिक, लगाना बहुत जरूरी है, तब जाके AUDIT अच्छे समझेगा, लेकिन अपने को सीमित कितना रखना है एरिया, मॉड्यूल तक। आत्मा क्लियर? तो भाई साहब ओके, अब मेरे को बताओ, अगर मैंने बोला आपको एश्योरेंस एंगेजमेंट किसमें ठोकोगे, एश्योरेंस एंगेजमेंट किसमें ठोकोगे? फर्स्ट सेकंड थर्ड किसमें भी आ सकता है, आपको क्वेश्चन को देखना पड़ेगा। अगर वो AUDIT जैसा लग रहा होगा तो AUDIT में, वो उसका नहीं लग रहा है, रिव्यू जैसा लग रहा है तो रिव्यू, और वो पहले दोनों में नहीं लग रहा थर्ड में। मैं वापस बोल रहा हूं एश्योरेंस वर्ड आया, मैं और कुछ बोलूं आज मैं समझाना नहीं चाहता सब कुछ। एवरीबॉडी क्लियर? पक्का? तो चार एंगेजमेंट, क्या रिलेटेड सर्विस में अपन एश्योरेंस देते हैं? नहीं। एश्योरेंस रहा तो पहले तीन, एश्योरेंस के अलावा कुछ भी रहा लास्ट। भारत माता की जय। झेपा मालिक, एवरीबॉडी। मैंने क्या बोला, अपन एक्सपर्ट है क्या ये सब चीजों के? ये सब चीजों के एक्सपर्ट है क्या? 100% यस। अरे भाई तब तो आपको काम मिल रहा है। अगर आप इसके एक्सपर्ट हो तो आपको इसके साथ में इनके क्या पढ़ने पड़ेंगे? स्टैंडर्ड्स। कान खुले, दिमाग खुला। AUDIT के लिए होता है स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। ऑडिटिंग के, AUDIT के लिए क्या होता है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एस ए। क्या बोलते हैं? S A, S A, S A. Numbering वंबरिंग देखेंगे अपन, सब सब बकायदा तोड़ याद रहेगा। कल तक याद नहीं रखा है, नाम बदलना बस, पूरा सब, सब नंबरिंग जितने तुमको पैंतीस के पैंतीस स्टैंडर्ड के पूरा नंबरिंग स्ट्रक्चर बैठ जाएगा। लेकिन वो बाद में देखो, उसकी वजह से उससे एजेंडा कॉन्सेप्ट ध्यान रखो। यानी अगर AUDIT करना है, ओके भाई मैं AUDIT काम कर रहा हूं, मैं AUDIT काम कर रहा हूं। अच्छा वैसे ये सब काम कौन कर सकता है? जो जॉब वाला है, जो teaching में आया वो, जो ऑफिस खोल के बैठा है। ऑफिस खोलने वाला को क्या बोलते हैं अपन? तो ये स्टैंडर्ड फॉलो किसको करना है? प्रैक्टिसिंग सीए को। तो वो जब AUDIT का काम लेगा तो वो कौन से स्टैंडर्ड फॉलो करेगा? एस ए। एस ए का full form standards on auditing. आत्मा क्लियर? पक्का? दूसरा, दूसरा एंगेजमेंट का नाम, नाम, नाम आवाज नहीं आ रही है। S R E. S R E का full form standard on review engagement. Standard on review engagement, standard on review engagement. Bharat माता की जय। झेपा के मालिक। पहला पॉइंट S A full form standard auditing, S R E standard on review engagement. अगला नाम होगा एस ए ई। कोई बताएगा full form? Standard on assurance engagement. Standard on, बढ़िया है भाई, बढ़िया है। ओके, और लास्ट वाला नाम है S R S, standard on related service. तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर अपना ऑफिस खोलता है, अपनी दुकान खोलता है, तो उसको कितने स्टैंडर्ड फॉलो करने पड़ते हैं? कौन से? Standards on auditing, standard on review engagement, standards on assurance engagement, standards on related services. वापस चाहिए मुझे चार एंगेजमेंट तो पक्का समझे सबको। चार एंगेजमेंट का कॉन्सेप्ट भी समझा दिया है। तो चारों एंगेजमेंट में कौन से कौन से स्टैंडर्ड्स एप्लीकेबल है? Standards on auditing, standards on review engagement, standard on related, sorry assurance engagement, standard on related services. पक्का क्लियर? इधर तक फ्रीज करूं? ये कौन काम करने वाला है? Last point for the day जिस पे एंड करेंगे भाई, अच्छे से चर्चा, दिमाग क्लियर है ना? ओके, मेरे को बताइए काम कौन करने वाला है? प्रैक्टिसिंग सीए। सपोज मैं ऑफिस खोल के बैठा, मेरे पास कोई AUDIT करने आया ही नहीं, रिव्यू करने आया ही नहीं, एश्योरेंस के लिए नहीं आया, लेकिन पीएनएल बैलेंस शीट बनाने के लिए आया। मैं कौन से स्टैंडर्ड फॉलो करूंगा?
स्टैंडर्ड ऑन, समझा? ठीक है, मेरे पास कोई रिलेटेड सर्विस नहीं है, मेरे पास खाली रिव्यू के लिए कोई क्लाइंट आया, ठीक है, मेरे पास AUDIT भी आया, रिव्यू भी आया, स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग भी फॉलो करूंगा, स्टैंडर्ड ऑन रिव्यू भी फॉलो करूंगा। समझ में पक्का आया? पक्का? ठीक है, मेरे पास पांच AUDIT आए, पांच AUDIT मतलब पांच क्लाइंट है, A limited, B limited, C limited, D limited, E limited. तो मैं कौन सा स्टैंडर्ड फॉलो करूंगा? AUDIT ही है, कौन सा फॉलो करूंगा स्टैंडर्ड? स्टैंडर्ड ऑन ऐसे करूंगा ना, ऐसे, ऐसे का फुल फॉर्म कितनी बार करूंगा? एक बार या पांच बार? पांच अलग अलग काम है मुझे, पांच अलग अलग क्लाइंट है, इसके पास इंद्रजीत के पास एक बार जाऊंगा, इधर एक नेहा के पास जाऊंगा, इधर खुशी के पास जाऊंगा, इधर मैडम के पास है, इधर एक है, पांच काम है, अलग अलग क्लाइंट है। तो मैं स्टैंडर्ड ऑडिटिंग खाली एक ही बार इसके पास ही फॉलो करूं क्या सब में करना पड़ेगा? तो कितनी बार? पक्का? पक्का? झेप रहा है? तो जितने इंगेजमेंट उतनी बार ये स्टैंडर्ड फॉलो किया जाएगा। अगर मेरे पास रिव्यू पांच है तो एस आर ई पांच बार, मेरे पास रिलेटेड सर्विसेज पंद्रह क्लाइंट है, पंद्रह बार। झेपा ना? बताने का कुछ एजेंडा है मालिक, पक्का क्लियर है ये लॉजिक बेटा? ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन है, अपनी सीए फर्म है ना, ठीक है, AUDIT के लिए जा रहा हूं मैं इसके पास, इंद्रजीत के पास, ओके, मैंने इसके पास किसको भेजना चाहिए, आर्टिकल को या सीए को? डिपेंड्स। अब इधर बहुत ज्यादा रिस्क है, फ्रॉड ज्यादा है, इधर फ्रॉड ज्यादा है सीए को, ओके, इधर रिस्क कम है आर्टिकल। समझ में कुछ आया? बेसिक बैकग्राउंड। मेरे पास भी सीए तो अच्छा होना चाहिए, मेरे पास भी तो आर्टिकल अच्छा होना चाहिए, मेरा आर्टिकल भी तो इथिकल होने चाहिए, मेरे सीए फर्म में भी तो क्वालिटी होना चाहिए। इसीलिए अपनी इंस्टीट्यूट बोलती है तुम ये स्टैंडर्ड तो इंगेजमेंट के लिए फॉलो करोगे, किसके लिए? लेकिन तुम्हारी ऑफिस में एक स्टैंडर्ड फॉलो होना चाहिए, ओके, और वो एक ही बार होता है क्योंकि वो एप्लीकेबल कुछ इंगेजमेंट को नहीं है, फर्म को है। किसको है? फर्म को। और उस स्टैंडर्ड को बोलते हैं, okay, that is called SQC. SQC का full form standard on quality control. तो क्वेश्चन ये है, एसक्यूसी एप्लीकेबल किसको है? इंगेजमेंट को नहीं, सीए के ऑफिस में। यानी कल अगर तुमने ऑफिस खोल के बैठा और कोई भी काम नहीं आया, कोई भी काम नहीं, एज्यूम करो मां कसम ऑफिस खोल के बैठे हुए सुबह से लेकर शाम तक, कोई क्लाइंट नहीं आया, फिर भी मुझे एक स्टैंडर्ड फॉलो करना है, standard on quality control. Are you getting the point? तो SQC is applicable to engagement और फर्म? फर्म, ओके। क्या सीए फर्म AUDIT ले सकती है? ओके, क्या सीए फर्म AUDIT ले सकती है? क्या सीए फर्म रिव्यू ले सकती है? क्या सीए फर्म एश्योरेंस दे सकती है? क्या रिलेटेड सर्विस कर सकती है? लेकिन उसको एसक्यूसी फॉलो करना पड़ेगा। एवरीबॉडी क्लियर? तो लास्ट आंसर दे दीजिए। मेरे पास मेरी सीए फर्म है, मेरे पास पांच AUDIT आए और तीन रिव्यू आए, मुझे कौन से स्टैंडर्ड कितनी बार फॉलो करना है? पांच बार स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, पांच अलग अलग क्लाइंट के लिए, तीन बार एस आर ई, बस।
एसक्यूसी। एक बार एसक्यूसी, क्योंकि एसक्यूसी किसको फॉलो करना है? फर्म, इंगेजमेंट नहीं। तो फर्म में जो मेन पार्टनर होगा ना, मेन बाप आदमी होगा, वो साइन करेगा, भाई आपने एसक्यूसी फॉलो किया, भारत माता की तोड़। समझा क्या मालिक? तो अपने को स्टैंडर्ड्स कितने अपने सिलेबस में? पांच, छह नहीं, पांच। कौन से कौन से? एस, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, short form, short form. S A, S R E, S A E, S R S, S Q C. Last time, S A, S R E, S A E, S R S, S Q C. Inter में डिटेल्ड में इसका कुछ पोर्शन है, ये तीन के ओवरव्यूज है, खाली ओवरव्यूज, और इसका डिटेल्ड है। ये कौन? एसक्यूसी फर्म के लिए, और स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। ये तीन के खाली क्या है? ओवरव्यू। सीए फाइनल में जाने के बाद इसका advance level, standards on auditing का एडवांस लेवल, और ये तीनों, ओके, ये तीनों के जो जो स्टैंडर्ड्स होंगे वो सब सीए फाइनल का syllabus. Everybody clear? See you tomorrow at what time मालिक? 11:50। Hasta la vista. और अपना अभी एफएम एसएम का लेक्चर कहां पर है? ऊपर जो मेन हॉल है वहां पर रहेगा मालिक। तोड़ मालिक, टेक केयर। होपफुली कॉन्सेप्ट समझा होगा मालिक।